आज की वीडियो में मैं देने वाला हूँ आपको computer basic का ग्यान computer basic का ग्यान पूरा basic से बताओगी न क्योंकि मुझे computer keyboard को चूने का भी डर लगता है इतने सारे buttons कई कुछ गलत प्रेस कर दिया तो कुछ गड़बड ना हो जाए दोस्तों इनको computer को चूने से डर लगता है अगर आपको भी computer को चूने से डर लगता है तो आज कोई video के बाउद नहीं लगने वाला क्योंकि मैं computer को एक दम detail में बताने वाला हर एक चीज को पकड़ पकड़ के सिखाने वाला हूँ जी हां अगर आपकी competitive exam है और उसमें computer subject के questions आपको आते हैं तो वो questions भी इस वीडियो में बहुत सारे cover होंगे क्योंकि बहुत सारे questions जो होते हैं computer basic ग्यान के उपर ही depend रहते हैं computer के parts के बारे में होते हैं input output processing devices के बारे में होते हैं computer scanner printer के बारे में होते हैं सारी चीजों के बारे में होते हैं तो यह सारे questions भी यहां पर बहुत सारे cover होंगे अगर आप competitive exam दे रहें और उसमें computer subject questions है तो यह वीडियो आपको ज़रूर एंड तक देखना चाहिए अईयो अन्ना एक minute हाँ बूलिए मेरे एक problem है मेरे office में scanner और printer है वो मेरी को तोड़ तोड़ इस्तमाल करने आता है क्या वो detail में इस वीडियो में बताएगी बताऊंगी नहीं बताऊंगा अईयो अन्ना वो हिंदी का मेरा तोड़ तोड़ प्रॉब्लम है कोई बात नहीं इनके office में scanner तो है printer भी है लेकिन इनको इस्तमाल करने नहीं आता तो इस वीडियो में scanner और printer को भी detail में explain करने वाला हूँ तो इस वीडियो के बाद ये भी problem solve होने वाला है जी हा मैं scanner को practically कैसे इस्तमाल करते है सबसे पहले तो scanner आपने purchase कर लिया तो उसके बाद उसे install करना प application होता है एक software होता है उसे हम इंस्टाल करना पड़ता है तो कैसे install करेंगे scanner connect करने के बाद उसे scan कैसे करेंगे हर एक चीज को detail में समझने वाले साथ में printer का driver इस्टाल करना और printer के साथ print out कैसे निकालना ये चीज़े practical होगी theoretical बात नहीं करूंगा हावा में बाते करना मुझ स्कुल स्टुडेंट हो या फिर आप कॉलेज स्टुडेंट हो अगर आप computer detail में चाहते हैं internet के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो internet का topic भी इस वीडियो में मैं cover करने वाला हूँ अचा चलो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें क्या-क्या cover होने वाला है इसमें साथ बड़े chapters में cover करने वाला सबसे पहला chapter होगा computer का introduction computer part का introduction उसके अंदर जो parts होते input devices, processing devices, output devices इनकी detail में जानकारी देने वाला हूँ क्योंकि जादा तर लोगों को बस एक ही scanner पता है जो की document scanner लेकिन उसे flatbed scanner बोलते और barcode scanner रहता है MSAS scanner रहता है OCR scanner रहता है इन सभी scanner की detail जानका मैं सबसे पहले आपको computer introduction chapter में बताऊंगा Second chapter में मैं आपको बताऊंगा कि computer के connections हम कैसे लगाते अगर आपने computer नया लिया है या फिर सापसभाई के लिए आपके computer के wire detach करना पड़े तो आप उसे कैसे detach करोगी यह practically मैं करके दिखाने हो लाओ Second chapter के अंदर Third chapter में मैं आपको ब क्रणित कहा जाता है नवीगेशन की किसे कहा जाता है और हर ऐक किज का explanation में देने वालो तो keyboard की सी पूरी जानकारी रहने वाली है, पूरी जानकारी, जी हाँ हरे कीज को मैंने पकड़ पकड़ के सीखा है, पकड़ पकड़ एक मतलब डीटेल में, हमेशे याद रोको printer के बारे में detail में बताऊंगा साथी में मैं बताऊंगा कि अगर आप typing speed बढ़ाना चाहते हैं तो typing speed बढ़ाने के कुछ tips यहाँ पे मैं share करूँगा और एक pre typing software की भी information दूँगा कि बाई कौन सा pre typing software जिसके जरी आप घर बैटे बैटे अपने keyboard पे typing का speed बढ़ा सकते हैं यह मैं detail में explain करूँगा और last chapter में मैं internet के बारे में बताऊंगा तो ऐसे 7 chapter में यहाँ एक और करने वाला computer basic GAN के इस particular course के अंदर जी हाँ दोस्तो तो यह एक बड़ा वीडियो होने वाला है लंबा चोड़ा वीडियो होने वाला है डीटेल वीडियो होने वाला है तो अगर आप इंटेश्टर तो इस वीडियो को end तक जरूर देखिए हमेशा की तरह मैं कहूंगा कि इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने मेरे टीम ने बहुत मेहनत लिये तो हक से like मागँगा like करो, share करो दोस्तों के साथ जिनको जरूर उनके साथ share करो अपने एक दोस्त के साथ कम से कम share करो अगर हो school student है तो उसको computer के बारे में बिल्कुल knowledge नहीं जए से government school में तो ज़्यादा तर computer बहार से दिखाते क्योंकि वो लोग बोलते थी कि आप चपल पहन के आओगे उससे धूल आती और स्वाहिरस आ जाता है पता नहीं कि आप होए पहला के रखी थी बट ये reality है मतलब मेरे जमाने में याद करो 2000 में मैं school में था और उस वक्त computer की price लगबख 40-50,000 हुआ करती थी और वो 40-50,000 उस वक्त के लिए बहुत ज़्यादा थी याद रखिया आधा लाक लोग बोलते थे अब तो ठीक है अभी 40-50,000 कुछ भी नहीं लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये चीजे जो होती है बहुत सारो लोगों को पता नहीं होती मेरे कहने का मतलब यह है कि जिनके पास computer अवैलेबल नहीं होता है या फिर जिनको computer देखने नहीं मिलता है तो उनके लिए ये video बहुत useful होने वाला है इसलिए ये video ज़रूर शेर करो लाइक शेर कमेंट पका कर लो यार पका कर लो लाइक शेर कमेंट साथी में olviden उनके पक्रेश पिसका सवुगत कर दो लेट्स विगिन तो जैसे मैंने इंट्रो पार्ट में आप से कहा था कि हम साथ चाप्टर में इसे डीटेल में सीखने वाले हैं तो सबसे पहला चाप्टर है हमारा Computer Introduction, Computer Definition, Computer की Definition सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ और उसके बाद Computer के पार्ट के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा अब Computer का बहुत सरे लोग फुल फॉर्म निकालते हैं Basically Computer का फुल फॉर्म नहीं होता है आप कुछ भी निकालने के लिए निकाल सकते हो लेकिन Computer एक Word है दोस्तों जैसे कि एक Italic Word है Compute याद रखिए जब Computer Scientist ने डेवलप किया था तो यह Calculation करने वाली Machine थी यह बाते बहुत सरे लोगों को पता नहीं है मैं डीटेल में बता रहा हूँ इसे ध्यान में रखो यह Calculation करने वाली Machine थी जब यह Starting में Invent किया गया था तो उस टाइम पे Italic Language में Compute नाम का एक Word है जिसका मिनिंग होता है Calculation करना तो इस Machine को नाम दिया गया है Calculation करने वाली Machine को Computer अब यह खाली Calculation ही नहीं करता है आपको पता है Bahubali Movie भी इससे बनाया और बहुत सारी चीज़े आजकल होती है आपको मुझे डीटेल में समझाने की ज़रूरत नहीं लेकिन इसका नाम Computer कैसे है Italic Language में Compute मतलब Calculate करना और वही Compute becomes Computer calculation करने वाली Machine थी इसलिए Calculator का ही बन गया एक Additional Version जिसे हम Computer बोलते है आप तो यह बहुत सारी चीज़े करता है और कहां का यूज होता है यह मुझे डीटेल में बताने की ज़रूरत नहीं है अब मैं आपको बताऊंगा Computer की Definition क्या होती है Computer it is an electronic device याद रखिए अगर आपको कई पर definition बतानी तो आप यह बता सकते Computer it is an electronic device It works with IPO system यानि कि एक electronic device है जो electricity पे चलता है वो automatically काम नहीं करेगा जब तक हम instruction पास नहीं करेंगे तो instruction पास करने वाले devices को याँ पर input devices बोला जाता है याद रखिए The devices which through we pass the information to computer और we instruct to computer That is known as input devices जिसके ज़रे computer को हम instruction देते हैं उन devices को input devices कहा जाता है Input devices मैंने आपको बता है उसके बाद processing यानि कि हम जो data type कर रही है जो भी हम command दे रहे हैं उसके उपर process करना दिमाग लगाना कि इसको क्या करना है जैसे मैंने 25 प्लस 25 टाइप किया तो उसके 50 करना है ये computer को पता है computer के brain को पता है और उस brain को CPU कहा जाता है processing device कहा जाता है central processing unit कहा जाता है और अलग अलग ना में तो यहां पर basically CPU ये होता है processing device और तीसरा होता है output devices output device the devices which through we can get the data that is monitor अब इन devices को मैं detail में explain करूंगा don't worry पहले मैं आपको बता रहा हो कि कौन कौन से devices होते input processing and output output devices the devices which through we get the data from computer हमें result दिखाए देता है यह यह मैंने टाइप किया यह result आ गया so that is called output devices तो यह हो गया computer की definitions basically computer की definitions मैंने आपको बताई अब हम computer parts की तरफ चाते हैं और computer के parts को detail में समझते हैं जैसे मैंने आपको कहा था कि computer के 3 section में parts होते हैं जैसे input devices हो गया processing हो गया output devices हो गया और इसमें storage भी होता है basically पहले हम input devices के बारे बें जानते है input devices मैंने आपको कहा था कि devices जिनके तरू computer को data देते हैं तो ऐसे कौन-कौन से devices है जिनके तरू computer को data देते हैं जरब बताओ नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ आपको पता भी होगा जिससे keyboard हो गया keyboard के तरू हम क्या करते है alphabetical data, numerical data, enter करते है तो ये input device कहा जाता है उसके बाद mouse हो गया ये भी input device है जिसके तरू हम कुछ instructions देते है कि इधर click, उधर click, ये को रो shut down वगरा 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 तो ये mouse के तरू भी एक instruction जाता है computer के तरू ये भी input device है keyboard और mouse commonly input device है commonly आने कि इनके बगर आप computer operate नहीं कर सकते याद रखिए keyboard and mouse commonly input device है ये चाहिए चाहिए आप बोलोगे mouse नहीं रहेगा तो भी मैं keyboard से shortcut की से access कर सकते है लेकिन drawing, designing part करना है, बाववली movie बनाना है, cartoons बनाने you need mouse, right mouse की जरूरत महाँ पर है, mouse के बगर होगा क्या नहीं होगा तो ये दोनों commonly input devices है इसके अलावा web camera होता है web camera, web camera आपको पता रहेगा जो screen पर मैं आपको दिखाता हू web camera जो की आप chat वगरा कर रहे हो तो जरूरी होता है online chat के लिए आपका वीडियो दिखने के लिए सामने होले को, right तो web camera की जरूरत तब होती है और web camera की input device है आपका वीडियो इंपूर्ट कर रहा है, pictures इंपूर्ट कर रहा है that is what input device और web camera लैप्टॉप में तो इन बिल्ड रहता है computer में आपको अलग सा खरीदना पड़ता है उसके बाद scanner भी input device हो गया scanner के थूरू हम images scan करके computer में देते है याद रखिए लेकिन scanner में यहापे अकेला scanner ने रहता है scanner के अलग चार टाइप रहते जो scanner के time हम सीखेंगे scanner के chapter में सीखेंगे कौन-कौन से टाइप रहते है और printer के भी कुछ टाइप रहते है वो भी मैं आपको printer के chapter में बताऊंगा लेकिन फिलाल scanner एक input device है क्योंकि हम data in कर रहे है लेकिन यह commonly input नहीं है जब आपको जरूत है इसे specialized input कहा जाता है मतलब camera हो गया scanner हो गया आप तो जानते होंगे joystick जिससे हम game खिलते है और या फिर trackball हो गया जो पुराना mouse की जगर यूज़ किया जाता था तो ऐसे input devices जो specialized input devices के नाम से जाने जाते है इसके अलवा माइक भी हो गया जैसे मैं बोल रहा हूँ यह आवाज record हो रही है तो यह हो गया input devices के बारे में जानकरी मैंने आपको दे दी अब processing devices के बारे में थोड़ी सी advanced जानकरी देता हूँ processing CPU CPU मतलब computer का दिमाग brain अगर आपका यह brain हटा दिया गया तो भाई body कुछ काम की नहीं है वैसे computer का brain है CPU याने कि central processing unit एक छोड़ी सी cheap रहती जो आपके सामने यहाँ पे दिखाई दे रही है यह cheap जो पूरे computer पे नियंतरन रखती क्या process होना है क्या नहीं process होना है कहाँ पे store करना है कहाँ पे data लेके जाना है कैसे करना है सारे instruction यह follow करता है यह cheap के जरीए होता है यहाँ पे इसे computer का brain कहा जाता है याद रखी यह cheap नहीं तो कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे यह important devices processing प्रोसेस करता है computer के सारे instruction को उसके बाद output devices output में हमें monitor पता है जिसके जरीए हमें display मिलता है और printer पता है जिसके जरीए हमें printouts मिलता है अब monitor के output को ध्यान से सुनिएगा monitor output is known as soft copy ज्यादा तर competitive exam के जो questions रहते है उसमें यह पूछे जाता है monitor के output को क्या बोला जाता है soft copy क्योंकि हम यहाँ पे कभी भी edit कर सकते है and printer output known as hard copy याद रखिए printer से जो output आता है वो printout है उसमें हम एडिट नहीं कर सकते है एक बार print निकल गया निकल गया भाई तो आपको यह समझ में है printer का output है hard copy है monitor का output soft copy यह exam में आते हैं भाई नहीं पूछा था न वो कि मेरी competitive exam में तो सवालों के जवाब मिलेगे सवालों के जवाब मिल रहे और यहाँ पर मैंने monitor और printer के बारे में बता है यह output device है यहाँ पर printer specialized में आता है monitor commonly आता है क्योंकि वो चाहिए चाहिए monitor के बागर आप देख कैसे सकते है कुछ नहीं देख सकते है और उसके अलाव output devices में speaker आता है speaker लगाओ music ओके वो बताने की ज़रुद नहीं तो यह output devices है तो input processing and output devices को आपने जान लिया है अब यह है computer के parts के बारे में अब storage devices के बारे में जानते है storage devices में hard disk आता है hard disk drive जिसे हम कहते है जो mechanical device रहता है और अभी latest में SSD आ रहा है तो अगर आप computer खरीदने का so train feature तो SSD वाला ही जादा तर मैं recommend करूँगा लेने के लिए हाँ storage के लिए आप hard disk ले सकते लेकिन आपको OS चलाना है तो SSD मतलब एक computer में 2, 2, 3, 4, 4 hard disk लग सकती है याद रखिये तो एक SSD लगाओ और एक HDD लगाओ SSD कम storage वाली ले लो क्योंकि महाँ पर बस operating system run करो और HDD जो है जादा storage वाली ले लो यह जादा complicated चीजे लग रहे होगी HDD, SSD तो इसके उपर मैंने already course design किया है hardware का description में link आपको दे दूँगा hardware का पुरा पुरा course है ISO 3D के साथ check out किजे अगर आप interest शोड़ो यह सारी चीजे जानने के लिए SSD, HDD, क्या-क्या होता है बहुत सारी चीजे उसमें क्या-क्या difference है उस सारी चीजे explain किये और वैसे भी मैंने computer hardware का एक video भी बनाया है अगर आप free में देखना चाते तो उस video को भी देख सकते उसके बाद RAM होता है जो की processing speed के लिए use किया जाता है screen पे RAM भी मैं दिखा रहा हूँ कि इस तरह से RAM की cheap रहती है यह आपके computer के processing speed बढ़ाने के लिए use होता है और उसके बाद SMPS होता है जो computer में power supply provide करने का काम करता है switch mode power supply पुरानी computer में DVD writer या CD writer हुआ करते थे जो screen पे मैं images आपको दिखा रहा हूँ यह internal part है याद रखिए CPU के अंदर के जो internal part है इसकी ज़्यादा जानकारी मैं यहाँ पे नहीं दूँगा क्योंकि यह hardware का session नहीं लेकिन बस आपको knowledge दे रहा हूँ कि यह computer के parts है तो भाई यह पहला chapter मैंने cover कर दिया है computer parts का अब बढ़ते दूसरे chapter की तरफ अब दूसरे chapter में मैं आपको बताने हूँ computer के connections याने CPU के connections back panel के कैसे लगाते कैसे power cable लगेगी कैसे चीज़े वहाँ पे attach होगी detach होगी detail में समझते आईए देखते CPU के connections तो जैसे कि दूस्तो मैं आपको दिखा रहा हूँ यह पावर केबल और यह पावर केबल हमारे computer में पावर देने का काम करती याने कि हम इसे directly इससे connect करते हैं और यह हमारे computer में याने CPU में कैसे connect होगा यह मैं आपको बताने होगा दियान से अगर देखो कि इस पावर केबल के उपर तो आपको तीन होल नजर रहा है तो यह तीन होल आपको रिस्पेक्टिवली तीन पीन्स में लगाने है जैसे कि यह CPU के उपर जो AC230 होल्ट का connectर आपको दिखा दे रहे तो बस सींपली आपको इसमें से इसे कीच लेना है और इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको दो स्लोट दिखाए दे रहे है एक है परपल कलर का और एक है ग्रीन कलर का परपल कलर में यहाँ पे हम कीबोर्ड PS2 अला लगाएंगे और ग्रीन कलर में यहां पे आपको लगाना है माउस, PS2 अला, अब यह PS2 कीबड और माउस कैसे रहते हैं, इसके एक इमेज में आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास तो अभी यह अभी अवैलेबल नहीं है, और यह थोड़ी से पुरानी टेकनलोजी हो चुकि है, थोड़ा सा डिफिकल्ड था इन पीन्स को लगाने के लिए, तो इसके रिप्लेस्मेंट में अभी आ चुका है USB कीबड और माउस, जो आगे दिखाऊंगा, फिलाल, हम नीचे, नेक्स्ट पीन के तरफ बढ़ते हैं, जो कि आपको दिखाए दे रहे यह है, वीजी है, यहां से आपके मॉनिटर के लिए का आउटपूर जाता है, जिससे आपके मॉनिटर के आप स्क्रीन देख पाते हो, इस आउटपूर की मदद से दूस्तों, और यह वीजी भी आजकल रिप्लेस हो चुका है, HDMI में, HDMI पीन कैसे रहती मैं आपको दिखाता हूँ, तो HDMI की यह घुन आ एक डिखाता हूँ, इस आपको दिखाता हूँ, is to consider. र पें गचा होगी आपको दिखाता हूँ को यह कहा पर कंप्यूटर पे अटेश में पर दिखा रहा हूँ, यह पर मेरे कंप्यूटर में ग्रैपिक काड लगा हूँ है, तो जो कि HDMI में आपको मिलता है और यह नई टेक्नालोजी है तो कम्पीटर खरीते समय आप ध्यान रखिए कि आपके कम्पीटर में भी HDMI पोर्ट होना चाहिए बेसिकली यह ग्राफिक कार्ड पे HDMI पोर्ट है क्योंकि मैंने ग्राफिक कार्ड अलग से लगा है दिखाता हूं मैं आपको कैसे लगाना इसको तो यह पे एक केबल के दोनों एंड सेम रहते हैं कुंसा इंड काहपे भी आप लगा सकते हैं को यह एंड डिरेक्ली यह पे CPU में लगा के दिखाता हूं दूसरा एंड आप लगाएंगे आपके monitor की उपर तो यह पे यह CPU में लग चुका है आप देख सकते हैं इस तरह से और निकालना बस खीचना इसे लगाते समें याद रखिए कि यह उल्टा निं लग सकता कभी भी याद रखिए यह पीन है यह प्रॉपरली एक शेप उसका दिया रहता है कि एक साइड से लगे आप उल्टा लगानी की कुशिश करेंगे तो यह नहीं लगेगा और जबरदस्ती करेंगे तो भी कुछ ना कुछ ढूट जाएगा जबरदस्ती मत कीजिए उसके बाद हम ती युश्बी युश्व सीरियल बस बहुत काम की पोर्ट है और इसे कैसे एटश करते है मैपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं युश्बी इसे एटेच करना बहुत सिम्पल है मुझे बैसे भी दिखानी की ज़रूद नहीं फिर भी आपनी वीडियो मैं से मैंने बोला हर एक चीज को मैं बताऊंगा तो यहाँ पहे मैं ठाटाट करकी से दीखाता हूँ गला हूँ यह पर कुछ आजीब सा पोड है और यह पोड में लगाते हैं अपनी लैंड केबल याद रखी यह नेटवक पोड याद रखी इसके अंदर जो कार्ड है मादरवोड के पर इसे नेटवक इंटरफेस कार्ड बोलते हैं और यह जो केबल आपको दिखाए दे रही है यह आपको अधिरी करने छाए मिरन के साथ से तहीं आपको तो प्रया भीस करने कर गया कि आपको इस जी चोटraitी निकालना कैमेरे तो नहरा हो गा याद रही है तो पीकालाना कीने में उती पाई कि ए सब्सकेंट करने की सब्सक्ते करते हां जो प्रालोस और निकﷺोन लोर्पार इन्टरेट अगर लगाना है तो यह के बल तु चाहिए चाहिए उसके बाद नेक्ट कनेक्शन आए यहाँ पर ओडियो का अडियो जैक आपको दिखाए दे रहे है सबसे पहला जु जैक दिखाए रहे है यहाँ पर पिंग कलर का वह माइक के लिए दूसरा यहाँ दिखाए जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ यह पीन है मेरी राइट 3.5 mm वाली पीन और 3.5 mm अडियो जैक और यहाँ पर मैं इसे इन्सेट कर रहा हूँ आप देख पाएंगे इसके बाद आप म्यूजिक सुन सकते है जो भी है यहाँ पर आप उसकी पीन लगा सकते है म् आप कर सकते है तो यह audio की simple information audio jack के बारे में बताया और नीचे आपको जो दिखाय दे रहा है डिविया इंटरफेस राइट इसके लिए यहाँ पर है जो कि आप अलग-अलग आपके प्रोजेक्टर वगरा कर सकते है प्रोजेक्टर इसके जरीए भी कनेक्ट होते और तो वीजे तभी अटेच कीजिए जब आपके पास HDMI मोनिटर अवैलेबल नहीं है अगर है HDMI मोनिटर तो गो फार इट तो इतने सारे कनेक्शन मैंने आपको दिखा है और साथी में मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे प्लस-फ्लस नीचे जो दिखाई दे रहा है यहाँ अप एक्स्ट्रा कोई भी कार्ड अगर लगाते मदरवोड की उपर तो उसके कनेक् नीट का पार्ट है उसे पर्टिकुला पार्ट को रिमू करके आप यहाँ पे पींच उसकी सो कर सकते है तो यह पूरा बैख पैनल है हमारे जिसमें मैंने आपको अलगलग कनेक्शन बताए पूरी डीटल में जानकारी मैंने दी मुंसे पताए कि यह बहुत भी बेसिक जान 3 में हम देखेंगे keyboard keys के बारे में जी हाँ keyboard के उपर धेर सारी keys है 104 keys है एक ने दो नी 104 keys है तो 104 keys में किसको क्या बोला जाता है कब किसे प्रेस करना है आई ये detail में जानते हैं ये बड़े वाले वीडियो के अंदर तो दोस्तो पहले मैं आपको keyboard के उपर जितनी भी keys है उनका पहले नाम बता देता हूँ मतलब यहाँ पे अलग-लग section की keys है तो उनको पहले मैं explain कर देता हूँ सबसे पहले आपके सामने जो keyboard यहाँ पे दिखाए दे रहा है और उसमें जो top row में keys आ रही है F1 से लेकर F12 इसे बोला जाता है function keys याद रखिए F1 से लेकर F12 keys को बोला जाता है function keys नाम याद रखिए practical use हम देखने वाले F1 का F2 का F3 का या फिर इनके साथ shift और control के साथ जो combination होने वाले वो भी हम देखने वाले है और इनका अलग अलग software में कैसे इस्तमाल करेंगे ये भी practically देखेंगे लेकिन इन्हे function keys बोला जाता है याद रखना है और उसके left में आपको एक key दिखाए दे रही है जो कि ESC नाम से उसे escape key कहा जाता है तो इसका क्या use है मैं आपको बताऊँगा पहले इनका नाम याद रखिए उसके बाद हम next keys की तरफ move होते है उसके नीची ही आपको जो keys दिखाए दे रहे है जिसमें आपको exclamatory, add the rate, hash, dollar, percentage ऐसे sign दिखाए दे रहे और यह जो सारी के सारी keys है इन्हें alpha numeric keys बोला जाता है याद रखिए इसमें number भी दिखाए दे रहे है आपको 1, 2, 3, 4, 5 और आपको कुछ symbols या signs भी दिखाए दे रहे है जैसे exclamatory, add the rate, इन्हें alpha numeric keys कहा जाता है keys का नाम याद रखिए उसके बाद आपको नीचे जो keys दिखाए दे रहे है उसके left side में आपको tap दिख रहा है caps lock, shift, control, windows की एक key है फिर alt दो बार दिख रहा है control भी आपको दो बार दिख रहा है shift भी आपको दो बार दिख रहा है तो यह जो keys है इन्हें special keys बोला जाता है और यह ABCD format में नहीं है क्योंकि कीबोर्ड का QUERITY format है Q, W, E, R, T, Y और यह QUERITY format कैसे है इसके बारे में मैंने अहलेडी वीडियो बनाया complete technology चैनल पे तो आप उपर आई बटन पे चेक कर सकते है QUERITY format का कीबोर्ड कैसे आया क्यों इसी format में कीबोर्ड पे arrows दिखाए दे रहे है like up arrow, down arrow, left arrow और right arrow इन्हें बोला जाता है arrow keys तो यह arrow keys होती है या फिर इन्हें navigation keys भी बोला जाता है इनका इस्तमाल practically करके देखेंगे हम आगे चल कर उसके बाद उसी के उपर आपको दिखाए दे रहा है insert, home, page up, page down, delete, end यह जो keys है उसके साथ print, screen, scroll, lock और pods, break यह जो keys है इन्हें extra keys कहा जाता है इनका अलग-अलग इस्तमाल होता है practically combination के साथ भी इसका इस्तमाल हम सीखने वाले है तो वो भी practically देखेंगे और उसी के साथ right side में एक panel आपको दिखाए दे रहा है तो मैंने keys की आपको जानकारी दी कौनसे keys को क्या बोला जाता है standard keyboard में 104 keys रहती है अगर आप multimedia keyboard यूज कर रहे है तो आपको multimedia function यूज करने के लिए जैसे वीडियो को stop करना है वीडियो का sound बढ़ाना है वीडियो को audio increase करना है audio decrease करना है वीडियो next करना है या backward करना है इसके लिए अलग-अलग keys रहती है वो multimedia keyboard के उपर available रहती है जो कि screen के उपर आपको multimedia keyboard का example मैं आपको दीखा रहा हूँ तो हम standard keyboard के बारे में जान कर लेंगे जो कि offices में use होता है multimedia keyboard हम तभी करीते है जब हमें कभी multimedia जादा यूज करना रहता है वीडियो को आगे forward करना है या फिर backward करना है इसके लिए फिलाल हम ने ये तो जान लिया कि कोन सी keys को क्या बोला जाता है like function keys कहा पे होती alphabetic keys किसे का जाता है alphanumeric किसे का जाता है numeric क्या है extra key है navigation key क्या है यह सारी keys के बारे में मैंने आपको जान करी दी अब इनका practical इस्तमाल शुरू करेंगे हम शुरू करेंगे top pro से यानि हम escape button से सबसे पहले शुरू करेंगे तो यहाँ पे मैं आ चुका ओडेक्स्टॉप की उपर अब escape button का इस्तमाल मुझे आपको बताना है तो सबसे पहले escape की का इस्तमाल मैं powerpoint के अंदर बताऊंगा दोस्तों तो यहाँ पे powerpoint में यह slideshow चालो है यानि slide पूरा पूरा open है मैं इसे close करना चाहता है तो कीबोड से मैं escape करूंगा powerpoint का जो slideshow होता है वो बंद करने के लिए आप कीबोड पे escape button प्रेस करती है वो powerpoint का slideshow बंद हो जाएगा उसके अलावा escape का यूज होता है आपने यहाँ पे start पे क्लिक किया लेकिन आपको यह window नहीं चाहिए तो आप कीबोड पे escape button प्रेस कीजिए और escape button unwanted dialogue box को close करने के लिए भी यूज होता है यहाँ पे छोटा सा option रहता है additional fonts के लिए यह मैं focus करके लिखा रहा हूँ यहाँ पे font dialogue box open होगे लेकिन इसमें कुछ काम नहीं आपका तो keyboard पे escape button प्रेस करने के लिए तो dialogue boxes close करने के लिए unwanted click avoid करने के लिए जैसे close पे यहाँ पे अपने गलती से click कर दिया तो click करते ही वो पूछ रहा है कि यह document को save करना है तो मुझे इसमें कुछ नहीं करना है यह dialogue box मुझे नहीं चाहिए तो मैं escape button प्रेस करूंगा तो escape key का use इस तरह से होता है एक तो आप PowerPoint में slide show करते है तो मुझे इससे cancel करना है slide show को तो मैं escape करूंगा या फिर कोई dialogue box मुझे close करना है तो भी मैं escape करूंगा या फिर मैं keyboard की उपर control shift escape दबा दूंगा तो यहाँ पे task manager open होता है जिससे आपके computer का performance आप पता कर सकते हैं आपका CPU कितना use हो रहा है, memory कितना use हो रहा है यह सारी चीज़े आपको यहाँ बतारे यह सारी चीज़े आपको यहाँ पता चलती है control shift escape key के साथ मतलब escape का combination यहाँ पे होता है control shift के साथ और इससे आप इस्तमाल करना जान चुके होंगे escape key का इस्तमाल क्या है right escape escape करना है आपको तो simple है अब हम बढ़ते है next key के तरब function keys हम शुरू करते है function keys में F1 से स्टार्ट करते है अगर आपने computer के उपर यहाँ पे drakely F1 प्रेस कर दिया मतलब आपके computer में कुछ भी software आपने start नहीं किया लेकिन F1 प्रेस किया तो आपको drakely यह जंप करेगा Microsoft AJI Internet X Pro जो भी आपके पास available है उसमें और उसमें वह बोलेगा कि क्या help चाहिए how to get help in windows यह आपको एक menu आ जाएगा इसमें आप सर्च कर सकते है अगर आप कोई software में जैसे Microsoft Word आपका start और यह पे F1 प्रेस करते हो तो एक help task pane open हो जाता है और इसमें आप help ले सकते है आपको page setup के बारे Microsoft Word में जाना है तो यह पे आप सर्च कर सकते है type कर सकते है help menu open करने के लिए keyboard के उपर आप F1 प्रेस कर सकते है याद रखिए F1 यह function की use होता है help menu को open करने के लिए लेकिन Microsoft Word में अगर आप प्रेस करते हो combination में कर रहा हो F1 का control के साथ control F1 तो भही यहाँ पर यह जो ribbon है वो minimize हो जाता है control F1, control F1 ribbon minimize open इस तरह से आप control F1 Microsoft Word Excel Power Point में ribbon को open or close करने के लिए या फिर minimize करने के लिए इस्तमाल कर सकते है control F1 याद रखिए वो minimize हो रहा है वो मैं practically इस्तमाल करके दिखा रहा हूँ shortcut की note down कर लिजे या फिर already मैंने PDF दी दिया है don't worry about it next shortcut की तरह बढ़ते अब है next shortcut की app 2 तो app 2 का इस्तमाल पहले मैं desktop पे दिखाना चाहूँगा इसे मैं minimize का तो यहाँ पे folder complete technology नाम का जो कि नाम रखना चाहता हूँ learn more right learn more मैंने नाम रख दिया जो कि हमार एक channel का नाम है आपको पता ही होगा और मैंने बाजू में click कर दिया तो app 2 से क्या होता है app 2 से file का नाम आप change कर सकते folder का नाम आप change कर सकते याद रखिए rename app 2 यह rename के लिए यूज किया जाता है अच्छा Excel के अंदर app 2 का कुछ अलग इस्तमाल है इसलिए मैंने Excel यहाँ पे start करके रखा अगर यहाँ पे पहले से कोई नाम आपने type कर दिया जो भी नाम है आपने type कर दिया example के लिए मैं लिख रहा हूँ तो इसमें मुझे वह नाम आड करना है सतीश के पहले प्रिया नाम आड करना है सतीश के पहले प्रिया नाम आड करना है सतीश डवले की बीच में मुझे क्या करना है मेरे डैडी का नाम आड करना है तो मैं यहाँ पे app 2 बटन प्रेस करूँगा और app2 button press करने के बाद यहाँ पर देखिए cursor आ रहा है तो app2 मतलब edit active sale याद रखिए इस sale में content है पहले से और app2 आप press करोगे तो उसको आप edit करना चाहते है edit active sale तो यहाँ पर ending में कुछ add करना चाहते है आप add कर सकते है बीच में आप add करना चाहते है इस तरह से आप add कर सकते है इस तरह से आप add कर दो right और enter button press को दो that's it app2 edit active sale यहाँ पर app2 का इस्तमाल आपको समझ भाए होगा app2 का इस्तमाल rename के लिए होता है file का नाम या फिर folder का नाम change करने के लिए app2 का इस्तमाल यहाँ पर edit active sale के लिए होता है और app2 का और एक इस्तमाल जैसे word के अंदर आपने यहाँ पर कुछ content लिखे है मैंने लिख दे एक paragraph लेने के लिए मैंने एक formula ले लिया क्योंकि paragraph टाइप करने के लिए बहुत टाम जाएगा इसलिए word में एक readymade formula होता है is equal to rnd open bracket close bracket एंटर कीज जिएगा यहाँ पर एक paragraph आता है practice के लिए अब मैं इसका print निकालना चाहता हूँ तो मैं print preview देखना चाहता हूँ तो मैं ctrl f2 बटन प्रेस करूँगा ctrl f2 से print preview आता है यहाँ पर मुझे पता चलेगा कि यह page कैसे print होगा print preview निकालने के पहले आप देख पाओगे आपका page full screen में ctrl f2 यहाँ पर right side में आप देख पा रहे हो आपका पूरा-पूरा page यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है यह this one right so that's it यह तो आपको पता चला कि ctrl f2 का meaning क्या होता है f2 क्या होता है और किस तरह से इसका इस्तमाल होता है अब next shortcut की की तरफ बढ़ेंगे जो की है function की f3 function की f3 Microsoft word में मैं आपको दिखाना चाहूँगा f3 का directly use नहीं है लेकिन shift के साथ है यहाँ पे मैं इस paragraph को select कर रहा हूँ and मैं इसे zoom करता हूँ मैं यहाँ पे shift f3 प्रेस कर रहा हूँ कुछ changes आपको दिखाए देंगे अगर आप नूटीस करोगे shift f3 क्या हो रहा है पूरे के पूरे alphabet जितने selected है I am talking about selected text तो यहाँ पे selected text में यह capital हो चुका है दिखाए दे रहा है आपको अगर मैं फिर से shift f3 करता हूँ सारे के सारे small होगे फिर से मैं shift f3 करता हूँ ध्यान से देखे कुछ changes हो रहा है पहला alphabet जो है वो capital हो रहा है sentence का V यहाँ पे W दिखाए दे रहा है और अगर नीचे नूटीस करेंगे यहाँ यू का Y इस तरह से capital होगे sentence का पहला alphabet capital हो चुका है फिर shift f3 सभी capital shift f3 सभी small shift f3 sentence case capital case मतलब upper case यानि कि पूरे alphabet capital हो जाएंगे और lower case इस तरह के change case यहाँ पे हम कर सकते है keyboard case जरी है तो अगर आपने यहाँ पे पूरा paragraph लिग दिया आपको पता चला कि यार सभ capital में लिखना था डोल डोरी select the paragraph press shift f3 that's it तो f3 का कमाल का इस्तमाल आपने यहाँ पे सीखा होगा लेकिन excel में इसका इस्तमाल कैसे होगा मतलब shift f3 अगर मैं excel में प्रेस करूँगा तो क्या होगा देखते हैं यहाँ पे कोई number type कर लिए आपने और आपको यहाँ पे टोटल करने लेकिन आपको जो भी formula यहाँ पे लगाना है कोई भी एक तो formula लेने के लिए आपको यहाँ पे insert function में जाना पड़ता है मैं focus करता हूँ आपको एकसल के अंदर कुछ अलग function अवैलेबल करके देता है मतलब function की screen देता है तो next shortcut की की तरफ बढ़ता है वह है F4 अब F4 shortcut की हम कैसे इस्तामल करते है मैं practically यहाँ पे दिखाना चाहूँगा इसको हम Alt F4 करेंगे इसको हम Ctrl F4 करेंगे इसको हम Shift F4 भी करेंगे क्या बात है तीनों का combination यहाँ पे अगर मैं Excel में यहाँ पे Excel में कर रहा हूँ पहले मैं Ctrl F4 प्रेस करूंगा तो यहाँ पे वह पूछ रहा है कि भाई यह close होगा document और save करना है कि आपको मुझे save नहीं करना है यह close आता है क्लोज हो रहा है यहाँ पे don't save कर रहा हूँ Ctrl F4 मैंने प्रेस कि याद रहा है देखिए इस फाइल का नाम है book 1 उपर देखिए अब यह book 1 जो workbook है close हो चुका है Excel की फाइल को workbook बोलते हैं हम लोग तो workbook close हो चुका है यहाँ पे आपको अभी Excel दिखाए दे रहा Excel software चालू है मैं Ctrl N करूंगा तो यह नया workbook आ चुका है book 2 Ctrl N से नया workbook आ गया मैं फिर से यहाँ पे Ctrl F4 प्रेस करता हूँ यह workbook close हो रहा है Excel बंद नहीं होता है Ctrl F4 से यहाँ पे बस Excel के अंदर का workbook close हो जाएगा पूरा Excel अगर बंद करना है तो आपको Alt F4 प्रेस करना है मैं Alt F4 प्रेस करता हूँ Alt F4 से पूरा exit होता है Ctrl F4 से बस उसके अंदर जितनी workbook है एक एक करके close हो जाएगे और Shift F4 से अगर मैं मेरा यहाँ पे कुछ content है और cursor यहाँ पे है तो मैं Shift F4 यहाँ पे दबाता हूँ तो यह क्या होगा? Shift F4 तो cursor beginning में चला जाता है cursor आपका यहाँ पे था Shift F4 दबाईए cursor ड्रेक ली उस position पे हम चले जाएगे beginning यहाँ पे A1 पे चले जाएगे Shift F4 से इस तरह से हम कर सकते है Alt, Ctrl, Shift का इस्तमाल F4 के साथ तो F4 हमने देख लिया अब next shortcut की की तरह बढ़ते है F5 सबसे पहले तो PowerPoint में F5 का इस्तमाल आपको पता होना चाहिए दोस्तों F5 PowerPoint में होता है Slideshow के लिए मतलब यह slide मुझे present करनी है F5 यह देखिए F5 फिर इसके बटन से एक्जीट हो जाती है F5 Slideshow PowerPoint में इस्तमाल पता चला अच्छा Windows में क्या इसका इस्तमाल है मैं सारी चीजे मिनिमाइज कर देता है अगर मैं F5 करता हूँ तो refresh यह तो बहुत सरे लोगों को पता है राइट-klick refresh करते हम वही आप F5 बटन से refresh कर सकते है अभी नए Windows में जातर refresh का जो काम है वह कम हो गया है पहले क्या होता था कि कभी-कभी आप डेक्स्टाप पे फोल्डर बनाते तो वह दिखाए नहीं देता था था आपको refresh करने के बाद कभी-कभी वह लोड होता था एक्सल में आप F5 प्रेस करते हो तो कौन से सेल पे आपको जाना है मुझे जाना है A5 पे तो A5 सेल रेफरेंस में डाल दिया और मैं ऐसे OK करता हो तो A5 पे चला जा रहा हो देखिए F5 बटम प्रेस करते ही गुटू का डायला बोक्स आता है और गुटू यह काफी एडवांस है Excel के अंदर तो basically यहाँ पे special options भी गुटू के अंदर और इसके लिए मैं ने अल्रड़ी गुटू स्पेशल का एक अच्छा सा वीडियो बनाया है जो कि अगर आप एक्सपर्ट बनना चाहते आपके लिए डिस्क्रिप्शन में दिया है वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में ने दिया है आपके लिए दोस्तों आपके लिए राइट F5 का इस्तमाल कैसे करते हैं यहाँ पे आपको समझ में है अच्छा F5 का और एक इस्तमाल है जैसे कि Excel के अंदर आप CTRL F5 प्रेस करते हो तो यह विंडो छोटी हो जाती F5 बटन से यह छोटी हो जाती याद रखी Restore Down CTRL F5 लेकिन CTRL F5 दुबड़ा प्रेस करने से यह Maximize के लिए आगे shortcut की मैं आपको बताऊंग But CTRL F5 यह होता है यहाँ पे Restore Down विंडो छोटी होती है लेकिन यही shortcut की आप वर्ड में नहीं इस्तेमाल कर सकते है वर्ड में आपको Alt F5 करना पड़ता है Alt F5 यह देखिए अगर आप Alt F5 करते हो तो यह चोटा हो जाता है Alt F5, CTRL F5 कैसे इस्तेमाल करना है Definitely समझा होगा सारी चीज़े डीटिल में बता रहा हो इसलिए Step by Step हर एक चीज़ का Combination यह आप बता रहा हो टाइम लगने तो सीखना है तो टाइम तो देना पड़ेगा और अभी तक आप वीडियो देख रहे हो तो आप स्मार्ट बनना चाहते हैं यह उसका Sign है दूस्तों फिलाल तो F6 की तरफ बढ़ते है अब F6 का इस्तमाल बहुत ही rare करते लोग F6 का इस्तमाल ही पताने लोगों को लेकिन आपको कहा गया कि F6 प्रेस करके Excel के अंदर में आता हो Suppose F6 के अंदर बोला है कि यहां पर बहुत सारी sheet है मैं आपको example दिखाता हू और आपको बोला है कि आपको sheet 5 से sheet 1 में जाना है keyboard से कैसे जाना है? keyboard से जाना है sheet 5 से sheet 1 में यह आपके लिए challenge बोला है इंटर्यू में बूचा गया sheet 1 आप keyboard से select करो mouse को हाथ मत लगाओ तो आप F6 प्रेस करोगे अप से June 6 चारा है यहाँ पे ठेहन देदाोगे आप ध्यक्रियत आप दुबारा F6 प्रेस करोगे तो करसर आपका यहां पर आ रहा है तो टैब हो रहा है Windows के अंदर जो मेन मेनूज है उसमें वह F6 टैब कर रहा है अपने आपको F6 प्रेस करते ही आप आ जाओगे फिर से नीचे और F6 प्रेस करोगे फिर अभी आप यहां पर आ चुक है इस पर F6 प्रेस करोगे अभी आप शीट पर आ चुक है तो F6 से मैंने यहां पर यह मू कर लिया आप यह शॉटकट की डेक्स्टॉप की उपर भी इस्तेमाल कर सकते है आपको बोलाए कि राइट साइड के जी ओप्शन से नहीं या पर टाइम होगे रहा इसे आप की बोड के साथ एक्सेस करो तो आप F6 प्रेस करो देखिए पहले आप Windows लोगों पर आ चुके हो F6 प्रे आप सकते हैं कुन से अप्लिकेशन में जाना है तो यहां पर मैं F6 प्रेस कर तो अभी मैं करसर यहां पर आ चुका हूं मेरा करसर यहां पर अगर नुटीस करोगे आप मैं आपको जूम करके भी दिखा रहा हूं यह देखिए और यहां पर मैं राइट आरो लेफ्ट आरो यहां पर से आपको बिखाए देरे है मैं जए तो इस से जूम करके भी बता देता हूं ताकि आपको पता चले कि यहां पर देखिए राट राइट आरो इसे में इन उफ्षन को सीलेक कर रहा हूँ और मैं यहां पर एंटर करके सो यह लेजां हो के होंगे और आपको लगा होगा यार कमाल की सर ने शॉटकर की बताई है तो इस बात पर इस वीडियो को लाइक तो दे दो यार फिलाल आगे बढ़ते हैं एप 7 शॉटकर की की तरफ अब 7 शॉटकर की का इस्तमाल हम माइक्idänिकरसणफ वड़ के अंदर करेंगे और वह स्पिल्लिग अग्रम !! के लिए पहले करेंगे इसका इस्तमाल जैसे मैंने intermedi Shanth वर्ड की अंदर एक नाम लिखा है जैसे मैंने लिखा है याँप श्रीव अली में लिखा है आज्च कल यहां प्रेमस चल ठीक है लेकिन यहां पर मुझे spelling mistake ही चाहिए तो और रेडविवे अंडरलाईन से spelling mistake वर्ड में बताता है रेडविवे अंडरलाईन अपने spelling mistake कर दी अच्छा अपने एक वर्ड लिख दिया computer यहां पर इसने अब श्रीवाली तो मेरा correct ही है, मुझे लगता है कि यह correct है, लेकिन यह computer इसलिए गलत बता रहा है, क्योंकि computer की dictionary में नहीं है, computer को क्या पता है, श्रीवाली नाम का कोई है, श्रीवाली का आना है, क्या है, like computer को कुछ पता नहीं है, हमें उसे बताना पड़ेगा, तो भई हम क इसमें से कोई word हमें नहीं है, अगर हमें चाहिए रहेगा, तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे, हम यह पर ignore once कर देंगे, ignore once का मतलब है, कि यह spelling हमारे लिए correct है, computer के लिए नहीं रहेगा, तो वीचले लेगे, ignore once, और ignore all का meaning है, कि आपके बाद श्रीवाली सो बार लिखा है तो सभी के सभी ignore हो, और add का मतलब है कि श्रीवाली मुझे रोज लिखना है इस computer में, तो इसे अपने dictionary में add करके रोखो, next time मैं श्रीवाली रिखोंगा, तो मुझे यह spelling grammar mistake नहीं दिखाना है, computer को हम बोल रहे है, add to dictionary, add मतलब इस computer की dictionary में add होगा, जब next time आप श्रीवाली ल आपको preview में तो पता चल जाएगा, even इस word के लिए तो आपको ज़रूरी है, underline आना, right, इसमें नहीं है, तो आप इसे ignore कीजिया भी, या फिर हमेशा के लिए computer में add करना है, next time आप Microsoft Word चालो करोगे, तो इस computer में श्रीवाली लिखोगे, तो आपको वो गलत नहीं बताएगा, लेकिन आपने ignore किया तो वो temporary, इस document के लिए वो hide मतलब ये कर रहा है, उसके underline हटा रहा है, ये देखिया, ignore, अब उसने ये वाला word को छोड़ दिया, उसने check नहीं किया, क्योंकि ये correct second वाला, लेकिन computer जो नीचे लिखा गया है, वो गलत है, और उसके लिए suggestion बता रहेएग आपको computer लिखना है, copter लिखना है, या compare, तीन में से कौन सा लिखना है, उसको select करो, और कहाँ पे click करो, change पे click करो, फिलाल भई हम करेंगे, change पे click करेंगे, यापे change दिखाए दिरे आपको, change all मतलब computer word अपने 100 वार लिखा है, या फिर जितनी वी बार लिखा है, उतनी वार सभी, तो मैं computer को select करके change कर रहा हूँ, और यहाँ पे spelling and grammar check is complete, complete हो चुका है भाई, और यहाँ पे आपको दिखाए रहा है, यह proper, तो F7 का इस्तमाल हमने जान लिया, कि क्या होता है, F7 में हम spelling and grammar check कर सकते है, इस word का meaning अगर हमें जानना है, तो हम shift F7 प्रेस करेंगे, F7 का औ एक और task pane word के अंदर थिशॉरस, यहने synominance, इसका similar word, तो यहाँ पे processor, processor, CPU, computer related word का यह आपको बता रहा है, similar words बता रहा है, थिशॉरस, shift F7 यह combination भी याद रखना है, चलिए अभी आगी के shortcut की तरफ बढ़ते है, वो है F8, इसका Excel में जादा इस्तमाल होता है, Excel में आते हम, और यहाँ पे कुछ content मैंने type कर लिया, कोई भी content हो सकते है, मैंने content यहाँ पर एक number ही type कर लेता हूँ, और इसे repeat कर देता हूँ, अब यह repeat कैसे किया, मैं आगे बताऊंगा, आपको आगे shortcut कीज है, इसके बारे में, फिलाल यह content आपको देख रहा है, यहाँ पे मैंने cursor रख करने के लिए, keyboard के पर मैं F8 button प्रेस करूँगा, जैसे मैं F8 एक बार प्रेस करूँगा, तो यहाँ पे नीचे दिखाए देगा extend selection करके आपको एक option बता रहा है, extend selection होगा, क्या होगा अभी, selection extend होगा, F8 आपका active हो चुका है, right side में आप जाओ, right arrow प्रेस करो, control shift कुछ नही select किया था, D6 cell में, तो वो selection उस position पे lock हो चुका है, याद रखिए, फिर से F8 प्रेस कीजिए, अब देखे, extend selection नाम यहाँ पे जो था, वो निकल गया है, और अब आप down arrow प्रेस करोगे, तो आपका cursor SMO होगा, तो जिस position पे आपका cursor उसी पे lock करने के लिए, F8 प्रेस करोगे यहाँ पे नीचे, वो आपको instruction देदेगा, status bar पे कि क्या status है, extend selection आपने on कर लिया है, अब आप down arrow प्रेस करो, select हो गया, आपको कोई combination प्रेस करने के जुरूरत नहीं, shift हो गया, अब F8 दुबारा प्रेस करोगे, selection हट जाएगा, extend selection अब चला गया, so F8 का इस्तमाल एक यह हो वर्ड में अगर आपको macro आता है, तो आप गदा मजदूरी नहीं कर रहे हो, क्योंकि Excel का macro या Microsoft Word का macro, जो भी macro अगर आप सीख लेते हो, Excel के अंदर का, तो आप यहाँ पे काम बहुत fast करते है, जिहां, अगर आप Excel में macro इस्तमाल नहीं कर रहे हो, तो आप गदा मजदूरी क Excel में हम काम कर रहे हैं, लेकिन गदा मजदूरी कर रहे है, मतलब macro का इस्तमाल हम नहीं कर रहे है, macro में काम automatic होता है, वो कैसे उस video में पता चलेगा, I'll tap it, macro की window लाने के लिए होता है, आगे की तरफ बढ़ते है, F9, यह shortcut की है हमारी next shortcut, F9 यह shortcut की Excel के अंदर, बहुत important role play करत है, मैं आपको एक छोटा से example दिखाना चाहूँगा, मैंने बहुत बार समझाया है, भी मेरे Excel के अलग लग videos में, यह पर मैंने एक formula लगा Excel के अंदर, और यह formula में, जो यह selection है na sales का, इसमें कौन-कौन से number आगे है, वो मुझे देखने है, तो मैं keyboard पर F9 प्रेस करूँगा, तो अब मैं यहाँ पर some formula, कोई भी formula लगाओ, उसके अंदर जो range आप select करोगे, जो भी range select करोगे, उसका calculation आप देखना चाहते है, उसके अंदर कौन-कौन से number है, तो यहाँ पर F9 प्रेस कर सकते हैं, और यह F9 हटाने के लिए Ctrl-Z, दुबार रेंज में आने के लिए, याद सकते हैं, यह manual calculation का roll भी play करता है, जैसे मैं यहाँ पर formulas tab में जा रहा है, और formulas tab में यहाँ पर calculation options में, यह देखिए, formulas tab में, Excel में, calculation option में, मैंने manual mode रखा है, अब मैंने यहाँ पर formula लगा दिया, is equal to some, manual mode लगा दिया, देखिया, और मैंने enter कर दिया, यहाँ पर answer तो आगया 913 अबर मैं यहां पे सपोज एक वैल्यू चेंज कर लेता हूँ तो यहां पे नीचे अपडेट नहीं हुआ है तो मैं अगर यहां पे keyboard पे F9 प्रेस करूंगा तो अपडेट हो जाएगा राइट अबर मैंनियल मोड पे अपने जो रखा है उस calculation को आप F9 प्रेस करके इस तरह से अपडेट कर सकते है मैंनियल मोड का क्या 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 इस्तमाल होता है वो तो एक्सल में आपको पता चल जाएगा अगर आप एक्सल सीख चुके होंगे मैंनियल मोड का बहुत सारा इस्तमाल है जब आपके हजारो फॉर्मूलाज है और जब एक साथ वो कैलकुलेट होते तो एक्सल सीख हैंग होने के चांश से रहते हैं तो मैंनियल मोड लोग एक्टिवेट कर देते हैं का कॉम्बिनेशन में आपको बता रहा हूँ अच्छा ठीक है अब नेक्स शॉट कर की तरफ बढ़ते हैं वह है एप्टेन फॉंक्शन में एप्टेन का क्या इस्तमाल है मैं इसे कंट्रोल और शिफ्ट के साथ इस्तमाल करना चाहूँगा पहले मैं शिप्ट एप्टेन का वही मिनु आ रहा है राइट लिका शिप्ट एप्टेन आप डेक्स टॉप पे प्रेस कर सकते मैं से मिनिमाइज करता हूँ और मैं आपे शिप्ट एप्टेन प्रेस करता हूँ शिप्ट एप्टेन डेक्स टॉप पे राइट लिक हो रहा है आप फोल्डर से लेकर तो इसक CTRL F10, MAXIMIZE, हमने F5 के साथ इसका इस्तामाल देखा था, तभी हमने मैंने बताया था आपको कि F5 के साथ भी इसका इस्तामाल होता है, हमें Windows को छोटी करने के लिए, restore करने के लिए, CTRL F5 के साथ, Excel के अंदर, Alt F5 के साथ, वर्ड के अंदर, लेकिन आपे बड़ी नीरी हो रही यहां पर दोनों होता है, CTRL F10, CTRL F10, CTRL F10 से छोटी होगी, CTRL F10 से फिर से maximize होगी, restore maximize, restore maximize करने के लिए, आप CTRL F10 का इस्तामाल कर सकते है, और Alt के साथ इसका combination इस तरह सरेगा, अगर आप Alt F10 प्रेस करते हो, तो यहां पर selection pane open हो जाता है, जिसे आपके जो भी object है, जैसे यह आपे मैं insert में गया, chart है, या फिर picture से, जो भी है, मैं कुछ shape से यहां पर draw कर रहा हूँ, तो shape को यहां से select भी कर सकते है, hide भी कर सकते है, hide, unhide, तो यह selection pane open करने के लिए, आपको Alt F10, यह button प्रेस करना होता है, यह shortcut की भी याद रखिए, यह word excel powerpoint में सब में use होता है, Alt F10, selection pane का dialog box यहां पर, या फिर task pane बोल सकते है, यह open हो जाता है, साइड में, यह देखिए, selection pane, मैं आपको यह दिखा रहा हूँ, okay, so F10 अमने जान लिया, अब बार है F11 की दोस्तो, F11 होता है, full screen के लिए, आप Windows Explorer open करो, या फिर आप कोई भी like Chrome browser open कर लो, जिसमें इस browser को आपको full F11 दोबारा प्रेस कीजिए, exit हो जाता है, full screen से, so F11 का यह इस्तमाल आपने जान लिया होगा, तो आप F12 की तरफ बढ़ते है, अब F12 का इस्तमाल हम पहले browser के अंदर देख लेते हैं, हमारा browser open है, F12 में प्रेस करता हो, तो आपको F12 में यहां पे मिल जाता है, elements है, यह HTML code, inspect करता है, HTML code कौन कौन से कैसे है, यह सारी की सारी यहां पे आपको F12 से पता चल जाते है, अगर आप एक प्रोग्रामिंग सीक रहे हो, तो आपको पता रहे ना चाहिए, F12 से आप इस website का backend देख सकते है, यहां की coding देख सकते है, right, backend यहां की कुछ coding इसकी जो है HTML CSS की वो मैंने सेव कर चुका हूँ, suppose example लेता हूँ, मैंने यहां पे एक file open की, text formula alli file open कर ली, अब यह text formula alli file है, यह मैं क्या करना चाहता हूँ, यहां पे, already यह save है, अगर मैं इसे control as करता हूँ, तो कुछ नहीं होगा, मैं से duplicate save करना चाहता हूँ, तो मैं keyboard पे F12 रडम प्रेस पे multiple time, मैं हमेशे उसका तो जभी मैं suppose इंटरेट से file में डाउनलोड की, वो download folder में गई है, मैं उसके copy और जगह पे save करना चाहता हूँ, मैं इस पे F12 पर इसका तो file का नाम देता हूँ, that's it, save, और control F12 अगर मैं यहां पे open कर तो word Excel PowerPoint में, तो open का dialogue हो साता है, open, control O से भी open कर सकते, control F12 से भी open कर सकते, F12 का इस्तमाल हमने जान लिया, हमने F1 to F12 यह function की का इस्तमाल यहां पे जान लिया, दोस्तो, पूरा practically इस्तमाल यहां पे हमने सीख लिया, अब हम आगे बढ़ रहे है, यह वाले panel पे, जो की keyboard की उपर आपको दिख रहा है, home insert वाला जो panel है, page up, page down वाला, तो उसे हम सीख लेते हैं, सबसे पहले हम home key का excel में इस्तमाल देख लेते हैं, यहां पे मैंने cursor रखा और home key प्रेस किया, तो मेरा row, जो beginning हो रहा है, वहाँ पे cursor आ रहा है, देखिए, home button में यहाँ पे प्रेस करता हूँ, तो directly वहाँ पे cursor जब beginning of the row चला जाएगा, इस तरह से, अगर मैं control home button प्रेस करूँगा, control home, तो मेरा directly A1 cell पे cursor जाएगा, control home, यह देखिए, control home, A1 पे cursor जा रहा है, जहाँ पे मेरा content start हो रहा है, home प्रेस करता हो, तो यहाँ पे, अगर आप home word में आते है, suppose word में, word में भी दिखा देता हो, क्योंकि सब जगा पे इस्तम beginning में आ जाओगे, right, so control home, क्या होता है, यह देखिया, cursor, cursor पे ध्यान रखी, यहाँ पे cursor आ चुका है, so control home, क्या होता है, आपको समझ में होगा, अब हम end के बारे में भी जान लेते है, वैसी control end प्रेस करोगे, तो आप directly ending में आ जाओगे, इस paragraph के, और cursor आपका इस line पे starting में ह प्रेस करते कीबोड पे, तो ending में आ जाओगे, यह देखिये, यह पे धान दीजे, यह blinking लाइन जो रहा है, वो cursor है, हमारा end button प्रेस करते ending में आ जाता है, so control home, control end, यह shortcut keys आप यह पे इस्तमाल कर सकते है, okay, आप control shift के साथ भी इसका इस्तमाल कर सकते है, control shift, अगर में प्रेस shift end रखता हूं, तो पूरा को पूरा यहां से यहां तक जहां तक उसे content मिल रहा है, वहां तक उस select कर लेगा, control shift end से, right, तो control home, control shift home, control end, control shift end, कैसे इस्तमाल करना है, अपनी जान लिया होगा, अब आगे बढ़ते है, यहाप एक insert shortcut key का इस्तमाल में आपको बताना चाओंगा, बहुत सरे लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है, insert shortcut key एक तो आप कर सकते, यहाप जैसी यहाप अपनी content type करने के लिया, आपको content override करना है, तो insert का इस्तमाल आप कर सकते, जैसे मैंने लिखा यहाप ABCD कुछ भी लिखा है, whatever, और अभी मैंने cursor यहाप स्टार्टिंग म इसको दिखाने के लिए आपको, अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, insert button पहले keyboard पर प्रेस करूँगा, जैसे मैं insert प्रेस करूँगा, यह दिखिए, कुछ highlight हो रहा है, अब मैं जो भी लिखूँगा, वो पहले उस alphabet को delete करेगा, उसके जो right side में alphabet है, तो मैंने लिखा यहाप आपको बीच में से word हटा कि उसकी जगह overlap करने है, तो आप क्या करो, उस insert की को दबा दो, वो automatically आपको दिखाए दे रहा है, क्या कर रहा है, आप try करो इसे, insert की दबा के आप type करने जाओगे, तो वो word read कर देगा, उस word की उपा, उसके आलाओ, अगर आपने यहाँ पे कुछ content copy कर लिए है, और यहाँ पे आप paste करना चाहते है, तो आप shift insert भी दबा सकते है, shift insert दबाईए, वो content paste भी हो जाए, paste के लिए shift insert यह shortcut की आप इस्तमाल कर सकते है, right, तो आपको insert का इस्तमाल तो पता चला होगा, अब यहाँ पे हमने home end देखा, हमने insert भी देखा, अब हम page up, page up से उपर आओगे page down से आप नीचे, एक page यह दिखा, page scrolling होगा, right, page down से नीचे, page up से उपर, simple है, scroll करने के लिए इसका इस्तमाल आप कर सकते है, Excel में भी page down, यह देखिए page down, page down, एक-एक page आप नीचे आओगे page up से उपर, up and down scroll करने के लिए आप इसका quickly इस्तमाल कर सकते है, याद रखिए, page up, page down, keyboard से आप scrolling कर सकते है, आप pan down, right, page में आप pan down scroll करने के लिए, mouse की जरुवत नहीं है, आपको यह से भी, अब यहापर content को हटा देना है, तो select करो, और delete button keyboard पे दबाओ दो, delete का इस्तमाल तो हर कोई जानता होगा, लेकिन हर जगह पे use नहीं करना है, जो 6 keys होती है, वो 6 की 6 हमने एक साथ जान ली, देख ली, समझ ली, right, अब हम कुछ बड़े-बड़े keys यहाँ पे जान लेते है, अब हम next उपर, उसी panel के उपर जो keys दिखाए दे रही है, वो है print screen, scroll lock और pause break, इसका इस्तमाल जान लेते है, print screen का बहुत ही interesting इस्तमाल है, जैस screenshot में चाहता हू, right, तो इसका screenshot करने के लिए, मैं कीबोड पे print screen दबाऊंगा, और उसके बाद में वर्ड में आऊंगा, और वर्ड में यहाँ पे मैं बस paste दबाऊंगा, control V, यह मैं delete कर देता हू, control V बटन दबाऊंगा, control V, जो मैंने वहाँ पे, जहाँ पे मैंने print screen और इसका दूसरा combination है, print screen का, अगर आप इसे वर्ड में नहीं लिना चाहते हैं, लेकिन आप इस screen को सेव करना चाहते हैं, जैसे आप यहाँ पे कुछ विजिट कर रहे हैं, वेब साइट पे, अब इसे आप वर्ड में बार बार कोन open करके paste करेंगा, मैं इसे save करना चाहता ह तो मैं window or print screen दबाऊंगा, window or print screen, जैसे मैं windows print screen दबाऊंगा, screen थोड़ी सी blink होगी, और आप जाओगे अपने windows explorer में, window e press करो, windows explorer में जाने के लिए window e, file explorer में I mean to say, so file explorer आगे आपका और जहाँ पे आपको, यहाँ पे pictures option मिल जाता है, इसमें, windows 10 या 11 जो भी आपके पास है, pictures म जाए और pictures में screenshot करके एक folder आपको मिल जाता है, जिसमें आपको डेर सारे screenshot मिलेंगे, मेरे डेर सारे screenshot यहाँ पे है, तो यहाँ पे, यह screenshot भी आपको दिखाए दे रहा है, जो आभी हमने किया था, तो screenshot directly save हो जाता है as a image, screenshot folder में documents के अंदर, pictures के अंदर वापे है, उसके लिए window, print screen यह वाली shortcut की दबा देनी है, दबा दी, काम खतम, अब आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे हम next shortcut की जानने वाले है, वो है scroll lock, इसका इस्तमाल मैं Excel में दिखाना चाहूँगा, तब आपको पता चल जाएगा, scroll lock का इस्तमाल जब होगा, तब अब मैं देखिया, यहाँ पर मैं down arrow press करो, यह scroll हो रहा है, आप arrow press करो, यह scroll हो रहा है, मैं नीचे जा पा रहा हूँ, इस तरह से उपर भी जा रहा हूँ, अगर मैंने यहाँ पे scroll lock दबा दिया, जैसे आप scroll lock दबा गया, आपके keyboard के उपर, अगर scroll lock के लिए already light दी रहती है, बहुत सरे keyboard पे, कुछ keyboard प आप यहाँ पर क्या हो रहा है, आप यहाँ पर क्या हो रहा है, पूरा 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 यह आप Excel में, और scroll lock फिर से बंद कीजिए, आप देखे, down arrow और आप arrow press कीजिए, क्या हो रहा है, result आपके सामने है, जाजार detail explanation देनी की ज़रूद भी नहीं है, practical दिखाया, तो explanation क Pause Break यह हमारी next shortcut की जिसका इस्तमाल बहुत सरे लोग नहीं करते है, यह Pause के लिए पुराने computer में ज्यादा इस्तमाल किया जाता था, अब भी है कुछ जगह पे इसका इस्तमाल, तो मैं दिखाना चाहूंगा, मैं यहाँ पे चालू कर रहा हूँ DOS, DOS का कैसे चालू करते और यहाँ पे cmd लिखिए और enter button प्रेस कीजिए, यहाँ पे आपके सामने आता है DOS window, यानी cmd window, अब यहाँ पे कुछ running है, जैसे कि मैंने यहाँ पे कोई website का IP address डाल दिया, facebook.com और उसको मैं पिंग कर रहा हूँ, पिंग करना होता है, पिंग मतलब उसको मैं reply आ रहा है कि यहाँ पे देखिए उसका reply आ रहा है, और यह continue reply आते जाएगा, continue बंदी नहीं होगा, लेकिन मैं keyword पे अगर pause button दबा दू, तो यह pause हो जाएगा, right, इस तरह से pause हो गया, stop हो जाएगा, pause button दबा दू, तो यह pause हो जाएगा, और मैं control pause button वापीस दबा दू, तो यह दुबारा इस तरह से चालू हो जाएगा, control pause button आप इसे इस्तमाल कर सकते है, pause इस तरह से pause हो गया, फिर से control pause दबन दबाएंगे, आप यहाँ पे दिखाए देगा, आपको यह pause इस तरह से, तो pause का मतलब होता है, कि कोई चीज stop करना, जैसे आप video चल रहा है, तो pause करना चाहते है, तो उसके लिए basically होता है, लेकिन वो programming के अंदर इस shortcut key को use किया जाता है, यह multimedia की नहीं है, जिससे आपका गाना चल रहा है, तो pause हो जाए, तो याद रखी, यह एक चीज, multimedia की नहीं है, बट यह कोई running program को stop करने के लिए, जाद तर यूज किया जाता है, programming में भी, यह फिर आपका keys दिखाए देरे, जैसे backspace है, या फिर enter है, इनके बारे में जान लेते, बड़े-बड़े keys हम खतम कर लेते, क्योंकि यह backspace तो सबको पता रहता है, basically लेकिन अब सारी shortcut keys बताना मैंने सोचा है, तो मैं सब बता देता हूँ, word के अंदर यहाँ पे अगर आप इसको select करते है, और keyword पे आप backspace दबाते है, तो पूरा का पूरा यहाँ पे backs हो जाएगा, एक एक word back करना है, तो भी आप backspace दबा के, यहाँ पे typing में backspace का बहुत ही important role होता है, typing के अंदर backspace यूज़ करना होता है आपको, okay, erase content होता है, और अगर आप कोई folder में हो, यहाँ पे आप suppose इस folder में हैं आप, यहाँ पे edge drive में RKC, यहाँ पे backspace दबाता हूँ तो आप पीछे वाली folder में चले जाओगे, back, याद रखिए, backspace यहाँ पे भी आप दबा सकते है, यह कहना है मुझे, और अप यहाँ पे alt, right arrow, left arrow भी दबा सकते, alt, left arrow, right arrow, back, पीछे जाना है, पीछे जाना है, right, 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 तो alt, left, right arrow याद रखिए, मतलब आप कोई folder में अभी जाना चाहते है, सबस्थ अपने D में गये, और अपने कोई folder open किया, यह वाला folder open किया मेरा, कुछ शूट का है, तो इस folder से पीछे जाना है, alt, back arrow, या backspace भी दावा सकता हूँ, alt, back arrow, लेकिन मैं आगे आना चाहत तो right arrow, right arrow, इस तरह से मैं आ सकता हूँ, so alt, left, right arrow, use कर सकता है, alt के साथ, backspace का इस्तमाल तो आपने जान लिया, backspace कहाँ पर कैसे इस्तमाल करना है, अब enter का भी जान लेते है, enter तो Microsoft Word में paragraph change के लिए होता है, मैं यहां से नीचा आना चाहता हूँ, enter सबको पता है, दूसरा है क कोई भी dialog box आपके सामने आता है, उसमें जो भी option से यहाँ पर set है, अगर आप enter करते हो, तो यह save हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, यह blue में highlighted है, आप enter प्रेस करते हो directly, तो यह यह वाला option activate, enter से directly, activate हो जाता है, save हो जाएगा file, okay, और दूसरा है कि आप word के अंदर, यहाँ पे करसर आपने रखा है, control enter करते हो, तो page break हो जाता है, याद रखिए, control enter, page break, यह control के साथ enter का combination भी आपको पता होना चाहिए, इसलिए मैंने बता दिया है, okay, उमीद है आपनी यह जान लिया, और अब space bar का इस्तमाल भी बताऊंगा, आप बोलो गयार, space bar बच्चों की दबा दिया, column select हो गया, और मैं row select करना चाहता हूँ, मैंने shift space दबा दिया, shift space row selection, control space column selection, space का इस्तमाल जान लिया, right, तो यह थोड़ी सी बड़ी बड़ी shortcut keys, keys के बारे में आपने जान लिया, back keys की इस्तमाल क्या हो, इनका इस्तमाल क्या होता है, और कहां पे होता है, देख अब हम arrow keys के बारे में यहाँ पे जान लेते, arrow keys हमारी pending है, और इसे हम पहले समझ लेते, arrow keys, arrow keys से append down हो जाता है, अब बोलोगी यह तो append down, right and left करने के लिए arrow keys होती है, हमें पता चला है, लेकिन कोई application open है, फिर यह application यहाँ पे open है, तो इस तरह से देखिए, windows left, left में जाएग अगर आप करते हो, तो यह बहुत ही useful रहेगा, और left right arrow, अगर Excel word में shift के साथ use करते है, shift right, shift left, ऐसा selection के लिए यह उता है, वर्ड में भी देखिए, shift right, shift above, shift up arrow, shift down arrow, इस तरह से shift right, left, इस तरह से भी इस्तमाल कर सकते, selection के लिए आप, इनका इस्तमाल कर सकते, आप direction के लिए इस्तमाल कर सकते है, selection के लिए इस्तमाल कर सकते है, और arrow keys कैसे इस्तमाल करने यह definitely आपको समझा होगा, arrow keys, navigation keys भी इसे बोला जाता है, page को navigate करने के लिए, इस्तमाल किया जाता है, उपर नीचे left right, okay, navigation keys के बाद हम बढ़ते है, यहाँ पे next keys की तरप, जो की हमारी keys आपको द अब यह tab set कर लिया, अब यह tab set कर लिया, यह mouse लाकि यहाँ पे click कर दूए, आप एक left alignment वाला tab आ जाता है, L tab, L दिख रहा है, आपको यह tab, यह tab से क्या होता है, आप जैसे keyboard पे tab button press करोगे, आपका one page jump होगा, आप यहाँ पे कुछ लिखना चाहते हैं, लिख सकते हैं, जैस आप tab button keyboard पे इस्तमाल कर सकते है, tap button यहाँ पे, आप switch करने के लिए भी इस्तमाल कर सकते है, अगर आप alt tap करते हो तो एक program से आप दूसरे program में, या दूसरे explore file में वगएरा जा सकते है, जितने भी open program है यहाँ आपको दिखाए दे रहे है, और आपकी इसमें भी जा सकते है, अल-tap करो, अल-tap करो, इसमें से, इसमें से, इसमें जाओ, या फिर windows tap करो, कुछ इस तरह से आपको पुरा-पुरा desktop, new desktop लेने के लिए भी option आजाता है, यहाँ से आप कर सकते है, so alt tap पता चला, windows tap भी इस्तमाल कीजिए, और tap वैसे भी इस्तमाल करना आपको पता चला काद, caps log नीचे दिया है, उसी के नीचे आपको दिखाए दे रहा है, caps log, keyboard में मैं आपको दिखा रहा हूँ साथ में, so caps log अगर मैं प्रेस कहता हो, तो light on और off होती है keyboard की उपर, और यह सभी keyboard की उपर standard format रहता है, अगर मैं इसे on रखूंगा तो यह capital type होगा, इसे मैं off रख रहते है, वो है shift की, shift दोनों तरफ इसलिए रहती, क्योंकि आपको जब capital टाइप करने रहते है, फास selection करना रहता है, तो आप दोनों तरफ से shift यूज़ कर सकता है, तो मैं right side का shift दबाऊंगा, और left hand से मैं A दबादूंगा, इस तरह से, right hand से मैं A shift दबादूंगा, और left hand स A दबादूंगा, इस तरह से मैं यूज़ कर सकता है, और right side के कोई alphabetization में, जो keyboard पर P type करना है, तो मैं shift left hand से दबादूंगा, और right hand से P दबादूंगा, तो shift से capital later आता है, जब caps lock on रहेगा, तो वो later capital में आ जाएंगे, caps lock off रहेगा, तो वो later capital में आएंगे, ऐसा में है रहा जाएंगे, caps lock on रहेगा, तो small में आएगा, और caps lock off रहेगा, तो capital में आएगा, तो shift आप एक alphabet capital में लिखना चाहते है, जैसे computer का C capital, तो shift C, या पर में caps lock बंद का उता है, shift C, और उसके बाद computer, इस तरह से आप एक alphabet के लिए shift का इस्तमाल कर सकते है, और shift का तो बहुत सारी combinations मैंने आपको बताए, अलग-अलग combinations हमने देख भी लिए, selection हो गरा के लिए, control तो पुरा combination में use होता है, control अगर करना है, आपकी computer को, तो आपको control key के उपर command अच्छे से होने चाहिए, control A होता है, control B होता है, control C होता है, control D होता है, और सारी shortcut keys में बताने हो लो, control A to Z, don't worry, so control क के साथ सारी combination हम देखेंगे, next short clip कि आपे Windows है, Windows M अगर आप प्रेस करते हो, तो minimize हो जाता है, देखिए, Windows M अगर आप प्रेस करते हो, तो कोई भी software को minimize कर सकते है, लेकिन minimize के बाद इसे maximize करने के लिए, आप mouse का इस्तमाल करना पड़ेगा, यापे, लेकिन अगर आप keyboard से Windows D प्रेस करते हो, और दुबारा Windows D प्रेस करते हो, तो minimize maximize दोनों भी होता है, Windows D, तो Windows के ऐसे धेर सारी combination है, और इसके आपर आप एक वीडियो बनाया है, जो कि मैं आपको description में दे रहा हूँ, Windows की combination का एक वीडियो, Windows की क्या-क्या combination जो आपको पता होनी चीज, shortcut की का एक अलग आपको इस तरह से, ओके, चुलो ठीक है, Windows के बाद Alt की आती है, और Alt के भी बहुत सारी combination होते है, Alt Tap 4 मतलब exit, और उसके बाद Alt के साथ मैंने और भी combinations पहले भी आपको बताया, Alt Tap करो, तो उसका क्या अलग सा combination होगा, वो हमने देख लिया है, तो यह keyboard की ओपर दोनों तरफ य A to Z हम Keys सीखने वाले, अब Numeric Keys में सबसे पहले हम जान लेते हैं, यहाँ पर आपको Num Lock दिया है, जो की Number आप टाइप नहीं करना चाहते है, तो Num Lock बंद करो, और अगर आप Number Lock बंद करते हैं, तो आपका जो cursor है, Excel के अंदर अगर आप कोई Number टाइप करने जाओगे, तो cursor Down, यह दिखे, टू टाइप करती ही, अगर मैं Num Lock बंद करता हूँ, मतलब Number Keypad यूज नहीं करना है, इसलिए Num Lock बंद किया, मैंने ये बटन से बंद किया, Number Lock की लाइट बंद होगी, अब मैं 2 प्रेस करोंगा तो Down होगा, 8 प्रेस करोंगा तो cursor आप हो जाएगा, 6 प्रेस करो अगर मैं Num Lock की को यूज कर सकते हैं, अगर मैं Num Lock यूज करता हूँ, तो यहाँ पर मुझे सबस्ट ट्वेंटी डिवाइड वाइफाइव, Excel में मैं इस्तमाल कर सकता हूँ, डिवाइड डिवाइडेशन के लिए, मल्टिपिकेशन के लिए मैं ऐस्ट्रिक यूज कर सकता तो यह आपको पता चला, और Num Lock का एक interesting combination में आपको बताना चाहूँगा, जो कि आपको जरूर जानना चाहिए, पता होना चाहिए, अगर आपने File Explorer उपन किया, Windows E यहाँ पर, और मैंने एच ड्राइओ, कोई भी ड्राइओ एक सेलेक किया, और इसके अंदर की जितनी भी सब सब फोल्डर से मैं एक साथ देखना चाहता हूँ, सब फोल्डर स, सारे के सारे, तो मैं Num Lock प्रेस करूँगा, और जो Num Lock प्रेस करने के बाद ध्यान से देखिए, Num Lock प्रेस करके, Num Lock के साथ, मैं multiplication वाला sign asterisk जिसे बोलते है, वो प्रेस करूँगा, तो यहाँ पर देखिए, सब फोल्डर सारे के सारे ओपन हो रहे है, तो मैं इसे बंद कर देता हूँ, यह बहुत टाइम लगाएगा, क्योंकि मेरे बहुत सारे फोल्डर है उसमें, तो सब फोल्डर एक साथ ओपन करने के लिए आप उसका इस्तमाल कर सकते है, यह एक इंटरेशनिंग चॉटकट की लेंगे alphabetic keys, alphanumeric keys आपके keyboard के उपर यहाँ पर दिखाई दे रहे है, तो सबसे पहले alphanumeric keys में आपको tilt sign दिखाई दे रहा है, जो कि आप इस्तमाल कर सकते है, Excel के अंदर general format लाने के लिए, मतलब यहाँ पर एक नंबर है, और मैंने नंबर इस तरह से एक मिनिट, यह मैं इसका इस्तमाल दिखाना चाहूँगा, ज्यादतर यहाँ पर Excel में इसका combination में इस्तमाल होगा, यहाँ पर जो number में टाइप किया है, उसको मैंने फिलाल number format में लिया, यहाँ पर देखिए, number format में यह number है, उपर number है, इसको मैं general में दुबारा convert करना चाहता हूँ, तो मैं control, shift और exclamatory वाला जो sign है न हमारा, वो अला यूज करेंगे, हम alpha numeric keys का इस्तमाल देख रहे है, control, shift और exclamatory sign, right, यहाँ पर आएगा number format, याद रखिए, अगर यह exclamatory sign आपको अगर directly type करने है, तो आप keyboard के पर shift और exclamatory इस तरह से लिख होगे, shift प्रेस करके आप exclamatory sign, क्योंकि अगर आप ड्रेक प्रेस करोंगे तो आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर मैंने क्या किया, number format में इसे convert कर दिया, control, shift और exclamatory से, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वही इसे number format में नहीं, मैं इसको time format में देखना चाहता हूँ, तो control, shift, add the rate, यह time format में आ गया, यहाँ यहाँ पर time format यहाँ पर time में दिख रहा है, आपको बताने की जरुरत नहीं, वहाँ पर time format आ गया, date format में चाहिए, control, shift, hash, जो हमारा, alpernumeric keys, जो है, एक के बादे, वह में प्रेस करो, control, shift, dollar, अगर में प्रेस करता हूँ, तो यहाँ पर dollar में आ जाएगा, control, shift, percentage, अगर में hash, dollar, percentage, यह प्रेस कर सकते है, अब में next shortcut की यहाँ पर प्रेस करो, control, shift, exponentiation, यह shortcut की, यहाँ पर में प्रेस करो, यहाँ पर में प्रेस करो, यानि की control, shift, 6 वाला जो दिख रहा है, sign, exponentiation का sign है, और यह थोड़ा सा बोलने के लिए difficult है, but you can try it, control, shift, 6 प्रेस करती ही, यहाँ पर, control, shift के साथ, okay, उसके बाद यहाँ पर end sign दिया गया है, यह shift और end प्रेस कर सकती है, यहाँ पर control, shift, और end का कोई यहाँ पर shortcut की नहीं बनता है, end के साथ, basically मैंने चेक किया, बद कोई shortcut की नहीं बनता है, but end का इस्तमाल यहाँ पर देर सारी जगा पर होता है, अगर आपको जोइन करना है, तो आप इसका यहाँ पर इस्तमाल कर सकते है, जैसे मुझे यहाँ पर लिखना है rupees, तो मैं inverted को में rupees लिखूंगा excel के अंदर, और फिर end करके मैं यहाँ पर इस तरह से value जोइन कर दूँगा, तो आप यहाँ पर देख सकते है, इसका result क्या रहा है, rupees 500, right, इस कभी इस्तमाल भी नहीं किया है, अगर आपको पता है, control के साथ, shift के साथ, इसका कोई combination कोई software में होता है, तो आप जरूर उजे बताईए, right, उसके बाद आता है next control shift, asterisk, उसका भी यहाँ पर कोई shortcut की नहीं बना है, asterisk यह shortcut keys मैंने पहले भी बताए, number और asterisk आप अगर आ combination यहाँ पर नहीं बनता है, याद रखिए दूस्तों, उसके बाद आता है, यहाँ पर control और open bracket, जिससे की हम rows को hide करेंगे, open bracket यहाँ पर जो दिख रहा है, इससे में control के साथ, प्रेस करूंगा, तो वो row hide हो जाएगा, इदि की 28 number row hide हो गया, right, याद रखिए, simple है, यहाँ प तो control open bracket में रख देता हूँ, यहाँ पर प्रेस कर देता हूँ, तो यह rows को hide कर देता है, अच्छा मिज़रो रोड को unhide करना है, तो control shift open bracket में दब आँगा, control open bracket hide rows, control shift open bracket show rows, यह shortcut क्या प यहाँ पर इस्तमाल कर सकते, open bracket, control shift के साथ और control के साथ इस्तमाल होता है, याद control के साथ करेंगे, तो hide होगा, control shift के साथ करेंगे, तो show हो जाएगा, अच्छा control close bracket में प्रेस करता हूँ, तो column hide हो जाता है, e column hide हो गया, e column यहाँ यहाँ पर गाइब, hide हो गया, लेकिन यहाँ पर मुझे फिसे show करना है, तो control z button press करना पड़ता है, undo, यहाँ पर show करने के लि right, hide columns हमने देखा, control close bracket, close bracket जो कि यहाँ पर alpha-numeric keys में आपको दिखाया देता है, right, उसके बाद, next shortcut की है, control minus, जो कि यहाँ पर रोज है, मुझे डिलीट करना है, suppose मुझे यहाँ पर यह सारे के सारे रोज डिलीट कर देने है, तो मुझे से select क्या control minus, पूरे के पूरे रोज अगर मुझे डिलीट करने है, तो मैं column select कर लूँगा, और control minus, इस तरह से, मुझे यहाँ पर column add करना है, control plus, control plus, right, keyboard पर प्लस आप प्रेस कर सकती है, control shift plus, यह वाला जो numeric keys है, control shift के साथ दबाना पड़ेगा, याद रखिए, control minus, direct press करने है, control shift plus करना पड़ेगा, क्योंकि आपको alpha numeric keys में बताया है, वो वाला यूज़ करने है, तो आपको alpha numeric keys में control shift और plus, इस तरह से होगा, नया column add करने के लिए, और अगर मैं control shift plus नहीं प्रेस करो, मैं प्रेस करो, alt is equal to, मतलब वही की, लेकिन alt के साथ, alt is equal to, अभी मैं बोलूँगा इसे, क्योंकि मैंने shift नहीं का formula, alt is equal to, automatic sum लेने के लिए, यहाँ पर alt is equal to, ड्रेक लिए, वो sum का formula था, enter बटम प्रेस की, यह काम हो जाएगा, तो हमने जान लिया, plus, minus, कैसे use करना है, definitely हमने देख लिया है, यह alpha numeric keys, लेकिन इसे के साथ, नीचे आपको कुछ bracket भी मिलते है, उनके बारे में भी हमें जा font size कम करना चाहता हूँ, तो मैं shortcut की use कर सकता हूँ, control open square bracket, font size कम होगी, decrease font, और increase करना है, control close square bracket, increase, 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 control open square bracket, square bracket, इसलिए क्योंकि curly braces हम shift button press करके लेंगे, जभी आपको press करना है, तो shift button press करके curly braces आएगा, लेकिन control के साथ, प्रेस कर रहा हूँ है, तो यह पे control open square bracket सी ही है, open square bracket, close square bracket, open सी यह चोटा होते जाएगा, decrease font और close सी बढ़ते जाएगा, so open और close दोनों भी square bracket के बारे मैं हमने जान लिया, उसके बाद यहाँ पे आगे जो shortcut की उसी के बाजू में है, वो है back slash की shortcut की और pipe की shortcut की, pipe हम shift button press करके देंगे, और back slash direct type होगा, without shift, back slash ज्यादा तर कोई folder आप network में रखे है, तो उसको access करने के लिए हम use करते है, जैसे यहाँ पे मैं network में folder रख चुका हो, तो run command में मैं यहाँ पे back slash दे दूँगा दो बार, और फिर folder का, या फिर जो network computer उसका नाम लिखोंगा, तो यह उस computer का folder access कर लेगा, network में से, तो यह उस time पे use होता है, बह अगर आप control colon, या semi colon का इस्तमाल जानना चाहते हो, तो आप excel में आईए, और यहाँ पे अगर आप control colon type करते हो, तो date आता है, याद रखिए, control colon, data, control shift colon करोगे, तो time आएगा, current time, current time, अभी मैं record कर रहा हू, control shift colon में type करो, यह देखिए, current timing आ रहा है, जो system का time है, यहाँ पे जो date है, recording की वो आजाएगी, control shift और यह वाला बटन, फिर से colon में दबाऊगा, control shift और colon बोला जाएगा, और control semicolon यहाँ पे बोला जाएगा, इस तरह से, याद रखिए, control shift और colon, इसे बोला जाथा है, insert current time, control colon, या control semicolon, हम बोल सकते इसको, control semicolon, insert date, याद रखिए, control के साथ वह को inverted commas देती है, Excel में आप inverted commas यूज़ कर सकते है, अलगले formula में, या फिर अगर आप Excel में, ये single inverted type करते है, मतलब shift नहीं प्रेस करते, डारिकल अपने टाइप किया, तो कोई भी number को, आप इसे text format में convert कर सकते है, ये देखिए, कोई भी number को आप यहाँ पर text format में convert करने के लि लेकिन इसका यहाँ पे इस्तमाल कर सकते है, Excel में, अलगलग formula में, और word में तो पता है, आपको inverted comma, कोई चीज inverted comma में लिखने के लिए आप इस्तमाल कर सकते है, उसके बाद आता है next, control shift greater than and less than, जो कि आपको keyboard के ओपर दिखाए दे रहा है, अब मैं word के अंदर इसका इस्तमा less than size कम होती जाएगी, और इसका इस्तमाल आप Excel वगरा में यूज कर सकते है, अलगलग formula में, greater than value दिखाने के लिए less than value, दिखाने के लिए Excel में जाता है, इसका यूज होता है, mathematics sign symbol बोल सकते है, उसके बाद आता है forward slash, normally हम इसे slash भी बोलते है, और question mark, वो तो आपको बताने क इसका कोई shortcut key तो नहीं बनेगा, लेकिन question mark और forward slash symbol लेने के लिए इसका इस्तमाल होता है, तो हमने लगबग अब जितनी भी keys होती है, keyboard के पर वो देख लिए, बस A to Z, ये keys तो आपको बताने की जूरूत नहीं, ABCD हम टाइप करते हैं, लेकिन इनका combination में जूरूत बताना च typing के लिए हम करते हैं daily, लेकिन control A का इस्तमाल word के अंदर होता है, select all के लिए, word के अंदर ही नहीं, आप Excel के अंदर, powerpoint के अंदर, कई पे भी आप, windows explorer पे भी हो, यहाँ पे हो, desktop पे हो, control A बटन प्रेस को, पूरे पूरे फाइल्स एक साथ select हो कि आप delete कर सकते हैं, जो भी करन प्रेस करता हो, bold हो जाएगा, right, bold, मतलब थोड़ा सा हट्टाकटा होता है, जाड़ा हो जाता है, दिखाए देरे आपको, तो यह सारा के सारा bold नहीं करना है, suppose आपको कोई word पे highlight करना है, लोगों को दिखाना है, इस word पे थोड़ा सा ध्यान लेकियान है उनका, तो आप इस करोगे, velocity वाला V, control V, control V, paste, control C, याद रखे, control C, copy, मैं keyboard पे control C प्रेस करूँगा, copy होगा, control V जब प्रेस करूँगा, तो ही यह पेस्ट होगा, यानि उसका repeated copy आएगा, जो आपने copy किया होगा, टेक्स्ट है, वो जाता कहाँ पे फिर, control C करने के बाद, वो आता है, clipboard के अं copy करता हूँ, यह देखिए, copy करने के बाद, clipboard में आ जाता है, जितनी भी text copy से लेकर होगे, control C से clipboard में आ जाता है, right, so control C copy होता है, control V से paste होता है, control D से क्या होगा, control D से duplicate होगा, लेकिन एक मिनिट रुको, अगर आप word में directly control D प्रेस करते हो, तो यह phone dialogue box लेगा, यह duplicate नहीं क को आप select करके control D buttons, चीज़ डूबलिकेट करने के लिए इसका इस्तमाल करते है, even powerpoint में, powerpoint मेरा open ही है, तो इस last slide को select करके, наж कर डूबलिकेट करता हो, यह पे आपको duplicate Speech, use slide Barn, तो PowerPand me slide duplicate करने के लिए या फिर images या फिर chart जिसको duplicate करना है ctrl D excel में Ctrl D का का अच्छा इस्तुमाल होता है यहाँ पर content है यह suppose example ले यहाँ पर content लिखा गया है और इसी content को मुझे repeat करना है Ctrl D क्या बात है रइट आ गया आप formula भी रिपीट कर सकते सपोज आपके पास कोई फॉर्मॉला या पर टाइप किया हुआ है आपने सपोज दिस सेल कुछ भी कर लिया ऐसा आपने फॉर्मॉला कर लिया और यहां से लेकर यह जो फॉर्मॉला दिया है न उपर का वही नीचाना चाहिए कंट्रोल डी यह देखें य हुआ हुआ है एक्साना फॉर्मॉला यह फॉर्मॉला फॉर्मॉला कंट्रोल डी से आज आता है सो कंट्रोल डी आपको पता चला चलाई экसल में क्या होता है फिल nä Simpson का ये वीडियो मेंने बनाया अलग-अलग फ्लैश फील से एक मैजिक मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि एकसल में यहां पे आपने एक टेक्स्ट लिखा है जो कि यहां पे सपोज नाम ही लिख देता हूं मैं और मैंने नाम लिखा है सतीज डवड़े लेकिन स्मॉल में लिख दिय और बस Ctrl E बटन दबा दो क्या बात है क्या बात है क्या बात है आपको यह प्रॉपर केस में चाहिए आप इस तरह से स्मॉल में प्रॉपर केस मतलब S कैपिटल लिखना है आपको और D कैपिटल लिखना है तो इस तरह से प्रॉपरली लिखो आप उसे Ctrl E बटन जैसे आप ल बहुत सारी चीज़े होती है, Ctrl E से, यह फ्लैश फिल होता है, Excel में, और Word में होता है, Ctrl E से, Center Alignment, यानि कि यहाँ पर मैंने लिख दिया, एक Chapter, और मैं इसे लेना चाहता हूँ, Center में, तो इसे Select करूँगा, Select करो पहले इसे, ऐसे, Ctrl E, Center Alignment, Right, Ctrl E तो हमने जान लिया, अब Ctrl F के ब बहुत बड़ा paragraph है, और मुझे किसी का नाम दूनना है, कुछ भी दूनना है, तो मैं Ctrl E button दबाऊंगा, यहां पर बोल रहा है कि क्या दूनना चाहते है, मैं दूनना चाहता हूँ, यहां पर Smart Word कहा है, तो यहां पर देख सकते है, Smart Word आ चुका है, कहां पर है, Right, और मैं रिप्लेस करना है, तो आप Ctrl H दबा सकते है, जैसे यहां पर सपोज बहुत बार लिखा गया है, मैं कोई भी नाम लिख देता हूँ, सपोज अनिल is good boy, ऐसा में एक sentence लिख देता हूँ, और मुझे इसमें जितनी भी अनिल लिखा है, उसको सब जगा पर अनिल को चेंज करन करना है, आनिल is good boy, मैंने लिखा है, आनिल को चेंज करके सूनी लिख देना है, कुछ भी लिखना है, तो मैं Ctrl H प्रेस करूंगा, Ctrl H रिप्लेस, याद रखिए, मैं Find के साथ रिप्लेस तुरंद बता रहा हूँ, क्योंकि एप के बाद G आता है बीच में, G में बाद में बत यहाँ पर जो good लिखा है, उसको मैंने कर दिया bad, right, और replace all कर दिया, यहाँ पर देखिए, good की जगा bad, replace, all done we made for replacement, एक साथ सारी word bad होगे, मतलब good के bad होगे, और boy की जगा, अगर आप girl लिखना जाते, तो find out में आप boy लिखोगे, और replace with में आप girl लिखोगे, और replace all बजन पर click करोगे, और magic देखोगे, भाई, अनिल is bad girl, मैंने कह रहाँ, computer कह रहाँ, अगर अनिल किसी का नाम है, तो sorry वही या, okay, तो यहाँ पर यह जो है, अमिर खान ने 3D8 में यूज किया, यह trick अगर आपने वो movie ध्यान से देखा है, तो उस time पर pause करो, जहाँ पर अमिर खान भी यह मैं आपको बता रहा हूँ, control H आप भी इस्तमाल कर सकते हैं, आप बहुत सरी जगप इसका इस्तमाल करते हैं, जैसे आप पुरान agreement बदलना चाहते हैं, वहाँ पर year बदलना चाहते हैं, उसमें जितने भी year डिया है, 2021 है, तो 2000 उसको 22 करना चाहते है, तो आप definitely कर सकते है control H यह एक shortcut की से जिससे बहुत बड़ा time आपका say होता है, right, you don't have to find that word की कहां कहां लिखा है, वो find भी करेगा, replace भी कर लेगा, so control F find, control H, replace, control H, replace, control H, replace, अभी control G के बारे में जानते है, control G, go to, और F5 से भी go to होता है, यह मैंने आपको बता है, F5 अगर आप प्रेस करते हो, त गूटू, Excel में भी go to होता है, word में भी go to होता है, powerpoint में भी go to होता है, go to go to go to, जहाँ पर जाना जाओ, okay, उसके बाद आता है, control I, इसको आप italic करना चाहते है, control I, word को थोड़ा सा tilt कर रहा है, italic, right, control I, control I, control I, control I, italic word के अंदर, control J, justify alignment, यानि यह आप पे paragraph अगर आप force आप लिखके, left side में भी देख ja, control J, right side में भी देखिए, left side में भी देखिए, left side में भी देखिए, left में पहले से रहा था, right में भी align हो गया, control J justify alignment, press कगके देखिएगा, मैं चाहता हूँ कि भई सबोस एकसल में हम आते हैं यहाँ पर मैं चाहता हूँ कोई फाइल में लिंक करूँ कोई वेबसाइट में लिंक करूँ तो यहाँ पर मैं जैसे क्लिक करूँ वो फाइल पर मैं चला जाओ मेरी important फाइल है उस पर मैं चला जाओ अब मैं इसके उपर क्लिक करूँगा, हाइपर लिंक हो गया है, यह देखिए, HTML फॉर्म से आपर उपन हो गया, राइट, तो यह आपको डेफिनिटल समझाओगा, कंट्रोल के, कंट्रोल के मतलब हाइपर लिंक देना, वर्ड में भी कर सकते, पार उसके लिए practice preparation उसके बाद वर्ड के अंदर, अगर, आपने किसी टेक्स को सेंथर में लेए चुकी यह आपके एए, इसे left में लेना है, ctrl il, cnrl e, ctrl e, cntr, ctrl ill, left, अब रहे गया control R वो है right, right में लेना है तो control R, control L, left control E, center याद रखिए alignment के लिए control L, control E, control R, control J, alignment के लिए यूज़ होते हैं और यह चारों भी मैंने बता दे एक साथ, control M के बारे में जान लेते हैं अगर इस paragraph को मुझे थोड़ा सा आगे लेना है, indent लेना है इसका, indent बढ़ाना है तो control M, select करो, control M, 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 indent यहाँ पर website में मुझे कुछ image रखनी है, या प्रिंट के बाद यहाँ पर कुछ काम करना है तो मैंने control M करके indent बढ़ा दिया, control shift M से indent decrease होगा जिस paragraph को अपने select किया, उसका indent increase होगा, उपर आप scale में देख सकते है indent यहाँ पर बढ़ रहा है, यह indent होता है और अगर आप control shift M पर इसको तो यह पीछे चला जाता है अब दिखिए, यह indent क्या होता है, या फिर यह सारी चीजे जो होती है, Microsoft Word में scale setup कैसे करते है, page layout setup, printing, later कैसे लिखते है, professionally, latest and mailing क्या होता है अगर यह सारी चीजे आपको जाननी है, तो मैंने professionally already course design किया, Microsoft Word का या फिर Excel को भी detail में सीखना जाते है, तो उसका भी professional course है इन सभी चीजों का मेरा course ready है, ISO Certificate के साथ, सारे courses यहां पे मेरे platform पी आपको मिलेंगे, description में link मैंने platform की दे दी, आप जाकर check कर लेना, अगर आप interested ISO Certificate, अगर आपको लगता है कि यार, सतीसर जो पढ़ा रहे, वो आपको समझ में आ रहा है, सतीसर रहने में, तो आपको मेरी teaching style पसंद है, आपको जो भी में पढ़ा रहा हो समझ में आ रहा है, आपको interest create हो रहा है कुछ नया सीखने में online, तो भई interest को तुरंत यह कर लो, convert कर लो, engage कर लो अपने आपको, in courses में, जाके enroll कर लो, बहुत ही कम फीज में, आपे courses available है, घर बैटे-बैटे, online courses, आप सीख सकते है, and we are providing WhatsApp support, कि आपको कोई doubt है, इस courses को खरीदने से related, तो you can call us, you can WhatsApp us, तो फिलाल तो आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको बताया, expert बनना है, तो वो करो, जो करना चाहिए, यहाँ पर next shortcut की की तरफ हम बढ़ेंगे, वो है control and new document, बहुत simple है, control and new document, right, इसे close करना है, मुझे इस फाइल को control W close हो जाता है, आगे भी बता दूँगा, control and new document, control O open file, आपने जो पहले फाइल बनाई थी, recent files में से open करनी, या फिर browse में जाकर आप open कर सकते, control O से open होता है, control F12 से भी open होता है, यह मैंने आपको बताया था, control O open, control P print करना है, फाइल को तो यह print control shift Q, यह एक shortcut की है, जिससे आप क्या कर सकते, इस paragraph को symbol में convert कर सकते, मतलब control Q का shortcut की है, क्यों नहीं है, I don't know, I mean to say, but control shift Q है, that is, I know, तो यह आपे मैं आपको बताना चाहूंगा, control shift Q प्रेस करके, यह पूरा का पूरा है, symbol में convert हो जाता है, यह देखिए, symbol में, अब इसका ज् use नहीं है, but control shift Q, एक shortcut की है, आप control Q की क्यों नहीं है, वो आप पता कर लो, और मिली तो आप मुझे, description में, नहीं, comment में लिख दो, okay, so comment में, वो shortcut की लिख देना, मिली तो, control R, आगे जो है, PQR, control R, right element, यह मैंने पहले ही बता था, control S, save, file को save करना है, control S, right, is file को save करना है, save क और save button क्लिक करते है, यह file अब save कर सकते है, यह basically आपको एक dialogue box में नाम भी पूछा जाएगा, सब कुछ है, अब यह मेरा directly online connected है, इसलिए, यह आपे मुझे, इस तरह का dialogue बता रहा है, लेकिन आपके computer में control S, प्रेस करने के बाद कुछ इस तरह से dialogue box आ जाएगा, मेरा actually, directly यह save हो रहा है, मेरे account पे Microsoft पे, लेकिन आप control S, प्रेस करती है, आपके पास इस तरह से dialogue box आता है, कुछ वर्जिन में अलगाता है, जब आपकर login रहेगा, तो, so control S, save दिया, आमने, उसके बाद control T, आता है, control T, वर्ड में तो बहुत कम यूज रहा है, control T, अगर में यहापे प् आता है, control T, यह table में convert हो रहा है, और इसके बहुत सारे इस्तमाल होते है, table से data automatic calculate होता है, automatic formula apply होता है, बहुत सारे चीज़े होती है, query भी बनाए जाती टेबल से, जो कि मेरे Excel course में, मैंने detail में explain की है, so control T, insert table in Excel, format आता है na, ready-made formatted table मिल जाता है, control T, range select करके, उसके बाद, कु you will be definitely smart, और आप बहुत smart बन चुके अभी keyboard में, क्योंकि आपने इतना बड़ा वीडियो देख लिया, आर मानना पड़ेगा, आर online भी आपने इतना बड़ा वीडियो देख लिया, क्योंकि लोग movie देखने के लिए 3-3 गंटा वेश करते है, ऐसे लोग है, लेकिन आप उन मे अन्डरलाइन तो दे दीजिए, अगर आप नहीं लाइन मारना चाहते है, लाइन मारने से मेरा मतलब है, अन्डरलाइन वाली बात करो, लाइन मारने का गलत मिनिंग मतले ना, हिंदे में बहुत सरे मिनिंग होते हैं, ओके तो यहापे लाइन मारो, I mean to say, लाइन ड्रॉ करो अगर आप दुबारा पेस्ट करना चाहते है नीचे कौपी किया हुआ तो पेस्ट कंट्रोल भी पेस्ट समझा आपको उसके बाद आता है कंट्रोल डबलू प्रेस करता हूँ यह डॉक्यमेंट क्लोज डू यूँ वन्टू से विट इसमें कोई इतनी इंपोर्टन बात नही कि मैं आने लिए इस बैड गल वाली इंपोर्टन बात नहीं है मैं इसे क्लोज करना चाहता हूँ सो कंट्रोल डबलू क्लोज के लिए पूछा जाएगा आपको और सेव करना है तो सेव कर सकते हैं यहां पे उसके बाद मैंने अगेन पैरिगरफ ले लिया और यहां पे यह लेकिन डिलीट नहीं किये नीचे कंट्रोल भी किजी इक जगह से कट होते हैं दूसरी जगह पे पेस्ट होते हैं यह एकजामपल ले लो गो ऐसे कि अगर आपके पास मैगजिन है और उसका कोई पोटो आपको अ अच्छा लगा तो आपने उसे कईची से कट कर लिया तो मै इने Xerox बना लिया copy paste, so यहाँ पे cut paste और copy paste definitely समझाओगा, cut करने बाद paste करना जरूरी है, copy करने बाद भी paste करना जरूरी है, तभी तो उसका result पता चलेगा, और final दो shortker की की तरह बढ़ेंगे, जो कि सब की फेवराइट होती है, क्योंकि life में अपनी गलतिया माप नहीं होती है लेकिन computer में अपनी गलतिया माप होती है, इसलिए life में गलतिया कम करो, या करो ही मत यार, सोच समझ के करो, जो भी करना है, तो life में undo नहीं होता है, life में, कोई भी, undo यानि कि क्या होता है, एक step back, अगर अपनी computer में गलती से data डिलीट कर दिया, और आप कोई data बहुत ही important था, आप control-z बटन प्रेस करो, आज जाएगा, क्योंकि यहाँ पर word में, excel में, powerpoint में, सब जगा पर control-z, यानि के undo, right, one step backward, undo, आप जितना भी देखिए, मैंने suppose यहाँ पर bold किया, italic के underline किया, यह सारा format मैंने किया, अब मुझे undo करना है, control-z, z, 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 सारी चीज़े undo हो रह control-y, okay, control-y, यानि कि जो अपनी चीज़े undo की थी, उसे दुबारा, one step forward, control-y प्रेस करके आप ले सकते, so control-z and control-y, favorite keys, सब की, सब जो भी computer में काम करते, क्योंकि उन्हें, अपनी गलतियों को map करने का chance मिलते है, बतला, undo कर सकते है, अपनी जो भी गलती हो गई उसे, chapter 3 के बा scanner, scanner क्या होता है, कि scanner के जरी हम images scan कर सकते, लेकिन scanner यहाँ पर जो देख रहा है, इसे flatbed scanner कहते, scanner का एक ही type नहीं है, यह scanner का पहला type मैंने आपको बता है, flatbed scanner जहाँ पर फॉम, images, photos जो होते है, वो scan कर सकते है, दूसरा scanner, barcode scanner, यह तो आपने देखा होगा, अलग-अलग medicals में भी होता है, shopping center में भी होता है, barcode scan करने के लिए, product की उपर कर, right, और यहाँ पर MICR scanner, magnetic ink character recognition scanner, scanner इसे बुला जाता है, याद रखिए, यह checks, bank में check read करने के लिए होता है, right, और उसके बाद OMR scanner आता है, OMR या अप्टिकल mark recognition, यह जो OMR sheets रहती ही न, अगर आपने scholarship की exam दी है, तो आपको पता रहेगा, वहाँ पे answer sheet को check करने के लिए होता है, next scanner है OCR scanner, optical character recognition, यह कोई particular आपके पास, suppose, notes पड़े है, तो उसे read करने के लिए, उसके उपर का text read करने के लिए, वो use किया जाता है, तो यहाँ पे इस तरह के scanner available है, यह input devices में पूरे आते है, यह Canon का है multifunctional devices, मे scanning होता है, print out होता है, यह multifunctional है, black and white print होता है, color print होता है, यह मेरे पास और printer है, इसके बारे मैं आपको बताने हो, basically, इसमें scanner का function मैं आपको बताने हो, तो यह scanner यहाँ पे आपको दिखाए दे रहा है, यह flatbed scanner है, scanner के अलबर टाइप होते हैं, मैंने इंट्रो में बताया था MICR scanner, OCR scanner, barcode scanner, यह मैंने आपको शाटी में बता दिया है, अब इसमें मुझे कोई certificate वगरा scan करना है, यह certificate है, या कोई भी आपको scan करना है, तो यह flatbed है, कोई notes वगरा भी आप scan कर सकते हैं, तो इस तरह से मैं इसे में रखंगा, यह properly ऐसा रख दे रहा है, जा तर इसमें A4 size का scan होता है, A4 liter size scan होते हैं, तो मैंने इसमें रख दिया, ओके यह हो गया, अब उसके बद करना किया है, मुझे इसके connection लगाने हैं, और जो की printer को जैसे connection लगाने हैं, वैसे ही लगाने है, जैसे मैंने HP के लगा थे, वैसे यहां पर एक pin लग रही है, यह USB लगीगी, और यहां पर पावर पिन लगेगी, जो कि यहां पर पावर लगया गया, तो यह दो पिन मैंने लगा दिये, जैसे हमने HP के printer में लगा थे, दो ही pin यहां पर भी लगेगी, Canon के printer में, और यह जो Canon को version है, E410S series, और description में लिंक दिया, अगर आप इसे खरीदना चाहते है, multifunctional ले यहां पर यहां पर देख सकते हैं, अभी मैं आपको इसका driver install करके दिखाता हूँ, तो यहां पर मैंने download folder में इसका download driver करके रखा है, और मैं इसके डबल क्लिक करूँगा, इसे run करूँगा, यह driver ज़रूरी है, अगर आप driver install करते है, start setup button पर आप क्लिक करना है, यह driver install करते ही यह आप scan कर पाऊगे, मैं आपको scan करके दिखा रहो practically, यह scan कैसे होगा, मैं इसे close कर देता हूँ, यह driver install हो रहा है, इस वीडियो को थोड़ा सा fast forward कर देता हूँ, तो यहां पर देख सकते हैं, आप फाइनली installation complete successfully, exit button पे click करो, installation हो गया है, तो आप मुझे scan करना है, जो मैंने certificate रखा है, यह जो भी चीज़ रखी है, scanner के पर वो मुझे scan करने, तो मैं यहां पर scan बटन लिखूंगा, और यहां पर देख सकते है, आई जिस स्कैन इटिलिटी आ जाती है, आई जिस स्कैन इटिलिटी यहां पर आने के बाद, आपको यहां पर canon e410 series दिखाई दे रहा है आपको फोटो स्कैन करना है, डॉक्यमेंट करना है, आपको क्या करना है, मुझे यह document में convert करना है, फोटो में convert करना है, फिलाल मैं इसे document consider कर रहा हूं, scanner is warming up, do not open, document cover, मतलब आपने जो scanner का cover रखा है, उपर वो उपर नहीं करना है, यहां पर scan उपर देखिए, प्रोसेस भी scanning, अगर और भी scan करना है, तो आप scan कर सकते, वहाँ पर scan आपने रखा है, वह अटा दूसरा रखो, दूसरा मतलब certificate रखो, और scan बटम पर क्लिक और नहीं करना है, अभी और कुछ scan तो exit कीजिए, आपको document दिखाए देगा, यहां पर दिखे, एक image PDF format में आ चुका है, मैं ऐस आपको यहां पर दिखाए दे रही है, तो यह पुरा पुरा scan हो चुका है, scan कैसे करना है, मैंने आपको बताया, अभी scan कोई भी कर सकता है, चाप्टर 4 में हमने scanner के बारे में चान लिया, अब चाप्टर 5 की बारी है, और यहां पर हम देखने वाले printer के बारे में detail information, print कैसे क dot matrix है, क्योंकि यहां पर जब यह print करता है, तो paper की उपर dot के format में image तयार होती है, और यह print करते समय, irritating noise create करता है, आपने इसे railway counter पे देखा होगा, या bank में भी देखा होगा, चेक printing के लिए इसे इसे इस्तमाल किया जाता है, और यह आवाज करता है, irritating noise, तो इसका नाम है dot matrix printer याद रखना है, यह तोड़ा सा पुराना हो गया है, आज कल कुछ नए printer आने लगे, जैसे कि आप laser technology प्रिंटर देख चुके होंगे, यह laser printer होता है, laser technology से print करता है, इसमें laser technology यूज की जाती है, printing के time पे, उसके बाद आगे एक और टाइप मैं बता रहा हूँ, उसका नाम ह इंक जेट प्रिंटर, इंक जेट प्रिंटर में इंक स्प्रेड होती है, पेपर की उपर, प्रिंटिंग के time पे, यहाँ पे cartridge इस्तमाल किया जाते है, और एक प्रिंटर जो की यह common है, आपने देखा होगा, billing counter पे, hotels में जो billing counter होता है, या फिर mall में देखो आप, तो वहाँ पे भी billing counter पे यह printer available रहता है, इसे thermal printer कहा जाता है, quick printing के लिए, small quickly bill print करना है, तो आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते है, और इसमें heat sensitive paper इस्तमाल किया जाता है, दोस्तों, तो यह printer के अलग-अलग types होते है, जो मुझे लगा कि आपको पता होने चाहिए, इसलिए मैंने बता द इसलिए में या पे आप देख पार हो, HP laser jet 1020+, HP का इंटर मैंने खरीदाया लग-बक्तीन मैंने पहले और मैंने इसे यूज़ भी किया है, तो मैं इसका थोड़ा सा review भी आपको दूँगा, यह कैसे चलता है, या कैसे इसका cartridge काम करता है, यह single function monochrome laser print रेजी हाँ, इसमें ख इसा HP का कहना है, मैंने एकसाद निकाल के नहीं देखे, क्योंकि इतना काम तो मैं मेरे पास नहीं आया था कि एक सत मैं 14 पेज़ा स्व निकाल हूं, लेकिन एक पेज मैंने प्रिंट निकाल के देखा और वो काफी फास्ट भी निकलता है, जैन नोटिस किया कि यह काफी आपने पड़ेगा anoda आप को इसका जो cartridge वो भी अलग सा मिलेगा मैं आपको दिखा था मैं कार्ट्रिज काँ पे इसका लगाया एंस्ट्रॉल किया है य है यह ऺाट्रिज का यजो आपको दिखे हैं 되면 named ड्रैक कर तोपी नीचे यहां से ऐसा खीचने बस इसे निकालते समय ध्यान रखे कि इसके नीचे एक इंक ड्रम रहता यह जो ड्रम दिख रहा है नहीं आपे यह ड्रम को विल्कुल आपको हाथ नहीं लगाने अभी तो नहीं कवर वगेरा सब दिया है पूरा मतलब दूसरे क इस इंक वाले ड्रम को रइट आप जब यह से खोलो गे इसको यह पर में पैक रहता है इसे निकाल कर आपको इसे इस तरह से लगा देना बस यह ड्रम नीचे की तरफ रहेगा यह हैंडल उपर की तरफ रहे का पकड़ने के लिए और आपको इसको प्रिंटर के अंदर इसे बस इस तरह से लगा देना है प्रॉपर ली नीचे तक और फिस धकन को यानि इस ट्रे को बंद कर देना है ओके और यह तो मैंने ऐसे ओपन रखाएं यहां पे आपको पेजस इंपूट करने का ट्रे है जो की लगबग 150 शीट साप यहां पे इंपूट कर सकते या प्याप पर ग्लास भी आता है लेकिन मैंने वह घटा दिया है और यह एसाई पेजस यहां पर रख दी है फिलाल यहां पर 150 पेजस आप इंपूट कर सकते हैं और यहां पर इसका आउटपूट है उपर की तरफ से पेजस प्रिंट होके आपको मिलता है और इसकी लिंक मैंने डिस्क पाउर केबल होती है और एक रहता है अपका यूजबी केबल तो पाउर केबल कनेक्ट कैसे करना है आपको दिख रहा है यहां पर वीडियो में मैं कनेक करके दिखा रहा हूं पाउर केबल अटेच करना है आपके पाउर से डरेक्ली जो भी आपका इसी पाउर है और पाउर CD आपको आपके ड्राइवर में डालनी पड़ी कि आपके पास CD ड्राइवर या राइटर नहीं है तो आपको करना किया है कि CD को जहां पे भी राइटर एजिस के पास तो वहां से उसे पेंड्राइव में कॉपी करके लिए CD के अंदर का driver तो मैंने भी वैसे किया इस computer में copy करके लिया और मैं आपको दिखा तो मेरे computer पर कैसे driver install होता है driver install करने के बाद आप कैसे print कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते computer screen पे तो अब आपने printer तो कने कर लिए अपनी computer को अगर आपको computer printer से print निकालना है तो सबसे पहले उसका driver install करना पड़ेगा और जो कि आपको printer के साथ CD में मिलता है अगर आप से CD गुम हो गई है आपने बहुत पहले लिया है printer गुम हो गई तो laptop में था तो फिलाल मैं इसे double click करके install करूंगा यहाँ पर double click करके बस install बटन इसमें जो option रहता है install कीजिए तो यहाँ पर दिखाई देगा आपको कि हाँ यहाँ पर accept screen आ रहा है next कीजिए और now you can say कि यह driver properly install हो चुका है मैंने यहाँ पर next किया और यहाँ पर install कर दिया है मुझे register करना तो website पे आप register कर सकते है फिनिश उसके लिए warranty अगर आपको display हो जाएगी फिलाल आप यहाँ पर चले जाए यह word के अंदर word में आप यह तब प्रिंटर से रेलेटेड एक information भरा वीडियो जिसमें printer कैसे connect करना है अपने computer के यह मैंने बताया और driver कैसे install करके print कैसे निकालते है शायद ही यह information आपके लिए useful रहेगी chapter 5 हो गया chapter 6 की बारी है और इसमें हम देखने वाले typing tips के बारे में typing speed बढ़ाना है मुझे जॉब करना है computer में लेकिन अगर आपका typing speed नहीं है तो भाई जॉब मिलना मुश्किल है 30 WPM 30 word per minute आपका typing speed होना चाहिए उसके लिए tips फालो करनी पड़ेगी आईए बताता हो कौन को सी tips है और कौन सा typing software free है जो आप install करके practice कर सकत ये भी बताता हूँ आईए देखते हैं तो दोस्तो tips no.1 में यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि typing speed बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको keyboard की पूरी जानकारी होनी चाहिए अगर आप keyboard पे ध्यान से देखेंगे तो F and J ये दोनों alphabet के उपर एक उबरी हुई लाइन नजर रेष्ट करेंगी यानि ये middle row और home row जिसे हम कहते हैं उसके उपर रेष्ट करेंगी और आपको बार बार ये देखनी की जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप keyboard पे कौन से location पे कौन से position पे आपने आपकी fingers रखी हुई है और home row पे finger आपको इस तरह से रखनी होगी जैसे मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है left hand से अगर आप शुरुआत करेंगी तो little finger A पे रहेगी उसके बाद ring finger S पे middle finger D पे और first finger F पे रहेगी और thumb से आपको space button प्रेस करना होगा और ठीक उसी तरह से right hand की fingers आपकी J के यल और semicolon पे रखनी होगी इसके बाद बीच में जो दो keys है G औ इसकी practice के लिए online बहुत सरी website से जिसकी link मैं आपको description में दे रहा हूँ उस website को visit करके आप middle row की practice कर सकते है तिप्स नमर टू आप हमने middle row तो देखा इसके बाद आपको top row और bottom row की practice करनी होगी उसके लिए आपको इसी तरह से finger set करनी होगी यहाँ पे image में आप देख सकते है क कि कौन से keys के लिए कौन से finger आपको use करनी ही यहाँ पे मैंने आपको color में दिखाया है शुरुआती दिनों में आप इसकी practice करते समय आपको थोड़ा सा uncomfortable feel होगा लेकिन जैसे जैसे आप इसकी daily practice करेंगे definitely आपको बहुत comfortable feel होगा और आप खुद में improvement देखोगे कि आपका typing speed क कैसे बढ़ रहा है अब tips no.3 की तरफ बढ़ते typing करते समय आपको keyboard पे बार बार नहीं देखना है finger set करने के बाद आप उसे slow में type करेंगे तो भी चलेगा पर आपको keyboard पे नहीं देखना है जो भी कीज़ आप type करने वाले उसे आपको के मन में बोलना है अब आप बोलोगे इ दिमाग इसमें आपके हाथों को instruction बेजता है दिमाग याने brain अगर instruction बेज़ेगा तभी तो हाथ काम कर पाएगे ना दोस्तो सही है कि नहीं अब बढ़ते tips no.4 की तरफ typing के लिए कैसे बेटना चाहिए ये बहुत important बात है दोस्तों क्यूंकि typing speed बढ़ाने के लिए आपको कई गंटों की practice लगती है आपको आगे जुकर बैट के type करने की कोशिश कभी नहीं करनी चाहिए स्क्रीन और आपकी बीच में लगबग 45 cm का अंतर रखने की कोशिश करें और अपने हाथेली को 90 डिग्री में रखें ज्यादा नीचे या उपर ना रखें स्क्रीन का brightness आपकी सबसे adjust कर लें ज्यादा या कम brightness आपकी आँखों को तकलीब दे सकता है आप टीप्स नमर 5 के दरब बढ़ते हैं तॉप रो और होम रो और बॉल्डम रो इनकी प्रैक्टिस हो जाने के बाद आपको इस sentence की प्रैक्टिस करनी चाहिए sentence क्या है अब ये कोई स्टोरी नहीं बता रहा हूँ मैं दोस्तो ये sentence की एक खास बात है इसमें A to Z सारे alphabet cover होते ही आप देख ले ना कुछ चेक करके A to Z सारे alphabet आते और इसकी वज़े से आपके A to Z alphabet की practice repeat repeat हो जाएगी अगर आप इस sentence को टाइप करते हो क्योंकि कोई ordinary paragraph आप लेते हो तो उसमें शायद ही ये सारे alphabet की practice आपकी repeat हो सकती है लेकिन the quick brown fox, germs of the lazy dog प्रैक्टिस शुरू कीजिएगा टिस नंबर 6 आपको पता ही है हर एक sentence का पहला alphabet capital रहता है तो इस capital alphabet को type करने के लिए आपको shift button की practice करनी होगी आप shift button की practice करते समय आपको ध्यान रहे कि keyboard की दोनों तरफ shift होता है तो आप जब left side के कोई भी alphabet को capital में type करना चाहते है तो right side का shift यूज करना है और right side के कोई भी alphabet को type करना चाहते है तो left side का shift यूज करना है ये चूड इजी बात मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा और tips no.7 जो की है हमारे आखरी tips अब ज्यादा जोर से या frustrated होकर type करने से कोई मतलब नहीं उससे typing speed तो बढ़ने वाला है नहीं उल्टी आपकी accuracy कम होगी इसलिए keyboard से उंगलिया हलके से चलाए और आपके नाकुन बढ़े रहेंगे तो उससे कटवा दे क्योंकि नाकुन उससे type करने के कुशिश ना करे उससे आपका speed नहीं बढ़ने वाला है और मेरा recommendation आपको यह रहेगा कि typing करते समय आप किसी से बात ना करे यानि कि typing जब आप सीख रहे हो तो आपको जो keys आपको type करने है उससे आपके मन में बोलना है आपको किसी से बात नहीं करनी है एक बार आप expert होगे तो आप बात करते करते भी typing कर लोगे दोस्तों जी हाँ जरूर कर लोगे लेकिन आप जब सीक रहे हो तो आगे आने वाले जो words है उसे आपके मन में scan कर लो पढ़ लो और उसके बाद आपके automatically typing speed बढ़ने वाला है तो ये बाते आपको ध्यान में रखनी ह स्टोर पर ये फ्रीम है अगर आपके पस Windows 10 है या higher version है तो यहापे Microsoft Store में आप एजिली सर्च करके Kiran Typing Tutors open कर सकते हैं यहापे मैं आपको स्क्रीन के ओपर दिखा रहा हूँ इसके अंदर typing lessons है, typing test है, kids के लिए भी typing है, typing practice है, typing games है, numeric typing की भी practice है यहाप यहापे कर सकते हैं Kiran Typing Tutor करके आप यह सर्च कर सकते हैं या फिर आपको लगता है कि यार मेरे पास Microsoft Store नहीं पूराना Windows है तो मैंने अलरी typing के पाच best software लिश्टेड किये है और जिसका एक वडियो भी बनाया था जिसकी link उपर i button में आपको मिलेगी, अगर आपके पास Windows 10 नहीं है और Microsoft Store पे Microsoft Store आपका नहीं चल रहा है, तो आप जा सकते हैं उस वडियो को और देख सकते हैं डीटेल में पाच typing software जो है जिसमें detail में explain किया है कि अगर आपके पास Microsoft Store नहीं है तो वो भी आप इंस्टॉल करके practice कर सकते हैं, तो वो typing software की वीडियो की link आपको उपर i button में मिलेगी, फिला परते हैं, दोस्तो हमें सीखना इंटरनेट के बारे में बहुत कुछ, लेकिन उसके पहले हम browser का introduction जानेंगे, क्योंकि browser के अंदर ही website access होती है, Google है या कोई भी website है, आपको पहले कोई ना कोई browser तो open करना पड़ेगा, हम यहाँ पे इस case में Chrome browser ले रहे हैं, क्योंकि यह popular है, आप Microsoft Edge browser में भी same काम कर सकते हैं, लेकिन Chrome browser popular है, तो इस case में यहाँ पे यह लेने वाला हूँ, Chrome browser के अंदर क्या क्या चीज़े देखने वाले, इसका एक और यू पहले मैं देता हूँ, आपको, Chrome browser यहाँ पे मैंने open रखा है, पहले ही, आप सबसे पहले इसका introduction तो मैं बता आपको, यहाँ पे आपको new tab दिखाए दे रहा है, यहाँ पे new tab है, और यहाँ पे close button भी है, इस tab को यहाँ से close कर सकते हैं, और नया tab लेना है, तो यहाँ से ले सकते हैं, लेकिन इसे अगर मैं close करूँगा, तो यह Chrome browser पुरा close हो जागा, क्यूंकि इसमें इकी tab है, तो basically अलग अलग website open करने के लिए आप ए प्लस sign दिया है, आप एक बार Chrome browser खोलते हो तो उसमें new tab open करके आप अलग अलग websites open कर सकते हैं, उसके बाद मैं बस नाम बता रहो आपको, बाकी सारी चीज़े करके दिखाऊंगा, यहाँ पे back और forward button दिया है, जो की एक website में आप आप बोल सकते हैं, आप इसे API से भी कर सकते हैं, यह है address bar, इसे address bar कहते हैं, हर एक browser में address bar होता है, जहाँ पे आप search कर सकते हैं, ओके, जो भी है website का URL यहाँ आप टाइप कर सकते हैं, और enter करेंगे URL पे, तो वो website यहाँ पे search हो जाएगी, तो यह address bar के बाद नीचे यह bookmark है, यह म दूसरे जो product है, वो आप यहाँ से access कर सकते हैं, जैसे search भी दिया है, maps दिया है, प्ले दिया है, यहाँ से access कर सकते हैं, आपको map अक्सेस करना है, news अक्सेस करना है, यह सारे email के eleg-ख product यहाँ पे grid के अंदर available है, यहाँ पे अगर आप click करते हो तो आपको यह product मिल जाते है, और मैंने रिसेंटली जो web pages सर्च किये वो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं चलो ठीक है यह chrome browser बहुत ही simple introduction है तो आईए सबसे पहले हम directly address बार से website open करना जानेंगी जो भी website हमें open करनी है यहाँ पे आपको उसका address बार लिखना है जैसे आपको google open करना है basically तो यहाँ पे www.google.com आप type करोगे आपको www.google.com इतना भी type करने की ज़रूत नहीं है क्योंकि यहाँ पे क्या होता है कि basically google समझ लेता है कि आपको क्या type करना है यहाँ पे मेरा वीडियो भी अपको दिखाए दे रहा है तो फिलाल वीडियो बाद में देखे यहाँ पे plus sign जो दिया है उपर यहाँ पे मैं plus पे क्लिक करता हूँ मैं YouTube से अभी plus करके एक नया tab ले रहा हूँ तो यहाँ पे YouTube मेरा चालू है साइड में एक नया tab open हो चुका है जिसमें मैं सर्च करूँगा या open करूँगा दूसरी website जैसे मैं open करो यहाँ पे मेरी kospay.com नाम की website यह आपको पता नहीं तो मैं बताओ कि यह नई website जल्दी launch हो रही है launching soon तो यह website यहाँ पे आपको दिखाए दे रहा है open हो चुकी नया tab के अंदर यह अलग अलग tab यहाँ पे आप नया tab open करोगे ऐसे धेर सरे tab open कर सकते और अलग website open कर सकते मैं close करता हूँ इसे मैंने इसे भी close किया तो यह आपको आइडिया आ चुका है कि website कैसे open करना है यहाँ पे directly address बर में type कीजिए जो भी website आपको government के कुई website open करनी कुछ भी है आप यहाँ पे open कर सकते है फिलाल मैं google.com पे जाता हूँ चलो ठीक है google.com पे आगे हम यहाँ पे आ रहा है google में आप क्या search करना चाहते गूगल सर्च दिया है माइक से सर्च करना चाहते है यहाँ पे क्लिक कीजिए अब यहाँ पे क्लिक करके आप जब बोलोगे तो automatically हो सर्च हो जाएगा अगर आप mobile में उसको होते है तो directly माइक रहता है desktop पे आपको माइक करना पड़ेगा laptop में तो माइक रहता है inbuilt तो search by voice ए यहाँ पे टाइप करूँगा अब्दूल कलाम एकदम सिंपल है नाम टाइप करो एंटर करो जैसे आप एंटर करोगे यहाँ पे डेर सारे सर्च आजाएंगे about अब्दूल कलाम यह दिखिए 2 करोड 47 lakh result यहाँ पे आ चुके है और यहाँ पे आप स्क्रोल करोगे तो नीच पे लिए उनकी बायोग्राफी रहती है तो अगर आपको इंफोमेशन कलेक करने उनके बारे में तो यहाँ पे आप क्लिक करो यहाँ पे राइट साइड में भी आपको दिखाए दे रहे हैं कि उनका जनम कभी हो था और बाकी सरी चीज यहाँ पे दी है और फिलाल आप इस उपन कर लेते हैं नोटपैड में बजे डालना है तो यह पेश कर तो हम यह देखिये पूरी इंफोमेशन यहाँ पे आ चुके यहाँ पर हला कि इसका पॉर्ण बहुत बढ़ा है तो इसका पॉरी इंफोमेशन आपको यह दिखाई देगी आप ऐसे वर्ड में भी ले सकते Excel में भी ले सकते, PowerPoint में भी ले सकते, presentation हो गए अब बनाना है तो तो basically यह information इस तरह से search की जाती, वो आपको idea मैंने दी, Wikipedia वेबसेट से जाकर आप information निकाल सकते यहाँ पर मैं back button press करूँगा तो यह back हो जाएगा, अगर मुझे अबदुलकलाम जी की photographs देखने, images देखने, तो मैं यहाँ पर simply images वाले options पर click करूँगा, यहाँ पर धेर सारी images मुझे मिलेंगे, यह दिखिए, उनकी कुछ paintings भी है, उनकी कुछ images यहाँ पर दिखाए देरे, अब मैं suppose कोई भी image लेता हूँ, मुझे लगा कि यार यह पहला वाला image ही ठीक है, अच्छा लग रहा है, तो मैंने इसे click किया, और मैं सबसे पहले देखूँगा image की size, यहाँ पी देखिए, image की size है वो देखूँगा, यह है लगबग 2000 pixel, तो सबसे पहले मुझे यह देखन करके लोगे, save करके लोगे, तो इसकी quality आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि इसकी size देखे, यह image की, 342 by 450, बहुत ही कम pixels की size है, और यह अगर आप कई पर print करोगे, तो blur आ जाएगा, या वर्ड वगएरा, या कोई software में डालते हो, तो वहाँ पे size बढ़ाने के वाद, blur दिखाए तो बड़ी size की image यहाँ पे ले लो, और उसे आप save करो, अब इसे save कैसे करना है, right click करो, और यहाँ पे save image adds, दिखाए दे रहा है, या फिर यहाँ से आप copy करके, किसी भी software में, copy के आपने, और powerpoint software में डालना है, तो powerpoint software open कीजिए है, और powerpoint software आने के बाद, यहाँ पे आप इ save image adds करेंगे, तो आप desktop या जहाँ पे भी चाहिए, देखिए, यहाँ पे option आ रहा है, कि आप कहाँ पे save करना चाहते है, download desktop, तो मैं desktop पे save करना चाहता हूँ, नाम क्या देना चाहते, यहाँ फाइल का नाम दीजिए, अलरी नाम आ रहा है, अप्धुलकलाम, यही रहने देत सेव करने के बाद यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं, यही डाउनलोड हो चुका है कि नहीं, हो गया है, क्या बात है, तो ऐसे आप images डाउनलोड कर सकते हैं, और आपको लगता है कि यार मैं जो image सेर्च कर रहा हूँ, उसमें size ही proper नहीं मिल रही है, तो आप यहाँ tools में जा सकते हैं, देखिए, tools में, देखिए, कुछ interesting settings भी मैं यहाँ पे कौर करने हूँ, सारी चीज़े detail में, मैं आप आपको बताने हूँ दोस्तो, तो यहाँ पे tools में जाए, tools में जाने के बाद size, यहाँ पे size पूछ रहा है कि कौन से size की images आप ढून रहा है, large size की अब यहाँ पे मैंने image search के बारे में basic बताया आपको, लेकिन कुछ interesting चीज़े मैं आपको बताता हूँ, image search के बारे में, सबसे पहले तो image search के लिए आप जाने के बाद, आपको यहाँ पे camera मिलता है, यह camera दिखाए दे रहा है, अब यह camera पे अगर आप click करते हो, तो वह पू अपलोड image पे में जाता हूँ, choose file में जाता हूँ, और desktop पे कोई भी image आपके पास है, suppose desktop पे image मेरे पास, मेरी image में लेता हूँ, शायद मेरी image इतनी popular तो है नहीं वेसे, तो मैं Abdul Kalam Ji को लेता हूँ, और देखते है कि Google इनको identify करता है कि नहीं करता है, right, image से search होता है कि नहीं ह यहाँ पे proper हो जाता है, अगर आप देखोगे, हाँ, लेकिन यहाँ पे आपका फोटो डालोगे तो शायद ही आप से rated कुछ चीज़े यहाँ पे मिलेगी, right, क्योंकि उतनी popular आप नहीं हो ना, तो अगर आप हाँ, social media पे available है, आपका account है, social media पे, वाइरल हो, चुके social media पे basically लिए, तो फिर आप यहाँ पे सर्च में आ सकते हैं, okay, so यहाँ पे मैंने आपको बताया कि इमेज सर्च कैसे करते हैं, images हम देख रहे, image सर्च के बारे में मैं बता रहा हूँ आपको, तो सबसे पहले आपको यह idea आ चुका है, images सर्च में, यहाँ से भी image आप सर्च कर सकते इसके आलवा मुझे कुछ animated image चाहिए, मुझे clipart चाहिए, जैसे मुझे computer के clipart चाहिए, तो मैं computer और आगे clipart लिखूँगा, यह याद रखिए, computer और आगे clipart, यह धेर सारे clipart मुझे मिलेंगे, actual computer की images नहीं, clipart मिलेंगे, जो कि मैं use करता हूँ, अलग लग thumbnails वगरा में, अ बहुत सारी copyright वाली भी images रहती, मतलब जैसे कि यह वाला ले लो, iStockphoto.com, तो यह license वाला image ही है, देखिए, license, details भी इन्होंने दी है, यह पर, तो मैं चाहता हूँ कि यह image मैं लेता हूँ, और मैं कई पे globally publish करता हूँ, कई पे मैं मेरे business use के ले लेता हूँ, personal use के ले तो को color wise देख सकते हैं, आप यहाँ पे type search कर सकते हैं, आपको क्या search करना है, clip art wise, तो मैंने clip art आगे लिखा था, लेकिन मैं यहाँ पे clip art अगर ले लूँगा, तो basically यह देखिए, clip art ही आएंगे बस, okay, यहाँ से भी आपको दिया गया है basically, कि clip art आपको चाहिए, तो clip art ही search कर लो, तो मैंने खाली clip art वहाँ पे लिखा था, लेकिन clip art लिखना या फिर यहाँ से भी आप इसे search कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पे time भी दिया है, कि last 24 hours में जिन्हों ने upload किया ऐसी images आप ले सकते हैं, फिलाल images के बारे में इसकी जरुदनी आमें, क्योंकि हम कोई news वगरा पास 24 hours में, और यह है हमारे काम की चीज, creative common license and commercial and other licenses, तो creative common licenses जिन्होंने जिन्होंने आलग किये हैं, वो आप यहाँ images ले सकते हैं, और उन्हें आप use कर सकते हैं, और यह commercial license वाले चाहिए, तो आप यह भी ले सकते हैं, commercial and other license, तो वो images यहाँ पे display करती हैं, और यह जो मैंने filter लगाया, वो clear कर देना है, तो मैं clear कर दिया, यह filter लगाया था ना, मैंने images का, clear कर दिया, तो आपको clipart लिखना है, ऐसे कुछ जरूरी नहीं है, अपने computer लिखा, तो आप यहाँ पे जाओगे, tools में, और यहाँ पे जाकर खाली clipart करोगे, clipart यहाँ पे line drawing भी दिया है, line drawings आपको चाहिए, तो ओहो, interesting है, बस उसकी line drawing ही आएगी, तो line drawing यहाँ पे भी आप लिख सकते line drawing और यहाँ से भी search कर सकते, यहाँ फिर आप zip, अब यह zip मतलब क्या होता है, zip, right, gip या zip अलग-लग लोग बोलते, GIF, basically, graphic interchange format, यानि animated image, graphic interchange format, यहाँ पे मैं click करता हूँ, यहाँ मैं भी बहुत सरी बार यह, gip images यूज करता हूँ, और gip images के लिए, मैं अलग सी websites भी बताऊँगा, और आपको कुछ, interesting दस website भी बताऊँगा, इस वाले particular video के अंदर, so don't worry, जो interesting website है, जहाँ पे free content आपको मिल सकते है, या free चीज़े मिलेगी, ऐसा भी मैं यहाँ पे core करने तो basically आपको यह idea आचुका है कि images search कैसे करते है, zip image नहीं कि animated images मुझे चाहिए, तो मैं कैसे search कर सकता हूँ, और हो सकता है कि zip में सारी images animated ना हो, कई images animated नहीं होती है, अब इसके अलावा एक और रहता है png images, जो यहाँ पे filter criteria में नहीं है, अब png image का मतलब क्या होता है, dot png, म मैंने यह लिलिया, मैं इस पे click करता हूँ, तो यहाँ पे जब मैं click करता हूँ, तो यहाँ पे आपको दिखा दे रहे है, यह box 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 आ रहे है, तो यह जो transparent background आ रहे है, इसे png image केते है, transparent background वाली images हम कभी use करते है, जब हमें इसे कई पे use करना, advertising के लिए इस image को, तो मैं अग background बिलकुल है नहीं, transparent है, मैं यहाँ पे यह image की उपर रख सकता हूँ, यहाँ पे कई पे भी रखूँगा, मैं इसका wide background नहीं आया, अगर मैं दूसरी को image लेता हूँ, suppose यह image देखते है, यह भी png है, सारी, बहुत सारी png सर्च किया, तो basically png रहेगा, लेकिन कुछ images png में jpg भी आती है, तो ध्यान रखें कि वो png है कि नहीं, वो चेक करें अच्छे से, जैसे यह image देखते है, और यह copy करते है, और paste करते है, यह देखें, यह वाले में आप देखेंगी, तो transparent background है नहीं है, इसमें transparent background है, तो png जो बहुत सारी लोग use करते है, images को properly place करने के लिए, यह transparent background नहीं है, इसका, इसे delete कर देते हैं, और इसे यहाँ पर रख सकते है, तो यह idea आपको आ गया है, कि png सर्च कैसे करना है, तो आपको basically मैं यह idea दे रहा हूँ कि अगर आपको particular images चाहिए, तो आप कैसे सर्च कर सकते है, png सर्च कीजिए, gip सर्च कीजिए, jp जो बेसि करते हैं, जिससे आपका time बचेगा, तो computer screen पर बढ़ते हैं, और देखते हैं, कौन को से professional search हमें गूगल में पता होने चाहिए, let's begin, तो चलिए images search हमने जान लिए, अब next topic की तरफ बढ़ते है, professional search कैसे करते हैं, मैं कुछ अपको अलग-अलग tips बताऊंगा search करने की, तो यहाँ पर मैं all में click करता हूँ, इसे में delete कर देता हूँ, और हम professional search शुरू करते हैं, सबसे पहले तो क्या होता है, कि मुझे अगर कोई content search करने हैं, तो मैं यहाँ पर search करता हूँ, data entry jobs in Mumbai, चलो Mumbai ले ले लेता हूँ, और मैं enter करते तो, जैसे मैं search करूँगा data entry jobs in Mumbai, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, result कितने आ रहे, about 3,90,000,000, ओहो, इतनी result आ चुके, 3,90,000,000, तो मैं क्या करना चाहूँगा, 3,90,000,000, इतने code, दीख रहे, code में लिखोंगा, इस तरह से, enter करूँगा, जैसे मैं enter करूँगा, यह देखिए, 19,60,000, 3,90,000,000, तो यहाँ पर क्या होता है, कि एक specific zone में search होता है, specific search होता है, याद रखियो, तो यह particular search करने के लिए, बहुत useful होता है, double codes के अंदर आप यह करोगे, तो Google को आप बता रहे हो कि बाकी मुझे आनाप शनाप चीज़े मत दिखाऊ, क्योंकि Google क्या करता, basically मैं बता दे तो अपंडा क्या है, data entry यह word, जहाँ-जहाँ मिल रहे है Google को, वहाँ-वाँ जाके हो, हर एक blog में से data entry word को, word के search को लाके आपके सामने रख रहा है, तो अभी आपने इस code की मदद से double inverter को माप दोगे, तो यह specific search होता है, एक नई trick याद रखिए, search करते समय, उसके आलवा अगर आपको specific website पे search करना है, जैसे आपको search करना है, मेरी एक website है, जिसमें आपको search करना है, triple C exam के बारे में मैंने कुछ बताया कि नहीं उस website के उपर, तो आप यहाँ यहाँ पे लिखिए website का नाम, जैसे मैंने लिख दिया learnmoreindia.inspace, और मैं लिखूंगा आगे triple C exam, याद रखिए website का नाम लिखिए पूरा, और उसके बाद, triple C exam type कीजे, enter कीजे, जैसे आप type करोगे, आपको मिलेगा उस website की उपर, जो मैंने search किया है, उससे related result, तो यहाँ प बताओ कि learnmoreindia.in जहाँ पे आपको धेर सारी जानकारी मिलेगी और exam की questions भी मिलेंगे, फ्री मैं आटेन करने के लिए, you don't have to pay anything, जाकर चेक कीजे एक बार, okay, फिलाल तो एक particular website के अंदर कैसे search करना है, website का नाम लिखना है, और आगे आपको लिखना है, जो search है, वो search आप य जैसे मुझे एक book पढ़ना था, who move my cheese, pdf format चेही था मुझे उसका, तो मैंने who move my cheese किया, type किया, book का नाम, ये book है, interesting book है, story type book है, और कपी interesting है, आप भी पढ़ ले ना, कुछ live में, अगर आपको लगता है कि changes नहीं हो रहे, तो आप उस book को पढ़ो, और उस book में आपको पता चेह लेगा कि भई, आपको उनसे character हो, फिलाल में जादा detail में नहीं जाओंगा, file type लिखूंगा, pdf, मुझे इस book का pdf चाहिए, तो मैंने लिखा, who move my cheese, file type, pdf, आप देख पाएंगे, यहाँ पर who move my cheese, pdf file, यहाँ पर आ चुका है, मैं focus भी कर देता हूँ, ये देखिए, p यहाँ पर मैं click करता हूँ, और ये देखिए, ये पूरा-पूरा book यहाँ पर आ चुका है, आराम से आप पढ़ सकते हैं, या फिर इसकी copy भी ले सकते है, market से, amazon से, लेकिन अगर आपको नहीं लेना है, तो ये काफी interesting book है, ज़रूर पढ़ लेना, मैं recommend करूँगा आपको प आ गया, ये भी आ गया, ये रैम नाम की कुछ, यहाँ पर कार भी दिखाए देरी basically, तो ये क्या है, अलग-अलग सर्च आ रहे, तो specific RAM यही चाहिए, computer की RAM के बारे में, तो मैं यहाँ पर space दूँगा, और मैं चाहूँगा की भाई, plus computer, right, मैं इस तरह से लिकूँगा, तो अब देखिए, बाकी के जो RAM दिखाए दे रहे थे, अलग-अलग, वो सब गायब हो गए, और ये एक ही RAM यहाँ पर आ चुका है, तो specific search के लिए आप plus भी add कर सकते है, किसी word के आगे, याद रखिए, एक professional search, याद रखिए, time saving search है, तो अभी आगे मैं बताओ कि आपको, 123,548,564,000, जो भी है, तो यह पर आपको बता देगा, राइट, इतना ही मुझे इसके बारे में बताना था, ओके तो यह पर मैं कुछ interesting search आपको बताना चाहूंगा, जो कि professional तो नहीं, लेकिन interesting है, आपको बता है कि Windows अभी हम 10 ही इस्तामाल कर रहे, 11 भी आ चुका है, लेकि पुराना जो Windows है, Windows 98, Windows 93, तो वो interface कैसे थे, अगर आप देखने में interested हो, तो बस आपको लिखना है, Windows 98, 97, 98 और try, यह पर लिख दो Windows 98 try, और यह पर जो search आ रहा है, यह दिखा दे रहा है, Windows 98.js.org, इसक्यू पर आप click easy, right, और यह पर देख सकते, अभी यह आप यह आपर start button प अगर उस जमाने के हो तो, तो आपके लिए एक थोड़ी सी भूली भी सरी यादे यहाँ पर जनरेट हो जाएगी, और Windows 98 के जगर में 93, अभी यह तो बहुत पुराना हो गया, तो यह तो भई, यह देखिये, Windows 93 भी लोड होगा, और इसका interface ब्राउजर में लोड होगा, बस interface ही है, यह actual पुरा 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 विंडो नहीं है, बस आपको यहाँ पे कुछ यादे ताजा, पुरानी यादे ताजा करने के लिए दिए गई है, और जैसे मैं यूज़ करता था Windows XP, मैं Windows XP से शुरुआत कर चुका हूँ, मेरे जमाने में Windows XP था, तो Windows XP ट्राइ करता मैं, और यह दीखे, ओहो, याद आ गया मुझे, वो सारी चीजे, जो कि मैं यूज़ करता था, इनको और मैं इसमें गाना प्ले करता था, यह फेवरेट अप था तब उस टाइम पे, विन एम पी, विन एम पी, जिसमें म्यूजिक प्ले होता था, यहाँ पे देखें, यह म पुराना बज़राई की नहीं बज़राई, और यह बज़राई यार, बज़राई, ओके, फिलाल स्टॉप किजिए, और यहाँ पे आप गाने और आइड नहीं कर सकते, जो दिये उसी में से बज़ाओ, बस, ओके, तो यह एक पुराना इंटरफेस, शायद आप लोगों में और इंटरेस्टिंग सेर्च के रिफ जाते हैं, जो कि मैं यहाँ पे डारेक्ली ब्राउजर में टाइप करना, मैं क्या टाइप करो हूँ? मैं टाइप करोओ और यह पे यहाँ उल्टा है, यहाँ पे टाइप किया, Ether उलग लग चीज़े यहाँ आप को मिल रहे हैं, और य गूगल को सीधा उल्टा किया जा सकता है देखे ना अन्डर इस image को close कर सकते है कि हाँ close यहापे आ रहा है चलो ठीक है यहापे हम इधर भी जा सकते back करके और कुछ चाहिए आपको यहापे देखे ना बहुत सरी डिर सरी चीज़े दी है तो यह सारी चीज़े आप देख सकते हैं बाकी कुछ ने इसमें ओहो गूगल पूरा यह माइक गॉड़ इसके उपर मैंने एक वीडियो बनाया तो यह गूगल इधर चला उधर चला राइट यह देखिए गूगल को ऐसे उठा उठा कि आप पटक सकते हैं तो गूगल के अंदर यह सारी चीज़े दी है बस इस वाले वेबसाइट के अंदर तो यह एक इंट्रेस्टिंग सर्च मुझे लगे इसलिए मैंने आपके साथ यह आपे शेयर किये है तो अब हमने प्रोफेशनली सर्च और फणी सर्च भी देख लिए, अब हम देखेंगे इस वाले बार के बारे में यह जो दिखा है रहने यह बुक मार्क है बेसीकली और यह पर कुछ मैने बुक मार्क भी करके रख़ए जयसे मैं मेरा मेरा learn more channel एकसे करना चाहता हूँ तो मैं यहा पर क्लिक land i may और मेरे जितने भी चैनल है यहाँ पर दिखाए दे रहे हैं या फिर मैं मेरी कोसपे.com वेबसाइट एकसेस करना चाहता हूँ जो भी मुझे एकसेस करना है क्विकली मैं यहाँ पर एकसेस करता हूँ यहाँ पर पर चाहँ इंचाहाँ अा और बुक मार्णफ करने विजा सबस्ता चाहँ अगरा सब्सकर देखेस वनिवेश करनी है और जहां पर भी रखना है मुझे यहां पर रखना है यह देखिए एक line आ रही है लंबी सी यहां पर रखना है यहां पर रखना है जहां पर भी मैं रखना चाहता हूँ आप यहां पर मैं रखोंगा मैं जूम करके भी दिखाऊना चाहूँगा यहां पर drag करके learn more के आगे मैं है ने रियल टूटरील चैनल के लिंक एड़ कर दी तो ऐसे आप कोई भी वेब साइट को डर्यक्ली homeowners compare com कर सकते हैं और alaol शुप्ट kहले कि सक्ते होल कर सकते हैं देखे खयर किन किन को शौर ऑन क्यों चेमिक क्यों बार को कर सकते हैं आग आगे बढ़ते अब अब मैंने भेशारी चीज़ा यहां पर वृबिशिट कियी है, तो अलग या वेबसाइट भी विसिट कियी, अब मैं रहंको कोई किसी को पता चले कि मैंने क्या क्या वृबिशिट किया, तो मैं जाओंगा। CTRL H में, यानि History में जाओंग. CTRL H में प्रेस करूंगा, या फिर यहाँ पर अगर अगर अप है, तो यहाँ पर तीन डॉट दिखाए दे रहे हैं इसमें, यह जो तीन डॉट, इलिप्सेश से बोला जाता है, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पे history options आपको दिखाए दे रहे है history right history पे जाकर history control h यहाँ पे click किजिए यहाँ पे आपको दिखाए दे रहा है यह ओके सारी चीजे जो जो आपने visit किये यहाँ पे सारी चीजे देखिए जो जो आपने search किया सब कुछ आ रहा है आपे, तो आपको लगता है कि यार नहीं पता चलेए, तो आप एक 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 चेक करते जाओ, और इसे क्या कर दो, डिलीट कर दो यासे, आपको लगता है, ये मुझे नहीं दिखाने यापे, तो डिलीट आप कर सकते हैं, वैसे आप इसे डिरेकली डिलीट क पूरी है पूरी जो सर्च किया है इसमें cookies भी delete होगी है जो site में cookies save होता है मतलब cookies क्या होता basically बहुत सारी sites क्या करती है कि कुछ content आपके browser में load करती है जैसी ही website आप visit कर लेती है तो उसको cookies बोला जाता है और इससे क्या होता है तो इसके लिए cookies यहां पे बहुत सारी site का data cookies में पढ़ा रहता है इसलिए cookies भी आप यहां से clear कर सकते है और cache image and files भी clear कर सकते है cache memory तो इन सबको आपको clear करके browser को clean रखना है तो यहां पे click करो all time पे click करो और सबको clear करो आपको लगता है नहीं नहीं मुझे browsing history के बारे में ही देखना है बस browsing history clear करना है तो उसे select कर लो browsing history को और उसे clear करो cookies वगरा को clear करने के ज़रूरत नहीं है बहुत सारी बार cookies clear करने के ज़रूरत हमें पढ़ती है तो ऐसे में आपको cookies खुद से clear करके उस website को visit करनी पड़ती है तो आप यह cookies यहां से clear कर सकते है अगर किसी ने का कि cookies clear करके website visit करो तो you can clear it तो यहां पे एक तो आप control h button press करो यहां से जाकर करो एक एक नहीं तो यहां पे जाकर clear browsing data पे जाकर आप clear कर सकते है data को लेकिन जरूरी नहीं कि आप data को clear करो लेकिन मैं आपको बता रहो कि data अगर आपको clear करना है तो एक एक website delete करने से चाप यहां पे जाकर browsing data यहां से clear कर सकते है तो यह basic information आपको पता होनी चाहिए कि हम website पे search करते हैं तो हम यहां से उसे clean भी कर सकते है अगर आप search करना चाहते है और आपको लगता है कि यार उसकी history save ना हो आपको clear करने की ज़रूत ही नहीं पड़ीगी अगर history save नहीं हुए तो उसके लिए chrome browser में आप control shift and press कीजिए या फिर यहां पे click करके यह देखिए new incognito mode open कीजिए new incognito mode का मतलब होता है कि आपकी identity hide रहेगी आप जो भी search करोगी उसका history भी store नहीं किया जाएगा कुछ भी नहीं तो आप यहां पे जाओ और उपर search करो जैसे आपको search करना है google या जो भी search होगे तो इसकी history बिलकुल store नहीं होगी क्योंकि आप अभी हो incognito mode में right incognito आपकी identity यहां पे hide रहेगी okay मतलब आपकी history store नहीं होगी so control shift and press कीजिए incognito mode आएगा नहीं चाहिए तो close कीजिए अलग सा tab open होता है यह chrome browser के अंदर okay clear है आपको अलग सा tab मतलब अलग से window ही open होती यहां पे तो चलिए एक बात तो आपको नहीं पता चलिए कि वहीं incognito में हम search करेंगे तो हमारी history store नहीं होगी अब देखिए यह सारी चीजे बहुत सरी लोग use करते भी होंगे उनके लिए एक दम बच्छों जैसा खेल होगा लेकिन यह पेशली उन लोगों के लिए मैं repeat क रवे करता हूगी जुनको पता नहीं ही इन चीजों के बार में अब मैंने क्या किया बहुत सरी बार अभी मैंने यहां पर एक website visit कर ली यहां पर एक नया टैब लिया इसमें भी website visit की जैसे मैंने learn more india visit किया और यहां पर नया टैब करके और भी website visit किया लेकिन मैंने इसे क्लोज कर दिया गलती से इसे भी क्लोज किया अब मुझे दुबारा विजिट करना है तो मैं Ctrl-Shift-T बटन प्रेस करूंगा Ctrl-Shift-T याद रखिए जो आपने वेबसाइट क्लोज की एक्सिडेंटल या गलती से क्लोज हो गई या पर देखिए गलती से क्लोज हो गई तो आपको दुबारा वसे प्राउजर में टाइप करने की जबतने याद रखिए अब दोस्तों बहुत सारे बार क्या होता है कि हम कोई वेबसाइट पे या पर साइन कर लेते हैं मतलब हमारे यूजर आड़ी डाल देते हैं जैसे यहाँ पर मेरी वेबसाइट है मैंने उसमें यूजर आड़ी एक डेमो अकाउंट बनाया और पासवोड भी टिक करके keep me sign in नहीं रखा और यहाँ पर login पर मैं click करता हूँ जैसे मैं login करूंगा यहाँ अब chrome browser के अंदर देखोगे right side में pop up आता है कि यह password आप save करना चाहते हैं कि मैंने इसे save कर दिया अब मैंने इस password को यहाँ पर save कर दिया अगर नहीं किया तो अलग बात है लेकिन मै तो log out करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है यह password यहाँ पर save है तो यह password यहाँ पर save है क्योंकि हमने उसे chrome browser में save करके रखा है तो मैं क्या करूंगा मैं जाओंगा कहाँ पर दिखिए यहाँ पर तीन options जो दिखाए दे रहे हैं ellipses उसमें मैं settings में जाओंगा यहाँ पर settings हमें जाननी यह थूड़ी सी setting में जाने के बाद यहाँ पर आपको autofill option मिलेगा setting में autofill में जाना है autofill में जाने के बाद passwords में जाना है और password में यहाँ पर दिखाए दे रहा है वो password हमने save किया है तो password यहाँ पर देख भी सकते आप यहाँ पर click करके देख सकत तो remove आप ऐसे कर सकते हैं, बहुत सरों लोग को यह पता नहीं होता है कि यहां से password कैसे remove किया जा सकता है, और यहां पे अगर वो जब आप save कर रहे हो तो never save एक option आता है, वहां से अगर never करते हो तो यहां पे never save आ जाता है, right, तो यह एक option आपको पता होना चाहिए, setting के अंदर specifically, यहां पे मैंने आपको बता दिया, साथी में setting में अगर आप आ चुके हैं, तो यहां पे देखिए, you and google पे click कीजिए, customize your chrome profile, आप chrome profile का color, आप देखिए, मैंने color choose किया है, आप कुछ अलग color रखना चाहते हैं, अलग color रख सकते हैं, chrome profile का, आपको जो लगता है, वो profile आप यहां पे choose कर सकते हैं, basically मैंने यह color रखा है, chrome profile चेंज कर सकते हैं, और धेर सारी चीज़ यहां पे दिये, आप language में जाकर यहां पे change करना चाहते हैं, तो language English की जगा लग कुछ रखना चाहते हैं, about chrome के बारे में extension वगएरा यहां पे दिया है, बहुत सारी चीज़े, लेकि अब मैं next बताने हो आपको, मैंने google website यहां पे open करके रखी, अब मैं यहां पे google में हिंदी में type करना चाहता हूँ, google में या chrome browser में basically मैं हिंदी में type करना चाहता हूँ, मैंने google का example लिया, लेकिन chrome browser में कई भी मुझे हिंदी में type कर रहे हैं, तो मुझे extension इंस्टॉल करना लेकिन यहां पे English में type हो रहा है, हिंदी में नहीं, तो आपको वो हिंदी में कैसे लेना है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप करेंगे यहां पे extension इंस्टॉल, तो यहां पे तीन डॉट जो दिखाए दे रहे हैं, यहां पे more tools में जाहिए, और यहां पे आपको आ इंस्टॉल, आप यहां पे धे सारे extension डाल सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, फिलाल मैं Google Input Tool के बारे में बता रहा हूँ, आपको extension इंस्टॉल करने का idea भी आ जाएगा, और बाकी बहुत सारे time saving extension हैं यहां पे, तो फिलाल यहां पे दिखाए दे रहे extension के list आचुकिए, फिलाल य यह वाला extension जो गूगल ने feature किया, गूगल की तरब से हैं, तो भई यहां इसे हम लेते हैं, और add to chrome करते हैं, और यह secure है बहुत, लेकिन अप extension आप extension मत install करो, मैं पहले आपको alert करूंगा कि भई कुछ extensions ऐसे रहते हैं, जो आपका data शायद चोरी करने के chances है, शायद, बट कैस कि यह Google वैसे भी verify करता है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊंगा कि जो extension को आप नहीं जानते हैं, उनको install मत करो, क्योंकि Google पे आप login करते हो, आपके password save करते हो, बहुत सरी चीज़े करते हो, तो यहाप extension add होने के बाद यहाप एक icon दिखाए देगा, जिसमें आपको click करना ह इसके बाद यहापे आपका extension है, यहापे आपको click करना है अभी, जैसे आप click करोगे extension यहापे दिखाए देगा, सामने आ रहा है, यह extension लेकिन आपको इसे pin करना है, यह बार बार, जैसे आप click करोगे यहाप आएगा, लेकिन आप बाजू में click करोगे तो hide हो जाएगा, तो कि इसमें कौन सी languages में switch होना है आपको जितनी languages चाहिए उतनी add कर सकते हैं तो मैं नीचे scroll करूँगा या पे English language को add कर दूँगा और नीचे scroll करके या पे Hindi language जो दिखाय दे रही है ये भी add कर दूँगा राइट हिंदी में इस तरह से Hindi और English language आपको add करनी है अब ये add करने के ब तो अभी आप का पर आजाओ Google में आजाओ या पर आपने Hindi से लेक की ये देखिए highlight भी है राइट दिखाय दे रहे है ना highlight है blue में है तो अब आप जो type करोगी आप मैं जैसे मैंने मैं type किया ये देखिए मैं कुछ search ये दिखाय दे रहे है नीचे option आ रहे है कि आप search में क्य जा लेना चाहते हो तो ये एकदम Microsoft Indic Tool की तरह ही है Microsoft Indic Tool क्या आपको पता नी तो इसके उपर मैंने recently एक वीडियो बनाया था मेरे Learn More Shots चैनल पे जो कि बहुत सरे लोगों ने देखा और अच्छा लगा लोगों को यहाँ पर आप Learn More Shots के उपर ये वीडियो देख सकते है य मैंने अपलोड किया था जरूर जाके चेक कीजिए अगर आप इंट्रेश्ट ओरो डिस्क्रिप्शन में लिंक दीए मैंने चैनल की तो हिंदी में टाइप कैसे करना है मैंने आपको बता दिया यहाँ पर यहाँ पर शॉटकट की भी आप इसके लिए असके लिए असके लि बटन प्रेस करूँगा जैसे में चैनल जी बटन प्रेस करूँगा यह देखिए यह कंट्रोल जी यहाँ पे एक्सेप्ट हो चुका है अब मैं आपको दिखाता हूँ जैसे में चैनल जी बटन प्रेस करूँगा यह हट जाएगा यह दिखिए यह ब्लू हट गया अभी य इसका मतलब अब यह हिंदी में टाइप होगा, राइट हिंदी में टाइप होगा, जो भी आप टाइप करोगे हो, तो यह आपको आइडिया आ चुका है कि एक्स्टेंशन कैसे इंस्ट्रॉल करते हैं, कैसे इस्तमाल में लाते हैं, तो दोस्तो अब हम सीखने वाले जीमेल प पता चलने दो कि भाई ऐसा कोई वीडियो है यूट्यूब पे जो आपको डीटेल नौलेज देने वाला है, क्रोम ब्राउजर के बारे में, या जीमेल अगरा के बारे में, तो ज़रूर शेयर कीजिए, और साथी में कमेंट ज़रूर कीजिए, एक कमेंट लिखने में क्या डीटेल में, मैं हमेशे चीज़े डीटेल में पढ़ाता हूँ, यह डीटेल में हर एक टॉपिक के बारे में मैंने उस कोर्स में एक्स्प्लेइन किया है, तो अगर आप इंट्रेस्टर तो चेक आउट ज़रूर कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फिलाल जीमेल अक आप साइट विजिट कीजिए, यहाँ पर पे इमेल पे क्लिक कीजिए, यहाँ पिर साइण इन पे क्लिक कीजिए, देगे, जिस तरह से आप जीमेल पे अकॉंट बनाएंगे, वैसे आप Microsoft यह और साइट पे भी बना सकते है, रिजिट्रेशन प्रोस लगवग सही मी रहता ह है तो मैं यहां पर sign in करता हूं तो sign in के लिए पूछ रहा है कि आपका email ID और phone number दो लेकिन हमने email तयार नहीं किया है तो कहां से दे तो पहले हम तयार करेंगे तो यहां पर देखिए नीचे option दिया है आपको create account राइट जैसे आप create account पर click करोगे वो पूछागा मैं किसके लिए बनाuga रहा है किशोड़ration के लिए अपने लिए बनाआ रहा हूँ बच्रों के लिए बिसनिस के लिए बना रहा हूँ तो मैं तो बना रहा हूँ, current when we click करूँ गा, यहां पर मैं अपना कर रहा है कि यह ले लो HD सती जो HD और यह number ले लो या पिर इसके आगे कुछ number add करो वो बताएगा you can use okay you can use later numbers and periods also तो मैंने यह लिए है और उसने बोला कि यार यह accepted है अभी दिखाए दे रहा है अगर इसकी जगह suppose मैं लेता हूं 1999 तो शायद यह भी यह भी accepted है तो मतलब ऐसा होता है कि आप यहाँ पे number add करके email ID को choose कर सकते क्योंकि आपके नाम से email ID तो बनना मुश्किल है इस तरह से ओके नाम और last name इस तरह से आप रख सकते है course पे help करके यहाँ पे मैंने रख दिया यह email ID देखते है यह create होता है कि नहीं होता है और symbol भी रहेगा password चूज करते से मैं हमेशे याद रखो कि वह आपको याद रहा है ऐसा password लो और जो आपके नाम और surname या बड़ेट से थोड़ा सा अलग रहे लेकिन याद रहे बड़ेट वगरा भी यूज करते हैं लोग लेकिन combinations of letter यूज करो यानि कि पहला letter capital लिखो अरे आपके नाम का ऐसा कुछ करो तो वैसे आप कुछ यहाँ पर ले लो फिलाल मैं कि यहाँ पर password ले रहा हूँ फिलाल मैं आपको password नहीं बताऊंगा लेकिन यहाँ पर मैं password आपको enter करना है right of course कोई किसी का password किसी के साथ share नहीं करेगा okay तो जो भी password यहाँ पर enter करोगे उसका confirm password same आपको enter करना है और यह password किसी के साथ share नहीं करना है basically कोई भी share नहीं करेगा क्योंकि security और show password करके आप देख सकते आपको लगता है कि यार आपने जो टाइप किया वो यह तो show password करके आप देख सकते और फिलाल मैंने तो proper type किया है और next मैं क्लिक करूँगा यहाँ पर next क्लिक करते ही वो पूछेगा कि आपको phone number दो phone number दो verify करने के लिए कि आप ही हो क्योंकि आपको एक OTP बेज़ेगा उसके बाद यह आपको email ID बनेगा पहले यह compulsory नहीं करता पूछो मत कॉल पर कॉल आते रहेंगे यहाँ पर आपका बडड़ेट इंटर करना है जो मैं यहाँ पर इंटर कर रहा हूँ यह जो information है बडड़ेट और phone number दोनों भी security reason के कारण मैं यहाँ पर blur रखूंगा और यह recovery email address है यह optional है यह आप डाल भी सकते नहीं भी डाल सकते है recovery email ID इसके लिए होता है कि अगर आप in case email ID का password या बहुत कुछ भूल जाते password बूल जाते या पिर कभी security का issue होता है तो यह recovery email ID पर आपको mail आता है उसको अगर आप click करते तो वहाँ से आप इस email को recover कर सकते हैं तो इसके लिए आप दे सकते हैं अगर आपके पास email already है नहीं है तो इसे छोड़ो optional है तो यहाँ पर बडड़ेट इंटर करो और जेंडर भी select करो बडड़ेट और जेंडर सेलेक करने के बाद यह सारी चीज़े यहाँ पर जेंडर तो basically बलर रखने के ज़रुद नहीं लेकिन बाकी की चीज़े मैंने बलर रखिया और मैं next करूंगा जैस already account valid माना जाएगा sign in किया जाएगा तो एक मेरे mobile पर OTPI मैं इसे पटा पटा इंटर कर देता हूँ और मैं इसे verify करता हूँ यह सारी चीज़े थोड़ी सी blur मैंने इसलिए रखी आपको मैंने पहले ही बताया तो यहाँ पर पूछ रहे कि यह receive video calls वगरा वगरा yes I am in करो skip करने के ज़रूरत नहीं यह सब रखा तो भी चलेगा yes I am in नीचे scroll करो और यहाँ पर I agree करो ओके इस तरह से आपको दो चार स्टेप्स फॉलो करने हैं और आपका जीमेल अकाउंट बन चुका है यहाँ पर एक आउतार दिखाए दे रहे आ चुका है और अकाउंट भी दिखाए दे रहे को उस पर help at the rate gmail.com ओ क्या बात है तो चले मैं यहाँ पर जीमेल पर क्लिक करता हूँ तो जैसे मैं जीमेल पर क्लिक करूंगा यहाँ पर आप देखेंगे कि भई हम आ चुके हैं इन बॉक्स के अंदर हमारे जीमेल के और यहाँ पर एक इमेल भी आ चुका है गूगल की कम्यूनिटी की तरफ से welcome राइट वे अपना खुद का तो आप यहाँ पर एड प्रोफाइल फोटो में जा सकते हैं यहाँ पर कुछ फोटो उन्हों ने दिये लेकिन हम जाएंगे प्रॉम कंप्यूटर और अप्लोड फ्रॉम कंप्यूटर में जाकर जहां पर भी आपके पास आपकी फोटो अवैलेबल वह इस अपर रख सकते हैं यह फोटो यहाँ पर अपलोड हो चुका है उसने बोला कि कॉप कैसे रखना है ख्रॉपिंग कर सकते यहां से यह दे के कॉपिंग का आइकोन आच कि छोटा बड़ा आपको कैसा नीचे से कॉप कर नाहां आपको लगता है बहुत बड़ा दिख रहा यह देखिए और थोड़ा सा छोटा करना है तो यह crop कीज़ रोटेट भी कर सकते हैं save profile picture और यह profile picture यहाँ पर अभी add हो जाएगा चल भूम हो गया got it यह देखिए profile picture अभी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है हो गया profile picture तो add हो गया अब यह तो profile picture हमने add किया अब हम जानते है इस panel के बारे में सबसे पहले यहाँ पर compose बटन दिया है compose बटन से हम नया email compose कर सकते हैं किसी को भी email बेजना है तो यहाँ से हम बेज सकते हैं मैं दिखाऊंगा कैसे बेजना है पहले इसकी information बताता हूँ attain box म में आयह хو़ँ mail आपको दिखाए देगे राइट यहाँ आयहाँ mail आपको यहाँ पे दिखाए देगा इस में inbox में तीन टाइप है primary, social, promotion, email यहाँ पर दिखाए देगे क्लिक करता हूँ यह देखी है यहाँ पर star है इस पर मैं star करता हूँ तो star में यह email यहाँ पर मिल जाएगा ओके राइट यहाँ आपको मिल रहा है email और अगर मैं star से इसे हटा देता हूँ दुपारा मैं इस पर inbox में star पर click आ तो अभी कुछ नहीं है आप तो आप कोई important email से उन्हें आप star में रखना चाहते हैं तो आप star में रख सकते हैं और इसमें भी multiple star होते हैं जो कि मैं आपको आगे gmail के tips में बताऊंगा जिसमें 11 important tips बताने वाला तो उसमें मैं cover करूंगा यह वाला और यहां पे right side में आपको email delete करने के लिए option आ रहे हैं कि इसको delete करने तो आप यह से delete कर सकते हैं आप इसको snooze करके रखना चाहते हैं अब यह snooze क्या होता है basically star के नीचे option दिया है snooze पे अगर आप click करते हो तो यह अभी तो आपको email आया है लेकिन अपने email account mobile पे login किया तो क्या होगा कि फिस से आपको क्या करेगा कल 8 बजे यह sno चला गया लेकिन यह कहां पे चला गया स्नूज में स्नूज किया न यह देखिए email है आपके अभी पढ़ सकते हैं लेकिन आपको यह snooze यह alert देगा जैसे आपका alarm करता है आपको snooze देता है कि हालरम हो गया तो आपने उससे snooze पर रखा तो बार बार पाच पाच मिनिट म कल 30 जुन को मुझे शाम को 8 बजे फिर से mobile में अगर लोगी न तो email दिखाए देगा कि हाँ यह नया email आ चुका है या फिर यह inbox में आ जाएगा कल ओके याद रखिए आपे तो एमटी है लेकिन हो inbox में आ जाएगा तो snooze आपको आईडिया आ चुका है कि snooze क्या होता है सेन मतलब अगर हमने compose में से कोई email बेजा, compose के email को बेज दिया तो सेन में दिखाए देगा और compose में जाकर save किया तो drops में दिखाए देगा आदा email जो बेजाए नहीं है, drops में आ जाएगा ओके और यहापे more में कुछ options है जिसमें आपको important emails भी आप यहापे mark करके रख सकते है चैट से schedule email कर सकते है आपे, तो email कैसे schedule करना है उसका भी मैं आपको detail बता दूँगा, don't worry, all mail यहापे दिखाए देगा, यहापे spam है, spam क्या होता है कि कई आपको email भेजता है तो उसमें attachment रहती है, और ऐसे में Google को लगता है कि यह insecure mail है तो उसे spam में डाल देता है, advertising के mail भी spam म चेक क्या करो है, अगर किसी ने mail भेजा और उसने बॉला कि मैंने mail भेजा है आपको, तो आपने वोला यार मेरे inbox में तो mail नहीं आया, आपने भेजा नहीं है, तो आप पहले एक बार अपना spam भी check कर लो, कभी-कभी spam में आजाता है, spam folder check कर लो, spam में mail आता है और उसे आप तो ऐसे कोई भी e-mail का e-mail भी आप कई भी move कर सकते है अगर आपके spam में कोई e-mail आया है तो और trash अगर इस e-mail को मैं delete कर दे तो यहां से मैं delete किया तो यह यहां पर delete हो गया है लेकिन permanent नहीं temporary यानि trash folder में आपको मिलेगा यह दिखिए तो trash folder में आ चुका है यहां से अगर मैं इसे delete करता है तो यह permanent delete हो जाएगा तो यह trash folder से आप move करते हो यहां पर move to का पे डालना है इसे मुझे डालना है inbox में वापी चलो ठीक है inbox में तो trash to inbox यह देखिए inbox में वापी सा गया तो इधर से उधर email आप भेज सकते है यह move कर सकते ह है और nap folder भी दायर कर सकते है basically आपको यह overall idea होना चाहिए कि इसमें क्या-क्या options है अब यहां पर compose में मैं क्लिक करूँगा और पहले email भेजना सीखेंगे है right compose में पहले email भेजना आना चाहिना हमें तो मैं जैसे compose पर क्लिक करूँगा यहां पर देखिए एक dialogue box आ रहा है अब इस dialogue box में आ जाते है जारा zoom कर लेते हैं यहां पर two two में उसका email id लिखेंगे जिसको हमें भेजना है right तो मैं यहां पर email id लिख देता हूँ एक learn more pro help at the rate gmail.com ओके इस तरह से मैंने email id पूरा लिख दिया two में जिसका email id में लिखना है उसको चला जाएगा और मैं चाहता क्या और और एक person है उसको भी बेजना है साथ में तो मैं कॉमा करूंगा और यहां पर उसका email id लिखूंगा right ऐसे जितने भी आप बेजना चाहते है यहां पर two में add कर सकते हैं लग बग 500 email address आप two में add कर सकते हैं 500 से जादा नहीं right तो उससे जादा आगे जाता ही नहीं फिर 500 email id यहां पर two में एक साथ add कर सकते हैं लेकिन अभी यहां पर एक और option दिया है cc इसे भी समझ लिए और bcc मैंने click किया अब यह cc और bcc क्या होता है basically cc यहने की carbon copy and bcc यहने blank carbon copy अब क्या होता है कि कई बार हम जो mail कर रहे हैं यह suppose एक company के particular person को कर रहे है और आपको लगता है कि इस person के साथ साथ उसका जो manager है एक company का employee को आप कर रहे हो customer care है suppose और आपको लगता है कि आपके बस manager का email id तो आप manager को cc में रखो कि मैंने इस employee को यह काम बताया था या फिर यह मैंने ही किया था तो manager को अगर आप cc में रखो कि तो उसको पता चलेगा कि भई हाँ यह काम इस employee को यह काम इन्होंने assign कर दिया है और यहाँ पे bcc में क्या होता है blank carbon copy आपको लगता है कि भई उपर जो email id मैंने लिखे उनको ना पता चले कि भई इसको भी मैंने बेजा है देखिए अगर आप cc में email id रखते हो मैं यहाँ पे कुछ भी रख देता हो यहाँ आप admin at the rate course pay या कुछ भी है ऐसा email id है course pay.com हो गयरा है ऐसा example email id लिया मैंने तो यह email id पे क्या होगा कि इसको पता चलेगा course pay.com admin को पता चलेगा कि learn more pro को 2 में रखा है मुझे cc में रखा है यह email या फिर learn more pro help को भी पता चलेगा कि cc एक copy इसकी manager की पास भी कहीं है carbon copy मुझे काम करना तो यह boss को अपने यहां पे रखा है तो ना learn more pro help को पता चलेगा ना admin को पता चलेगा किसी को भी नहीं पता चलेगा कि boss को एक carbon copy भीजी गई है क्योंकि यह blank carbon copy है इनको बिल्कुल नहीं पता चलेगा तो आप चाहते कि एक copy एकदम management को भी चला जाए जो भी senior management है boss है जो भी dependent है आपको bcc अगरा add करना है नहीं करना है cc bcc और करना है तो कर सकते है नहीं add करना है तो skip कीजिए और automatic answer होगा और click करोगे तो add कर सकते है तो idea देदी है मैंने cc और bcc होता क्या है carbon copy और bcc blank carbon copy राइट जो cc में email आड़े रखते है उसको यह पता चलता है कि भी यह task इसक को भेज curls बेज आनस तो यहां पर आपको subject लिखना है अभी तो अगर आप जॉब के लिए apply कर रहे है या किस को payment के लिए reminder कर रहे हो तो वैसे कुछ आप subject लिख सकते है reminder about payment dues राइट इस तरह से आप लिख सकते है payment due तो payment dues के परे में reminder आप दे रहे हो यह subject आप लिख सकते हो और यहाप फिर आप लिख सकते हो hello sir or madam hello sir or madam यहाप बाकी का पूरा लेटर आ जाएगा जो भी आप यहाप लिखना चाहते है पूरा फॉर्मैट आप लिख दो पिलाल मैं यह पूरा फॉर्मैट नहीं बता रहा हूँ लेकिन hello sir or madam your last day of payment is like like this ऐसा your due due amount is your due amount वगेरा आप लिख सकते हैं मैं बस example बता रहा हूँ और पूरा amount लिखो और last में यहाप सिगनेचर वगेर आप आड कर सकते हैं वह सिगनेचर आइड कैसे करना है मैंने आगे बताया आपको कि यहाप हर एक email में आपका एक signature कैसे आ सकता है multiple signature कैसे आड करते हैं तो आगे Gmail tips में मैं आपको बताने वाला हूँ तो यहाप फिलाल आम लिखते हैं thanks and regards thanks and regards जैसे मैं लिखूंगा यहाप आटोमेटिक भी यहाप सजेस्ट करता है आपको Google और मैं यहाप लाम लिख देता हूँ मेरा ठीक है चलो यहाप यह सब हो गया email अब मैं send कर सकता email को लेकिन एक मिनिट रुकिए यहाप एक option भी दिया है आपको attach file और उसके बाज़ों में एक और option है जो मैं यह भी बताना चाहूँगा basically यहाप आप चाहते हैं कि यह particular चीज थोड़ी सी अलग दिखे तो आप उस font वगेरा apply कर सकते हैं okay यहाप attachment option दिया है कि आप चाहते एक file भी attach करो यह particular bill है वो मैं attach करना चाहता हूँ तो मैं attach में जाऊँगा मेरे पास कोई PDF पड़ा है कोई भी photo PDF कुछ भी पड़ा है तो मैं उसे attach करूँगा अब यह photos मैं attach कर दे तो ठीक है दिखा तो हमें आपको य देखे यह attach हो रहा है यहाँ तो यह image भी उनको attach होके चले जाएगी this is just example right याद रखिये उसके बाद एक और option आ रहा है यहाँ पर insert link यानि कि आप यहाँ पर link add कर सकते link यानि कि ऐसे यह example ले लो कि आपको please click here to login and check your details click here to login मैंने ऐसा link दिया है तो यहाँ पर इसे मैं select करू इसे से ले करके insert link पे जाओंगा और insert link पे यहाँ पर मैं website की link डाल दोंगा मैं suppose अभी यह website की link डाल देता हूँ कोई भी एक link ले लो बागी example के लिए और मैं से okay कर देता हूँ यह देखिये right click here to link यह link भी यहाँ से आप insert कर सकते आप यहां से insert emoji कर सकते आपको लगता है को image insert करना है कोई smile वाला कोई कुछ भी ऐसा या professional में तो ऐसा कुछ image insert नहीं करते हैं हम लोग लेकिन करना है तो आप कर सकते यहाँ पर दिखाए दे रहा है आचुका है okay उसके बाद आपको यहाँ पर आ रहा है insert files using drive drive के अंदर अगर आपने कोई file upload की google drive में यह वाले drive में तो लगबग 25MB तक की file ही attach कर सकते है उससे नीचे 25MB से ज्यादा नहीं याद रखिया तो यहाँ पर आप क्लिक करके 25MB से नीचे वाली file apply करो लेकिन आपके बद ज्यादा बड़ी file है तो आप dry वाली link यहाँ पर insert करो और यहाँ से direct आप insert कर सकते photo अभी मैंने यह जो insert किया नह आगया यह बहुत बड़ा photo है इसकी size आप यहाँ से कम कर सकते है यह मैं यहाँ पर छोटा रख देता हूँ तो आप direct ऐसे photo भी यहाँ पर insert करके रख सकते है उसके अलावा यहाँ पर दिया है toggle confidential mode यह अगर आप on करते है यह और confidential mode में क्या होता है कि यह mail को और secure बनाते हो य और उसे open करने के लिए SMS passcode देना ही नहीं देना है वो आप decide कर सकते हैं नहीं दिया तो वो directly email open कर पाएगा कोई issue नहीं है लेकि एक दिन के अंदर ही open कर पाएगा अगर वो एक तारीक को जाके open करने जाएगा तो वो email delete हो जाएगा right मतलब यहाँ पर email रहेगा नहीं expiring one day य की दिन के अंदर उसको कल के कल email देखना है उसके बाद वो inbox में नहीं रहेगा अगर हम SMS passcode रखते तो एक SMS passcode आ जाएगा particular उसको और वो passcode डालने के बाद ही वो क्या कर सकता है उस email को open कर सकता है SMS passcode दिया जाता है इसके साथ तो Google की तरब से आगए देखे जनरेटेट Google तो यहां पर आप सेव करते और उसे सेंड करते तो वो यहां पर basically email एक दिन के अंदर उपन कर पाएगा यह देखे न यह पूरा confidential mode में ने रगा है और यह नहीं रगाना है तो यह close कर दो हट गया यहां पर रखना चाते है नहीं रखना चाते है आपके उपर try ज़रूर की और insert signature भी दिया है अगर आपने signature बनाया है तो आप यहां से signature ले सकते है नहीं बनाया है तो manage signature में जाईए और अपना खुद का signature तयार कीजिए यह देखिए यहां पर जाकर signature आप तयार कर सकते है जो आगे चल कर मैं आपको बताने आ आप टिप्स में ओके तो फिलाल यह सा सुबह जाना चाहिए या फिर afternoon में जाना चाहिए Monday जाना चाहिए या pick and date and time यहापर date and time भी pick कर सकते है वो particular date and time पर जाएगा अगर आप अभी send करते हो तो यह अभी चला जाएगा याद रखिए और आप delete करना चाहते है तो delete हो जाएगा discard dropped यहापर delete हो जाएगा और अगर इसे close कर देते हैं अपने send भी नहीं है close किया तो यह drops में पढ़ाइगा drops में दीखे लहाप सहािए जो करनना यहाप ikiमेइल यह आमाउंट गलत डाला है, send किया और आपको तुरंत याद आया, तो undo options पे यह आपे undo करो, यह undo हो जाएगा, और यह undo थोड़ी देर के लिए रहेगा, 5 seconds के लिए, उसके बाद, यह undo गायब हो जाता है, फिर वो चला गया समझो, फिर undo नहीं कर सकते, एक बार गया तो गया, क्योंकि additional tips, separately मैंने उसको रखा है, okay, तो यहापे मैं send button पे click कर देता है, यह email send हो चुका है, और यह sent मैं आपको दिखाए देगा, right, okay, that's it, तो email कैसे send करना है, basically आपको समझा है, बाकी सारी चीज़े जो है आपको यहापे R&D करके देखने मिलेगी, मतलब email search कैसे करते है, यह आप खुद से search करके देख सकते है, यह चीज़े यहापे आपको मिलेगी, सीखने के लिए R&D कर, तो अब आपको बहुत सारी चीज़े पता चली, email completely use करना आपको पता चला है, basically मैंने बहुत सारी चीज़े यहापे बताई कि email कैसे send होता है, inbox में email आने के बाद कैसे read क आपको पता होनी चाहिए, आपको क्या सब को पता होनी चाहिए, तो चलीए, शुरू करते है, Gmail की important tips. Tips number one, जिसमें मैं आपको बताने वालाओ, कि अगर आपको एक email बार-बार लिखना होता है, आपके clients के लिए, आपके धेर सारे client की list या email list आपके पास है, और उन्हें आपको एक email बार-बार भेजना है, तो आपको बार-बार copy paste करना पड़ता है, तो यह सब करने के ज़रू एक scenario समझ लेते हैं, जैसे यहां पर मुझे मेरे students से बार-बार email आते हैं, कि how do I get my certificate, certificate कैसे download होगा, learn more pro website की उपर, तो यहां पर इसका solution यह, कि मुझे क्या करना पड़ता है, यह email मैं open करूंगा, फिर मैं यहां पर reply button पे click करके, यहां पर certificate download कैसे होगा, उसकी information पूरी की प click कर दोंगा, तो यहां पर मुझे बार-बार copy paste release करना पड़ेगा, अगर छोटा बड़ा मेल है, तो मुझे type भी करना पड़ेगा, तो ऐसे में मुझे बार-बार type करना या copy paste करना नहीं है, तो मैं email का template से use करूंगा, कैसे मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले आप यहा करने के बाद आपको बहुत सरे और भी टैब मिलेंगे, जिसमें आपको जाना होगा, एडवांस की उपर, look at here, एडवांस, यहां पर एडवांस की उपर आप क्लिक कीजिए, तो मैं यहां पर क्लिक कर रहा हूँ, जैसे मैं क्लिक करूंगा, यहां पर धेर सरे और भी options आए करने पड़ेगी, जो भी आप changes करते हो, वो यहां से आप save करोगे, save changes बटन पर मैं यहां पर क्लिक कर रहा हूँ, और दुबारा मैं अभी inbox में जाता हूँ, जिसको भी मुझे reply देना है, जैसी email को reply देना था, मैं reply में जाओंगा, पहले, पहले इसे मैं यहां पर email टाइप templates में जाकर यहां पर save draft as a template करके option आपको मिल रहा है, यहां पर आप click करके save new template पर click कीजिए, और इसको क्या नाम देना है, वो आपके ऊपर है, तो यह मैं रखना चाहता हूँ, how do I get certificate नाम का reply है, या फिर आरीर करके रखेंगे, या फिर इस तरह से, तो आप जो भी रखना पर मैं जाता हूँ, उसे open करता हूँ और reply button पर जाता हूँ, तो यहां पर मुझे face से दुबार पेश करने के ज़रूरत नहीं, यहां पर मैं जाओंगा, templates मुझे directly, how do I get certificate नाम का template मिलेगा, जैसे मैं इस पर click करूँगा, यह देखिए, यह यहां पर पुरा load होगा, यहां स मैं send button पर click कर सकता हूँ, बार बार मुझे copy और paste करना ज़रूरी नहीं है, या फिर मैं इस template को delete करना चाहता हूँ, या कुछ नया save करना चाहता हूँ, यहां पर सारे options आपको मिल जाते हैं, तो इस तरह से आप template add कर सकते हैं, delete भी कर सकते हैं, और template का use क्या होता है, आपको भी समझाओगा, tips number two, यह भी interesting tips है, इसमें मैं आपको बताओ कि अगर आपको कल सुबह office में late आना है, और आपको लगता है कि यार सुबह 9 बज़े एक client को mail जाना चाहिए, तो आप इसे schedule करके रख सकते है, Gmail के schedule feature से, जहां Gmail में कोई भी email आप schedule करके रख सकते है, जो time पे आ आपका client, suppose, दूसरे देश में आने की, अमेरिका में है, तो अमेरिका में आपको उनके morning में email भेजना है, तो आप यहां से आज शाम को schedule करके रखोगे, उनका जो morning जब होगा, तो उनको email automatically hit होगा, अगर अपने ओ time properly schedule करके रखा है, तो यह schedule कैसे उज़ करना है, practically ज़र स्क क्लिक किया है, compose बटन पर क्लिक करके मैंने email भी लिख दिया, email address, subject और कुछ यहां पर email के अंदर content डाल दिये, अब मैं यहां पर send बटन पर नहीं क्लिक करूँगा, क्योंकि मुझे यह बेजना है कल सुबह 7 बज़े, यह एक specific date or time पर बेजना है, तो मैं यहां पर drop down arrow जो द दिखाए दे रहा है, this morning, this afternoon, Monday morning, कब आपको करना है, right, so pick date and time में जाकर आप खुद कस्टमाइज date और time select कर सकते हैं, जैसे मुझे 7 तारिक को 7 चार एम को भीजना है, या फिर कुछ और अलग timing भीजना है, तो यहां पर मैं time भी select कर सकता हूँ, type कर सकता हूँ, basically, तो यहां पर अलग लग date दी है, और आप schedule send button पर click करते ही, यहां पर schedule हो जाएगा, यह देखे, view message button आ रहा है, यहां पर view message button पर click करके, मैं आपको दिखा तो यह देखे, right, कभी का यह schedule हो चुका है, यह बता रहा है, और इसे आपको cancel कर देना है, तो यहां पर cancel send button है, यहां से आप cancel इस तरह से email आप schedule कर सकते हैं, दोस्तों, आपको एक important email भीजना है, और अपने email proper लिखा है, आपने check भी किया, कि proper है, सब कुछ proper है, और आपने send button पर click किया, और तभी आपको पता चला कि यार, नहीं नहीं, एक spelling mistake हो गई, या कुछ तो गलत है उसमें, या कुछ add करना रह है, तो अभी आप सोच रहीं, यार, मैंने तो email send कर दिया, तो मैं आपको कहूंगा, don't worry, अपने अगर send button पर click किया है, तो email को आप undo भी कर सकते है, जिया, यहाँ यहाँ पे भी undo पंडू होता है, undo नहीं, sorry, undo redo, यहाँ पे भी आप undo कर सकते है, जो भी भी भेजी गई चीज अभी आपने एक email लिखा, प्रॉपर लिखा, आपको ऐसा लगता है, कि आपने प्रॉपर लिखा और आपने यहाँ पे send button पे click कर दिया, जैसे send button पे click किया, आपको याद आए क्यार, subject में यन्तो रहे गया, instruction में, right, तो यहाँ पे देखिए, left bottom corner में आपको एक undo button आ रहा है undo button यहाँ पे आप click कीजिए, जैसे आप undo button पे click करोगे, यह mail उसके inbox में नहीं जाएगा, right, आपकी inbox में दुबारा वापीज आ जाएगा, undo button यहाँ पे भी undo दिया गया है, basically यहाँ पे मेरा yen रहे गया था, मैं इसे correct करूँगा, और फिर यहाँ पे send button पे click करूँगा, जैस पास ज्यादा seconds रुक रहा है, आपके पास 5 seconds ही रुकेगा, क्योंकि यह default 5 seconds ही रहता है, Gmail आपको 5 seconds ही आलाओ करता है, अभी देखिए, अभी तक है मेरे पास यह, तो यहाँ पे मैं अंडू करूँगा, तो यह दुबारा यहाँ पे आ जाएगा, तो यह मैंने ज्यादा टा जाकर यहाँ पे आप देख सकते हैं, अंडू सेंड करके एक option आपको directly सामने मिल जाएगा, यह देखिए, फोकुस कर दो, अंडू सेंड, मैंने इसे रखा है 30 seconds, आप इसे 5 seconds, default भी रख सकते हैं, यह default 5 seconds ही रहता है, तो आप यहाँ पे चाहिए, तो बढ़ा सकते हैं, कम कर आएगा, और इसका क्या यूज है, मैंने आपको बता दिया, tips no.4 में मैं आपको बताओ, कि Gmail पे आपका ज्यादा काम है, तो आपको Gmail का डार्क थीम आउन करना चाहिए, जिससे आप Gmail पे घंटों भी काम करें, तो आपके आखों पे एफिक्ट नहीं आएगा ज्यादा, तो यहाँ पे see all settings करके option मिलेगा, see all settings में आप click करोगे, तो आपको themes करके last make option मिलेगा, यह देखिए, themes, यहाँ पे आप click किजिए, set theme पे आपको click करना होगा, right, सारे options सामने सामने आपको मिल जाते, और जैसे इस पे click करोगे, नीचे आप scroll करोगे, तो यहाँ पे आपको dark theme करक option मिल जाएगा, यह देखिए, यह default theme है आपका website में और यह dark theme पे आप click करोगे, यह dark theme यहाँ पे apply हो रहा है, आप चाहिए तो रखिए, नहीं चाहिए तो आप इसे दुबारा default theme पे click करके save कर सकते, तो इस तरह से dark theme में यहाँ पे आप apply कर सकते है, tips नमर 5 में मैं आपको ब screen के पर, तो भाई अभी आपके बस internet नहीं हो सकता है, कभी-कभी आपको लगता है, तो भी आपके बस जो email आचुके है, उनको आप access कर पाए, जो नए है वो तो नहीं है आएंगे, आपको इस internet कर निठ होगा तब ही आएंगे, लेकिन जो अभी email आपके पास है पड़े see all settings के अंदर offline करके एक option मिलेगा, themes के बैजुमी, यह देखिए, यहाँ पर offline बटन पर मैं click करूंगा, enable offline email करके option यहाँ पर मिल जाता है, इस पर आपको check करना होगा, यह check किजे, चेक करते ही वो बताएगा कि कितनी size हो occupy करने वाला है, आपकी computer के अंदर यह दिखाई दे र साथ में आप attachment भी चाहते है, क्या मतलब उस email में अगर किसी ने file बीज़ी है, तो वो भी साथ में download होगी, क्या चाहते है तो यह check कीजे यह नहीं चाहते है, तो uncheck कीजे, इस तरह से, और यह आप एक और interesting option दिया है, कि अगर आप इस computer से Gmail से logout करते है, तो आपका वो data offline computer में रखना है या नहीं रखना है, keep offline data on my computer, remove offline data, जब आप logout करोगे तो यह data भी remove करेगा, यह security reports की वज़े से रखा गया है, तो यह आप जैसे सब कुछ setting करोगे, save button पे click करते ही, यह save हो जाएगा, setting, लेकिन आपको email access करना रहेगा next time, internet नहीं है, तो आपको बस यह address type करना रहे यह setting अगर आपने on किया है, तो यह setting on करना मत भूलेगा पहले दोस्तो, मैं हमेशे कहता हूँ कि computer पे smart work करना है, तो keyboard का जादा स्यादा इस्तमाल करो, तो आप Gmail में भी keyboard का इस्तमाल कर सकते है, और keyboard की shortcut keys use कर सकते है, और keyboard की shortcut keys, Gmail में कैसे enable करना है, इसे मैं practically दिखाऊंगा, लेकिन एक important information मैं बताऊंगा, कि recently मैंने keyboard की उपर एक complete वीडियो बनाया था, जहापे keyboard की A to Z shortcut keys मैंने explain की थी, 104 keys का क्या use होता है, practically हरे key को मैंने दबा दबा के बताया था, तो उसका वीडियो उपर i button पर आपको मिल जाएगा, या पर description में भी मैंने link दी है आपके लिए, क keyboard की सारी keys हम कैसे इस्तमाल करते हैं, फिलाल तो हम Gmail के अंदर keyboard shortcuts कैसे enable करेंगे, यह practical screen पर देखते हैं, तो Gmail में fast काम करना है, तो shortcut keys तो Gmail के आपको पता होनी चाहिए, लेकिन इतनी सारी shortcut keys आपको कैसे पता होगी, पता होगी, shift और question mark बटन दबा के, आप keyboard पे shift और question mark दबा is, यह आपसे ओम अधिखाईगा कि इसके लिए, जी सारी shortcut keys आपको रहती है, उसके अलावा और advanced shortcut keys अगर आपको चाहिए, तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है नीचे एक enable बेटन, जिस पर आप इनेबल करते ही, यह वाली shortcut keys नीचे जी दिखाई रहा है, यह बी एने तो दोस्तो अगर मुझे फास्ट इमेल पढ़ने हैं जैसे मैं ये इमेल पढ़ना चाहता हूँ जो भी इमेल मैं उपन करता हूँ पढ़ना चाहता है जो की मेरे केस मैं अभी यहाँ पर इनैबल नहीं है तो आपकी केस में भी नहीं है सपोस्थ आप जाएंगे शेटिन्स के इंदर देखें द्यान से फिर सेेटिंग हम सीख रहें एक रहें सेटिंग्स में जाना है see all settings में दुबारा वहां पर ही जाना है जहां पर हम जाते हैं और inbox में क्लिक करना इस बार inbox में जब आप क्लिक करोगे तो यहां पर नीचे एक option मिल जाता है आपको enable reading pane यह options को आप चेक कीजिए यह आपको पूछेगा कि भई आपको right inbox रखना है below inbox रखना है reading pane directly default यह on हो जाएगा लेकिन मैं no split रख देता हूँ और save changes बटन पर click कर देता हूँ अब मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि यहां पर मुझे reading pane का option चाहिए था अब देखिए reading pane का option आ चुका है reading pane की मदद से reading pane आप यहां पर click करके on off कर सकते हैं तो tips no 8 में मैं आपको बता हूँ कि आपके email को आपको customize करना है थोड़ा सा user friendly बनाना email id आप बना सकते हैं जीमेल के अंदर user friendly email id मतलब जो existing email id उसे थोड़ा सा customize भी कर सकते हैं उसमें कुछ चीज़ा add भी कर सकते हैं कैसे देखते स्क्रीन के उपर तो जीमेल में email भी customize कर सकते हैं किस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर आपको email id दिखाई दे रहा है learn more 7020 और मैं क्या करना चाता हूँ यह पढ़ने के लिए थोड़ा सा difficult लग रहा है तो मैं learn के आगे dot add कर रहा हूँ more के आगे भी dot add कर रहा हूँ तो इससे क्या email id पढ़ने के लिए easy होगा और यह valid email id रहेगा क्योंकि email यहाँ पर dot skip कर देता है यह email id वही है learn more 7020 बस मैंने यहाँ पर पढ़ने के लिए आसान हो इसलिए मैंने क्या क्या ask में dot add कर दिया है या फिर इस email id में कुछ आप इस तरह से भी कर सकते हैं जैसे यह dot मैं हटा देत मेरा email है तो मैं मेरा नाम भी आगे एड्ड करना चाहता हूँ तो मैं इस तरह से मेरा नाम भी आगे एड़ कर सकता हूँ DieIA तो plus के बाद के जो भी character आप एड़ कर रहे हूं यहाँ पे तो यह character यहाँ पर ignore हो रहे हैं याद रखिए plus के बाद के character प्लस और plus के बाद के character सारे ignore हो जाते हैं यह email id वही है learn more 7020 लेकिन plus के बाद आपने लिखे हूए character ignore हो जाते हैं जैसे example के लिए मैं क्या करता हूँ इमेल के उपर एक email send करके देखता हूँ यह email बैसिकली है और copy paste कर देता हूँ मैं इसे और यहाँ पर मैं hello subject क्लिक देता हूँ देखते हैं यह email आ रहे की नहीं आ रहे send button पर मैं click करता हूँ तो जैसी यहां पर इनबोक्स में आके देखूंगा तो यहां पर देख सकते ही email आ चुका है और मैं click करूंगा यहां पर email देख सकते हैं दौनों के दोनों email उना यहां पर Dáला था दो मुझक है, यह फिल्टर के लिए भी easy होगा अगर मुझे core space related email filter करने तो मैं filter भी लगा सकता हूँ यहाँ पर filter लगा कि उस particular plus की बाद का जो नाम अड़ किया है उससे भी filter किया चाह सकता है तो यह इसका benefit होता है basically अगर आप customize email करना चाहते तो इसका इस्तमाल कर सकते है email की inbox में जितने भी email आते है हम उन्हें क्या करते है star करके imp करके record करके रखते है लेकिन इस star को भी अलग-अलग color में आप वहाँ पर highlight कर सकते है क्या आपको पता है नहीं पता है तो multiple star कैसे highlight करने है मैं आपको screen पर दिखाता हूँ तो अभी हम star से messages organize कर सकते है usually हम क्या करते है यहाँ पर click करके single यह एक ही star देते हो दुबारा click करेंगे तो यह uncheck हो जाता है यह देखे, click क्या, check, uncheck यह होता है star यहाँ पर यहाँ पर बट मुझे क्या करने multiple star चाहिए तो मैं यहाँ पर settings में जाओंगा उपर देखे, यहाँ पर settings option दिखाए दे रहा है फिर से settings में जाएंगे see all settings में जाएंगे और इसके अंदर नीचे scroll करके यहाँ पर आपको मिल जाएगा यह option stars का, यह देखे star में आपको कितने star चाहिए आप एक-एक star को click करके drop करके उपर रख सकते हैं या फिर four star direct click करोगे तो यह default आएगा और star करेंगे तो पूरे पूरे star आजाएंगे जितने star आप रखना चाहते हैं यहाँ पर रख सकते हैं यह दिखिए star आ चुका है अब मैंने इसे क्या कर दिया है save changes अब मैं inbox में दूबार जाओंगा और inbox में यहाँ पहले click करूँगा star को यहाँ पर लगा सकते अलग-अलग mark यहाँ पर लगा सकते और यह सारी चीज़े आपको जब star पर आप click करोगे सारी email यहाँ पर दिखाई देंगे एक साथ दिखाई दे रहा है जितने आपने email को star किया है वो email यहाँ पर आपको दिखाई देंगे इंट्रेस्टिंग है यह भी चेक कीजिएगा जरूर बही एक प्रोपेशनल email लिखना है तो आपको email में signature आड़ करना आना चाहिए और signature आप multiple भी आड़ कर सकते जिया दोस्तों यह email का interesting features है जरूर देख लेना practically दिखा देता हूँ मैं अभी आपको प्रोपेशनल email लिखना है तो भी signature आड़ करना होगा और multiple signature आड़ कैसा आड़ करते आए देखते हैं यहाँ पर आपको settings में आना है settings में आने के बाद see all settings में क्लिक किजिए तो यहाँ पर नीचे general में ही याद रखिए general में नीचे scroll कर लेना है और आपको यहाँ पर options मिल जाएगा signature का यह देखिए और create new आ रहा है क्योंकि हम पहली बार इसे इस्तमाल कर रहे है create new पर क्लिक करेंगे signature का एक नाम दे देंगे आपको जो भी नाम देना है जैसे मैं यहाँ पर नाम देना चाहूँगा learn more pro okay so create button पर क्लिक कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पर आपको signature details एड़ कर नहीं है बही सपोज आप एड़ कर रहे हो जैसे मेरा signature में बना रहा हूँ तो अपना नाम एड़ कीजिए कंपणी का नाम एड़ कीजिए आपका designation भी एड़ कीजिए यहाँ पर designation एड़ कर सकते हैं आपके contact details में ही है या फिर upload राइट मतलब आपकी बस ड्राइव में इमेजेस है या फिर upload करना चाहते तो आप यहां से upload कर सकते जैसे में यहां पर फिलाल कोर्स पर लोगो एड़ कर रहा हूँ तो यहां पर लोगो आ चुका है and you can manage the size also यहां पर दिखिए large medium small size में यहां पर रख देता हूँ इसका तो यहां पर लोगो भी add कर सकते हैं इसको चाहिए तो आप bold करके रख सकते हैं थोड़ा सा इसमें अलग-अलग formattings आप adjust कर सकते हैं यहां पर align भी adjust कर सकते हैं center में चा आप font भी बदलना चाहते हैं तो font भी बदल सकते हैं तो यह चीज़े यहां पर करके finally यह signature अगर आप बना देते हो तो यहां पर नीचे आप save button पे click कीज़े एक signature अपने बना दिया आपको लगता है कि एक और signature आपको add करना है तो आप दुबारा same settings में ही जाना है आपको ब नया brand है जल्दी launch हो रहा है course pay तो यहां पर मैंने इसके लिए signature बनाना चाहा है तो इसमें मैं नाम देता हूँ suppose मैंने नाम दिया हमारे manager साब का bush बेरे ओके so bush बेरे यहां पर नाम दे दिया then coursepay.com वेबसाइट का address और manager वेगर आप लिख सकते हैं यहां पर इस तरह से मैंन और इसे भी आप save कर सकते हैं अभी signature का use कैसे करेंगे हम तो यहां पर मैं जब compose बटन पर click करूंगा तो नीचे यहां पर दिखाई देगा signature का option insert signature right insert signature पर click करके आप यहां पर no signature दिखाई दे रहा है course pay का रखना चाहते है learn more pro का रखना चाहते है आप जिसका भी signature रखना चा पर जाकर यहां पर select कर के जो भी signature आप यहां पर edit करना चाहते है तो उसको यह signature चला जा यह वाला signature नए user के लिए जाए, तो यह आप यहां से set कर सकते हैं, तो उसके बाद यह set करने के बाद आपको यह save जरूर करना पड़ेगा, save changes करने के बाद जब मैं compose पर click करूँगा, इस बार देखिए, यह signature by default आ जाएगा, क्योंकि मैंने नए email के लिए यहां पर set किया है, और जब मैं किसी भी email के reply पर click करूँगा, तो यहां पर reply के अंदर signature आ रहा है, यहां पर click करके देखिए, यह portion का आ रहा है, right, मतलब यह course पर वाला signature आ रहा है, यहां पर spelling मैंने घलत लिख दिए, यहां पर e रह गया, okay, यहां पर add करके मतलब नहीं हो, signature में जाकर edit करना प आपको बताए, थोड़ा सा pro level पर signature यूज़ करना भी आप समझ गए होंगे दोस्तों, यह थी tips no.10, अब बढ़ेंगे आखरी tips की उपर, tips no.11 की तरफ, अगर आप vacation पे जाते हो, और आपको लगता है कि मैं vacation पे जाने के पाद जितने भी email आते हैं, उन्हें एक automatic reply जाए, त तो भई आप गए हो चुट्टी पे और आपको करना है यहाँ पे अभी आपकी email पे auto reply मतलब vacation responder चुट्टी पे जाने के पाद तो settings में जाओ और see all settings में जाओ, वही general में आपको नीचे scroll करना है और आपको एक option मिलेगा vacation responder, यहाँ पे नीचे दिखिए vacation responder आ चुका है, मैं इ यहाँ पे on button पे click करोगे तो पूछ रहा है कि भई कब से जा रहे हो चुट्टी पे डाल दो, मैं नो तारिक से जा रहा हूँ, first day, last day अगर आप नहीं mention करना चाहते हो तो आपको manually vacation responder बंद करना पड़ेगा, जब आप वापीस आओगे gmail पे login करोगे तो, और last day भी आपका fix back वागरा वागरा, I am on vacation, I will revert back after few days, like like, ऐसा कुछ भी आप लिखो और यहाँ पे save कर दो, right, and यहाँ पे भी है, एक option, only send a response to people in my contacts, उनको ही भेजो, जो मेरे contacts में है, मतलब जो already save है, जिनके emails मेरे contact में add है, उनी को यह reply जाएगा, और नहे वालों को नहीं जाएगा, लेकिन सबको जाना है, मतलब सबको भीजना है, तो save changes कर लो, आपको लगता है, सबको जाना चाहिए, तो save changes, आप जैसे भी कोई email डाल देगा इसमें, तो उसको auto reply चला जाएगा, कि मैं छुट्टी पे हूँ, इस particular date पे मैं आऊँगा, और आप कुछ और भी, उसमें details add कर सकते, कि तो इसको बंद करने के लिए, यहाँ पे vacation responder बंद कर दीजिए, right, save changes, तो इस तरह से आप यह vacation responder यूज कर सकते हैं, दोस्तो, तो यहाँ पे chrome के shortcuts बताने के लिए, chrome मैंने open रखा है, अब यहाँ पे मैं दिखाता हूँ, पहला shortcut बताने के लिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे learnmore India.in की जगह कुछ और सर्च किया है, जैसे मैंने यहाँ पे सर्च किया है, learnmorepro.com या कुछ और website मैं यहाँ पे open कर रहा हू अलग सा कुछ भी सर्च कर रहा हूँ, तो इसके पहले जो website अलड़ी विजिट थी, वो मुझे यहाँ पे मिलेगी, मैं यहाँ पे back button पे click करूँगा तो, लेकिन मैं keyboard से करना चाहता हूँ, यह back button नहीं करना चाहता हूँ, keyboard से, तो मैं keyboard पे alt और left arrow दबाऊँगा, यह देख सकते, alt left arrow, alt right arrow, तो आपको यहाँ पे mouse की जरुवत नहीं है, यह बात याद रखना है, अब यह जो screen दिखा दे रही है, मुझे इसको full screen में देखना है, suppose मैंने कोई channel विजिट किया, उसे full screen में देखना है, तो मैं app 11 button प्रेस करूँगा, app 11, यह देखिए, अब यहाँ पे क zoom करना है, जैसे कुछ भी, तो मैं control plus button दबाऊंगा, यह देखिए, control plus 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 plus, यह zoom हो रहा है, right, browser में zooming, आप इस तरह से बढ़ा सकते, control minus से zoom out कर सकते, यह देखिए, zoom out, okay, तो यह banner zoom out नहीं हो, लेकिन बाकी options आप देख सकते, पूरा zoom out हो चुका है, और मैं control zero press करूँगा, त अगर control zero आप प्रेस करते हो, बैं directly fit in window हो जाएगा, जितना normal zooming रहता है, hundred percentage, उसमें आप यहाप लोट होगे, right, उसके पास ऐसे आप यहाप देखोगे, कि मेरे पास एक, दो, तीन, चार टैब उपन है, यहाप और भी टैब मैं उपन करूँगा, तो मुझे इन टैब की बी आप याद रखना है, दूसरा है, कि एक number का tab आपको open करना है, तो control one, दो number का है, तो control two, मुझे भी direct 3 number पे जाना है, तो मैं page up, page down नहीं करूँगा, control three, directly 3 number page पे आजाओंगा, control four, directly 4 number page पे आजाओंगा, control one, directly 1 number page पे आजाओंगा, तो इस तरह से आप control button press करके, control one, two, three, के अलावा, keyboard पे आप control और tab बड़म प्रेस कीजिए, control tab ये दिखिए, control tab आप आगे आगे जा रहे हो, page up, page down की जगह, आप control tab, control tab कर सकते, लेकिन पीछाने के लिए control shift tab, control shift tab, control shift प्रेस करना है, tab बड़म प्रेस करना है, तो control page up, page down करो, control shift, tab करो, या control tab करो, या फिर control one, two, three four, ऐसे आप करो, जितने भी आपके या पर tab open है, उसके अंदर switch होने के लिए, okay, उसके बाद या पर मुझे history अगर delete करना है, तो control h बटन में प्रेस करूँगा, और या पर जाकि history delete करूँगा, right, ये मैंने आपको पहले भी पताया है, starting में की history होता क्या, basically, और मुझे browsing data प प्रेस करते हो, तो ये clear browsing data, जिसमें cookies, browsing, histories वगरा वगरा सारी चीज़े या पर आप clear कर सकते है, उसके अलावा मुझे ये bookmark hide and show करना है, ये जो दिख रहा है, तो control shift B से hide and show होता है, ये तो मैंने पहले भी बताया आपको, लेकिन इस bookmark में अगर कुछ चीज आड करना है, ये जो search किया हुआ, ये add करना है, ये तो बहुत बड़ा है, ये add करना है short channel मुझे इस bookmark में, तो मैं क्या करूँगा, keyboard पे control D button press करूँगा, control D button press करते ही, वो पूछेगा कि भई, ये ये bookmark में ये add करना है क्या, आप जैसे इसे done करोगे, तो ये bookmark में add हो जाएगा, अब ये add कहां पर हुआ है, यह तो नहीं दिख रहा है, ये add यहाँ पर होता है, ये दिखिए, यहाँ पर धेर सरी चीज़े, यहाँ पर पहले से bookmark में, ये दिखिए न, last में आपको learn more shots add होते दिखाए दे रहा है, चुले एक और add करके अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये learn more for all courses, इसको मैं select कर रहा हूँ, इस tab में आ चुका हूँ, ctrl d button में प्रेस करता हूँ, यहाँ पर मैं done करता हूँ, यहाँ जो भी नाम में रखना चाहता हूँ, यह दिखिए, यहाँ नाम रखूँगा और done button पे मैं click करूँगा या पिर may enter button प्रेस करूँगा तो भी चलेगा कीबोर पर अगर आपको करना है तो उसके बाद आपको यहाँ पर यह इन options पर जाना है और नीचे देखिए यहाँ पर यह एड़ हो चुका है दिखाए दे रहे हैं तो इस तरह से आप इसे एड़ कर सकते हैं आपके बुकमार्क में बटन से बुकमार्क में आपने जो विजिट पेज किया है जो भी टैब आपका उपन है उसे एड़ कर सकते हैं और अगर आपको लगता है कि यार रिमू करना है जो एड़ किया हुआ तो आपको कंट्रोल शि यहां से आप यहां पर क्लिक करके इसे यहां से डिलीट कर सकते हैं आपको यह Ctrl-Shift-O समझ में आया होगा Ctrl-Shift-O से आता है Bookmark Manager जिसमें आप जो चाहिए वो चींजे कर सकते हैं उसके बाद आपने यहां पर कुछ डाउनलोड किया है तो डाउनलोड में जाने के लिए Ctrl-J बटन प्रेस कीजिए यहां पर अपने जो जो डाउनलोड किया है यह देखिए मैंने अनिदेज डाउनलोड किया था मैंने अपीज अब्दुल कर आपने इमेज डाउनलोड की थी तो मैं यहां पर जाता हूँ फिर मैं सर्च करता हूँ तो इस अच्छा मैं गूगल पर डिरेक्ली सर्च करना चाहता हूँ तो मैं कोई भी टैब में हूँ सपोज मैं इस टैब में हूँ कुछ भी नहीं है और मैं नीचे करसर है मेरा इधर किदर भी तो मैं control K दबाऊंगा कोई भी टैप में यह तो Google का यह टैप है मैं इसमें जाता हूँ सपोल मैं यहाँ पर अभी control K दबाता हूँ तो यह search on Google आता है देखिए Google पे क्या search करना चाहते है आप Google पे मैं search करना चाहत हूँ real tutorial देखते है real tutorial के बारे में क्या आता है real tutorial ओके उसके वीडियो जा रहे है तो आपको दिखाए दे रहा है control K बटन प्रेस करने से Google पे directly search होता है control K यह याद रखिए या control E बटन आप प्रेस करते हो तो यह देखिए search on Google Google पे search होगा यह directly control K यह control E याद रखिए आपक tab में आप हो directly Google search में जाओगे और आपको कोई website विजिट करने तो आपको यह पे click करना पड़ता है बरवना basically आप click करोगे फिर website का नाम लिखोगे तो आप control L बटन दबा दो directly आप address बार में जाओगे दिखिए आपका cursor यह पे नीचे कई पे भी click है अभी यह select नहीं है आप साइड मुझे open करनी है लेकिन यहाँ पे प्लस पे click करना पड़ता है ने टैब में जाने के लिए तो मैं control T बटन दबा दूगा ने टैब में जाने के लिए Ctrl-Shift-T बटन दबा के इसे ऐसा reopen कर सकते है Ctrl-Shift-T याद रखिए Okay, clear है? Right Ctrl-T से नया tab आता है Ctrl-W से close होता है Ctrl-W से close किया Ctrl-Shift-T से reopen वही close tab Clear है आपको यहां तक तो clear हो चुका है चलो ठीक है अब उसके बात की जो shortcut किये है Ctrl-T से यहाँ पर टैब open होता है Ctrl-N से नया open होगा window यह देखिया ब्राउजर के नया window open हो रहा है यह पीछे हमारे टैब चलो है एक नया browser का window open हो रहा है वहाँ पर एक new window आ चुका है इस तरह से आप नया window open कर सकते है और यहाँ नया tab open कर सकते है लेकिन आपको लगता है कि यह पूरा window बंद कर देना है तो आप Ctrl-Shift-W प्रेस करेगी क्योंकि Ctrl-W से एक-एक tab close होगा Ctrl-Shift-W से यह पूरा window ही बंद हो जाएगा Chrome का नया open हुआ जो window open नया हमने किया था वो open window पूरा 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 close होता है Ctrl-Shift-W से Ctrl-N से नया window Ctrl-Shift-W से पूरा window close कितने भी tab open रहने है तो उसमें पूरा close हो जाएगा तो पूरा Chrome browser अगर close करना है तो Ctrl-Shift-W प्रेस कर सकते है Alt-Tap-Hour भी कर सकते है तो आगे की shortcut कि यह अगर यहाँ पे मैंने कुछ Google पे search किया और यह search मैं चाहता हो open करना लेकिन मैं इस tab में open नहीं करना चाता हूँ अलग सा open करना चाता हूँ तो मैं इसके उपर mouse लाऊंगा और Ctrl-Button प्रेस करके click कर दूँगा यह दिखिए यह नये tab में open हो रहा है नये tab में आपको यह पे दिखाए दे रहा है कैसे open रहा है तो Ctrl-Plus क्लिक करेंगे तो नये tab में open होता है और अगर आपने यहाँ पे कुछ सर्च किया और नीचे आपको scroll करना है तो space button दबा दो space button से आप scroll कर सकते दिखिए scroll करके आप नीचे आ सकते Chrome browser में home और end बटन दबाने से आप scroll भी ऐसा start to end कर सकते दिखिए तो यह सारे Chrome browser के अलग लग shortcut है जो मैंने आपको बता है useful shortcut मैंने आपको बता है तो इनका इस्तमाल ज़रूर कीजी है तो यह ता बड़ा computer basic ग्यान का वीडियो अगर आपको लगता है कि आपकी teaching style बहुत अच्छी है ऐसा लिखने का मन कर रहा है आपको comment में तो लिख दीजिए ना comment लिखिये कैसे है मेरी teaching style comment लिखिये आपके comment का में बहुत इंतजार करता हूं तो थोड़ा सा motivation मिलता है ना दोस्तों आपकी comment से तो दोस्तों के साथ शेयर तो किया ही होगा आपने मैंने starting में बोला ता share करो साथी में like करो और मेरी teaching style पसंद है तो मेरी website चेक करो description में link दीए जहां पे डेर सारे आई उसो certified courses आप घर बैटे बैटे आई उसो certificate के साथ सीख सकते हैं computer में master बनने के लिए मैं master बना के चुड़ूंगा बई मैं जो भी चीज़ें बताता हूं advance बताता हूं जो भी सीधी बात नो बकवास रहती है हमारी तो चलिए इस बात पे like share comment आपने किया होगा मिलूंगा कुछ और interesting video के अंदर तब तक के लिए अपना खयाल रखो और एक interesting बात शेयर करना चाहूंगा मेरा खाली यही channel नहीं है मेरे छे साथ और channel है जिनकी link description में आपको मिलेगी जहाँ पे computer में master बनने के लिए आपको वीडियो मिलेगी जैसे मेरा learn more नाम का एक channel है जहाँ पे 1 million से ज्यादा सब्सक्राइब चेक आउट कीजिए उसकी link description में learn more shots है और सारे और भी channel है आप ज़रूद चेक करेंगे उम् बाइ बाइ